अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, welcome to my channel novels point. आज मैं आपके लिए एक बहुत मज़ेदार novel लेकर आया हूँ। चले novel स्टार्ट करते हैं। novel Sun Mere Hum Safar, राइटर ज़ोहा आसिफ, मुकम्मल urdu novel। वो गहरी नींद में था जब उसे महसूस हुआ कि किसी ने उसे आवाज़ दी है। अभी वो ठीक से उठ भी ना पाया था कि बे रफ का ठंडा पानी किसी ने इसके ऊपर गिरा दिया था। शरी कब से कह रही हूँ उठ जाओ। इसकी आंखें अब पूरी खुल गई थीं। सामने ही माही यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार खड़ी नजर आई। शरी तुम्हें इज्जत रास नहीं आ रही, कहा था ना के पूरे नौ बजे मुझे यूनी जाना है, पर आप जनाब किसी की सुन लें तो ना। शरी ने घड़ी पर वक्त देखा जो आठ बजा रही थी, पर अभी तो आठ ही बजे हैं माही, तो उठकर नहाना नहीं था क्या तुमने? किया ऐसे है, ये उठाकर तुम्हें ले जाती। ज़रा मेरी इज्जत का भी तो सोचो। चलो अब जल्दी नीचे आ जाओ। इस्लाम अलैकुम बीजान। माही ने बीजान के कमरे में आते ही सलाम किया था। उड़े आ गई मेरी प्यारी बच्ची। वालेकुम सलाम। जी बीजान, बहुत थक गई हूँ। इसने इनकी गोद में अपना सर रख दिया और आज यूनी में होने वाली तकरीब के बारे में बताने लगी। तभी दरवाजे में दस्तक हुई। आ जाएं। सलाम बीजान। आने वाला शरी था और माही को यूं बीजान की गोद में सर रखे देखकर जल भन गया था, क्योंकि रोज़ उस वक्त वो ही इनके पास मौजूद होता था और ऐसे ही इनकी गोद में सर रखकर अपनी दिन भर की रुदात सुनाता था। माही चलो अब तुम जाओ, अब मेरी बारी है। जहां तक मुझे ये अधे हमने बीजान से प्यार करवाने की बारियां नहीं लगाई थीं। बीजान असको समझा लें, अब मेरी बारी है। ओड़े बेटा, वो अगर आज आ ही गई है तो तुम क्यों भेज रहे हो? तुम थोड़ी देर बाद आ जाना। वो गुस्से से चला गया, पर जाने से पहले वो माही को चढ़ाते हुए देख चुका था। तुम्हें तो बाद में देख लूंगा, मैं अभी सुबह वाली हरकत भी भूला नहीं हूँ। वो अपने आप से मुखातिब था। अरहान अरमान, तुम दोनों में से कोई मुझे फारा के घर छोड़ आएगा। वो दोनों किताबें फैलाए ना जाने क्या कर रहे थे। माही हम प्रोजेक्ट बना रहे हैं, तुम शरी भाई के साथ चली जाओ। उफ, फिर शरी के साथ जाना पड़ेगा। उसने सुबह वाला बदला भी अभी तक नहीं लिया और बीजान के पास भी तो मैंने आज उसे रुकने नहीं दिया। या अल्लाह आज बचा ले। वो अपनी ही सोचों में मगन थी जब सामने से शरी आता दिखाई दिया। उम शरी मेरे प्यारे कजिन, बात सुनना। हाँ बोलो माही। वो तुम मुझे फारा के घर छोड़ आओ प्लीज़। वो पहले सीधा इनकार करने वाला था पर बदला भी तो लेना था, इसलिए फ़ौरन ही मान गया। अच्छा मैं बाइक निकाल लूँ, तुम आ जाओ पोर्च में। जबकि वो हैरान खड़ी उसी को देख रही थी जिसको मनाने के लिए दो घंटे मन्नतें करनी पड़ती थीं, आज इतनी आसानी से मान गया था। उनको घर से निकले हुए मुश्किल से अभी सिर्फ पाँच मिनट ही हुए थे कि अचानक बाइक रुक गई।
माही ने परेशान होकर शरी को देखा था। ओहो माही, पेट्रोल ख़त्म हो गया, अब क्या करेंगी? माही ने परेशानी से पूछा था। थोड़ी ही दूर है फारा का घर, हम पैदल चल लेंगी, शरी ने फौरन हल निकाल लिया था। अच्छा चलो। वो दोनों पैदल चल रहे थे। शरी को तो पैदल चलने की आदत थी, लिफ सीन लिए उसे ज़्यादा महसूस नहीं हो रहा था, पर माही के तो पसीने छूट गए थे। थोड़ा सा चलने से ही इसका दूध जैसा सफ़ेद चेहरा लाल हो गया था। तकरीबन 25 मिनट की वॉक करके वो फारा के घर पहुंच गए थे। माही का तो इतनी देर में बुरा हाल हो गया था। फारा के घर के दरवाजे पर माही को छोड़कर शरी ने कहा, अच्छा माही अब मैं चलता हूँ। हाँ अल्लाह हाफिज़। सुनो मैं फ़ोन करूँ तो अपनी इस ख़राब बाइक में पेट्रोल डलवा कर आ जाना। तुम्हें किसने कहा कि मेरी बाइक में पेट्रोल ख़त्म है? तुम ही ने तो। अभी इसके बाकी के अल्फाज मुंह में थे कि शरी ने बाइक स्टार्ट की और जला देने वाली मुस्कुराहट से आगे बढ़ गया। पीछे से माही ने गुस्से से दरवाज़ा नोक किया था। दरवाज़ा फारा ने ही खोला था। ओरे तुम्हें किया हवा माही, इतनी लाल पीली क्यों हुई हो? माही की ज़बान से सब सुन के फारा ने दस मिनट तक बमुश्किल अपना कहकहा जब्त किया था। यकीन नहीं होता माही, तुम भी बेवकूफ़ बन सकती हो। मुझे बस वो नमूना ही बेवकूफ़ बना सकता है। माही रो देने के करीब थी। इसे रह रह कर अपने बेवकूफ़ बन जाने पर गुस्सा आ रहा था। बड़ी मुश्किल से फारा ने इसका ध्यान हटाया था। रात को घर जाकर उसने ताया अब्बू ता ये अम्मा अम्मी अब्बू और बी जान सबको शरी की शिकायत लगाई थी और उसे डांट पड़ने पर दिल को थोड़ा सुकून पहुंचा था। पर इस ढीठ को कहाँ असर होने वाला था। Underscore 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 underscore. अभी उसने लैपटॉप ऑन किया ही था कि उसे मैसेजेस आना शुरू हो गए। वो दूध का गिलास पीता हुआ सरसरी निगाह उन तमाम मैसेजेस पर भी डालता जा रहा था कि अचानक एक खबर पढ़कर उसे ऐसा लगा कि जैसे इसकी सांसें थम गई हूँ। इसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। इसका बचपन का ख्वाब आज पूरा हो रहा था। इसने बार बार अपनी आंखों को रगड़ा, उसे एतबार न आ रहा था। खुशी इतनी थी कि संभाली नहीं जा रही थी। फौरन सजदे में गिर गया था। जब वो उठा तो आंखें इश्कबार थीं। शाम के वक्त मुगलिया महलों जैसी बनी ये हवेली सुनसान हो जाया करती थी, पर आज उनकी शरी को एक अहम ऐलान करना था, उसी लिए सभी जाग रहे थे। हवेली के बड़े कमरे में बी जान, शरी के अब्बू जान सिकंदर साहब और अम्मी जान फरजाना बेगम मौजूद थीं। इनके साथ ही माही के अब्बू जान हमदान साहब और इसकी अम्मी जान सादिया बेगम भी मौजूद थीं, जबकि माही अरमान और अरहान भी पास ही खड़े इसके बोलने का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। शरी नून ये इन्हें इतनी इमरजेंसी में बुलाया था कि सबकी धड़कनें तेज़ हो गई थीं। शरी बेटा अब बता भी दो क्यों सबको परेशान कर रखा है, बी जान की परेशान आवाज़ आई थी। ओरे आप सब परेशान न हूँ, जो बाद में बताने लगा हूँ, उससे पहले आप सब मुझसे वादा करें कि कोई रोएगा नहीं और ना ही उदास होगा, शरी ने कहा था। इसने माही की शक्ल देखकर मुश्किल से अपना कहकहा रोका हुआ था।
वो ऐसी ही थी, सबकी खुशी में खुश और दूसर ये की परेशानी पे इससे ज़्यादा परेशान। पर अब जिस तरह शेरी ने सबको दस मिनट के अंदर आने को कहा था वो भी परेशान हो गई थी। शेरी क्यों सबको परेशान कर रखा है, अब बता भी दो। अब की बार फरजाना बेगम बोली थी तो सब अपना दिल थाम लीजिए। ऐ ना वो ना, शेरी की आवाज़ आई थी। शेरी तुम्हारे ड्रामे नहीं ख़त्म हो रहे, यहाँ हम सबकी जान निकल रही है, माही गुस्से से बोली थी। अच्छा बता रहा हूँ, मेरा आज बचपन का ख्वाब पूरा हो गया, मेरी ज़िंदगी का मकसद हासिल हो गया, मुझे पाकिस्तान आर्मी में सेलेक्ट कर लिया गया है, मुझे यकीन नहीं हो रहा। शेरी की खुशी से भरी हुई आवाज़ आई थी। पहले तो सबको यकीन ना आया था। शेरी दोबारा बोल उठा, जी अम्मी जी, इन अब्बू जान सच कह रहा हूँ। देखा चची जान, आज मेरा ख्वाब पूरा हो गया, चचा जान मेरी दुआएं पूरी हो गईं। माही अरहान अरमान, यकीन आ रहा है तुम लोगों को। कमरे में कुछ देर खामोशी रही थी। शायद सब इस नई मिलने वाली खुशी में खो गए थे। कुछ देर बाद भी जान की आवाज़ आई थी, अल्लाह तुझे कामयाब करे मेरी जान, और इसका माथा चूमा था। फिर फरजाना बेगम बोली थी, मेरा शीर बेटा, अल्लाह हमेशा तुझे कामयाबियां दे। सब ने बारी बे अरी इसे दुआएं दी थीं, पर माही वहां से गायब थी। शेरी ने इस बात को महसूस ज़रूर किया था, पर सबके सामने जाहिर ना होने दिया था। माही, माही कहाँ हो यार? शेरी उसे घर के तकरीबन हर कमरे में ढूंढ चुका था, पर वो कहीं नहीं थी। इसके मिलने की आखिरी उम्मीद छत थी, सो वो वहां गया और वो वहीं मौजूद थी। माही हद करती हो यार, कब से तुम्हें ढूंढ रहा हूँ, सब नीचे बल्ला रहे हैं और तुम यहाँ हो। माही ने बड़ी महारत से आंसू साफ किए थे, पर वो भी शरीर था जो इसकी हर चीज़ का ख्याल रखता था, इससे ज़्यादा असको जानता था। उफ माही में कोई दुनिया छोड़ कर नहीं जा रहा, हिम्मत करो, क्या तुम मेरी खुशी में खुश नहीं? माही ने तड़प कर उसे देखा था और इस एक लम्हे के बाद वो इसकी आंखों में ना देख पाई थी। इसने फौरन खुद को संभाला था। हाँ चलो, और बकवास थोड़ी कम किया करो, मैं तो बस फ्रेश हवा में सांस लेने आई थी, कम अज़ कम कुछ दिनों के लिए थे। वाह तुमसे जान छूट जाएगी और ज़्यादा खुश ना हो। इसे तो उसने कह दिया था, पर वो खुद अपने दिल की बेचैनी पर हैरान थी। शेरी के दूर जाने का ख्याल उसे तकलीफ दे रहा था। दूसरी तरफ शेरी को भी कुछ ऐसा ही महसूस हुआ था, पर उसने किसी पर जाहिर ना किया था। आज माही और शेरी की इकलौती फपो आई हुई थी। फ़ायका फपो अस्सलाम अलैकुम। उसने कमरे में आते ही सलाम किया था। ओरे वाह, आज तो लगता है पूरा ख़ानदान आया है। फपो, मैं आपको इतना याद कर रही थी, मैं तो आपको फ़ोन भी करने वाली थी, अच्छा किया आप खुद आ गईं। हाँ मेरी बच्ची, मुझे तो आना ही था, इन्होंने मानी खेज बात की थी।
माही को तो मतलब समझ ना आया, पर शरी अपनी फपो को हैरानी से देख रहा था जो सलाम के अलावा कोई बात ना करती थी। आज माही को अपने पास बिठा लिया था। कुछ तो अलग था आज इनके रवैये में जो वो अच्छी तरह समझ चुका था। तभी दिल में बेचैनी हुई थी। Underscore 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 underscore. B gym इन खुर्शीद बी बी जवानी में ही बेवा हो गई थीं। इनके तीन बच्चे थे, सिकंदर अली ख़ान, हमदान अली ख़ान और फ़ायका अली ख़ान। सिकंदर और हमदान में शुरू से ही बड़ा प्यार था और शादी के बाद भी अपनी बीवी बच्चों समेत इकट्ठे रहते थे। सिकंदर साहब के तीन बेटे थे, शहरियर सिकंदर खान और दो जुड़वां बेटे अरहान सिकंदर खान और अरमान सिकंदर खान। जबकि हमदान साहब की एक ही बेटी थी माहा हमदान अली खान। वो अपने घर में इकलौती हूँ ये की वजह से बहुत लाडली थी। इसमें तो जैसे सब घर वालों की जान बसती थी। फ़ायका फपो का एक बेटा था अहमद शाह और एक बेटी ऐसरी शाह। माहा को सब प्यार से माही बुलाया करते थे और शहरियार को शरी कहा जाता था। फ़ायका फपो के आने का मकसद शीरी खूब अच्छी तरह समझ गया था, पर माही ने गौर नहीं किया था। अम्मी जान, आज मैं यहाँ एक ख़ास मकसद से आई हूँ। फ़ायका की आवाज़ खुशी से तेज़ होती जा रही थी। हाँ बोलो बेटा, भी जान भी अब तक सब समझ चुकी थी। हमदान भाई, आज मैं आपसे आपकी सबसे कीमती चीज़ मांगने आई हूँ। जी दरअसल मैं अपने बेटे अहमद शाह के लिए अपनी इकलौती भतीजी माही का रिश्ता लेने आई हूँ। सब लोग शाकिर थे। फ़ायका भला सब कुछ जानते हुए ऐसा कैसे कह सकती थी। माही तो घबरा कर अपने कमरे में चली गई थी। कैसे भला इसकी फपो अपने नशई बेटे के लिए इसका रिश्ता लेकर आ गई थी। फ़ायका ये क्या कह रही हो, दिमाग तो ठीक है तुम्हारा। बी जान की गुस्से से भरी हुई आवाज़ आई थी, जबकि सिकंदर साहब और हमदान साहब के चेहरे के तासुरात भी कुछ ऐसे ही थे। ये कैसी बातें कर रही हैं आप फ़ायका बाजी, आप तो जानती हैं ना कि माही की मंगनी बचपन से ही शरी के साथ तय थी और ये बात हमने बच्चों की तालीम मुकम्मल हो जाने तक मख्फी रखी थी और ये फैसला आपके सामने ही तो हुआ था, फिर आप ऐसा कैसे कह सकती हैं? हमदान की गुस्से से भरी आवाज़ आई थी। हाँ नून तो इस बात को इतना अरसा गुजर गया, तुम लोगों ने कोई रस्म भी नहीं की तो मुझे लगा बात ख़त्म हो गई होगी। फ़ायका बड़े आराम से कह गई थी। वो किसी भी हाल में आज अपने मकसद में कामयाब होना चाहती थी। मुआफ़ कीजिए बाजी, ऐसा मुमकिन नहीं, आप अपने दिल से ये ख्याल निकाल दीजिए। सिकंदर साहब बोले थे। ठीक है भाई जान। आवाज़ इनकी मध्यम थी मगर गुस्सा साफ जाहिर हो रहा था। शरी इस तमाम गुफ्तगू में खामोश रहा था मगर दिल इसका बहुत बेचैन था। जिसे अपना हमसफ़र बनाने की ख्वाहिश इसके दिल ने जाहिर की थी वो तो उसी की थी। वो बहुत खुश था अपने बड़ों के इस फैसले से, पर वो भी आखिर शहरियर सिकंदर खान था, सब पर यह जाहिर नहीं होने देंगे। Underscore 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 underscore. Faiqa के जीम आने के बाद सब बड़ों की महफिल जमी हुई थी। सिकंदर साहब का मशवरा था कि जैसे आज अहमद के लिए माही का रिश्ता आया था, कल को कोई और भी लेके आ सकता है।
इसलिए हमें अब कोई फैसला कर लेना चाहिए। भाई जान में ते वाओ कहता हूँ कि हमें जल्द ही कोई फैसला कर लेना चाहिए। हमदान साहब बोले थे। बी जान की भी आवाज़ कमरे में उभरी थी। बेटा मेरा तो मशवरा है कि शहरी के वहाँ जाने से पहले बच्चों का निकाह कर देना चाहिए। ठीक कह रहे ही हैं अम्मी जान, हमें अब ये कदम उठा लेना चाहिए। फरजाना बेगम की आवाज़ आई थी। हाँ तो बस फिर तय हुआ, इस ही जुमे को दोनों का निकाह रख देते हैं। सादिया बेगम बोली थी। हाँ ठीक है, सभी राज़ी हो गए थे। माँ ही अपने कमरे में मोबाइल में मसरूफ़ थी। वो बड़े मगन अंदाज में novel पढ़ रही थी कि अचानक इसके कमरे का दरवाज़ा बजा था। अंदर आ जाए, माही ने आने वाले को आवाज़ दी थी। अंदर आने वाली हस्ती सादिया बेगम थी। बेटा तुम मसरूफ़ तो नहीं? बोले नहीं नहीं अम्मी जान आप आए न, माही फ़ौरन बोली थी। माही मैं तुमसे बहुत ज़रूरी बात करने आई हूँ। जी बोली अम्मी जान मैं सुन रही हूँ। बेटा हम सब बड़ों ने तुम्हारी ज़िंदगी के लिए एक फ़ैसला का यह है, इसमें घर के सब बड़ों की रजामंदी शामिल है, इनकार की गुंजाइश तो नहीं, मगर फिर भी तुम सोच लो। माही का दिल बेचैन हो गया था। घबराहट से वो तेज़ तेज़ सांस लेने लगी थी। वो एकदम से ही परेशान हो गई थी। जी जी अम्मी जान कहीं मैं सुन रही हूँ, माही की परेशान आवाज़ आई थी। बेटा हमने तुम्हारे बचपन में ही तुम्हारी निस्बत शरी के साथ तय कर दी थी और ये बात तुम दोनों की तालीम मुकम्मल करने तक मख्फी रखी थी। अब अगर तुम्हें कोई एतराज़ ना हो तो इस जुमे को हमने तुम दोनों का निकाह करने का फ़ैसला किया है। सादिया बेगम ने सारे राज खोल दिए थे और वो हैरान खड़ी सब कुछ सुन रही थी। अम्मी जान ये सब कुछ किया है, ये आप क्या कह रही हैं? मीम अही के दिल में जहां एकदम से बहुत सी खुशियां समाई थीं, वहीं ही इतनी जल्दी निकाह का सुनकर वो हैरान थी कि क्या इतनी जल्दी भी दुआएं कबूल हो सकती हैं, पर वो भी माही हमदान अली ख़ान थी, इतनी आसानी से कैसे अपने दिल का राज खोल देती। मैं भला इस बंदर के साथ क्यों निकाह करूं? आप सब ने ऐसा सोच भी कैसे लिया? माही अपनी पुरानी टोन में वापस आ चुकी थी। माही तमीज़ करो, अब वो तुम्हारा होने वाला शौहर है, सादिया भी गुस्से से बोली थी। वो उल्लू जैसी आंखों वाला हर वक्त सताता रहता है और आप कह रही हैं कि वो मुझे सारी ज़िंदगी ऐसे ही सताता रहे ना जीना। माही उतारो अपना जूता। वो फिर गुस्से से बोली थी। वो भला अपने इकलौते दामाद के लिए ऐसे अल्फाज कहाँ से सुन सकती थी, वो भी शरी के लिए जिसको हमेशा अपना बेटा समझा था। अच्छा अम्मी जान मजाक भी नहीं समझते। माही ने फ़ौरन रंग बदला था। वो तो पहले ही दिल व जान से इस फैसले पर राज़ी थी, सिर्फ ज़बान से इकरार करना था, आज वो भी हो गया था। अम्मी जान आपके कहने पर मैं इस भूत से निकाह कर लेती हूँ, माही मासूमियत से बोली थी, जिस पर इसकी अम्मी जान ने इसे घूर कर देखा था। दूसरी तरफ फरजाना बेगम भी आधे घंटे से शरी को यही समझा रही थी, मगर वो माही की तारीफ़ों का पल बांधता जा रहा था और वो तारीफ़ें कुछ यूँ थीं, क्या इस बांदरी से मेरा निकाह? मैं इस चुड़ैल से निकाह हरगिज़ नहीं करूँगा। लीक नून। इस बार फरजाना बेगम ने सचमुच जूता उतार लिया था और शरी ने कमरे से भागते हुए बस ये आवाज़ लगाई थी, जी अम्मी जान आपके कहने पर मैं इस लोमड़ी से निकाह कर लूँगा। हालांकि इसका दिल खुशियों से भर गया था।
जम के मुबारक दिन इनके निकाह की सारी तैयारियां कर ली गई थीं। मुगलिया दौर के महलों की तरह बनी हुई हवेली को बहुत खूबसूरत तरीके से सजाया गया था। हर तरफ खुशियों के गीत गाए जा रहे थे। हर कोई घर के दोनों लाम अडलों के निकाह की तैयारी में भर चढ़ कर हिस्सा ले रहा था। माही को ब्यूटिशियन घर आकर तैयार कर गई थी। वो गोल्डन और सुर्ख रंग के शरारे बहुत खूबसूरत लग रही थी। शरी भी किसी से कम नहीं था। वो भी सफ़ेद शलवार कमीज़ पर क़यामत ढा रहा था। दोनों ही आज एक दूसरे से बढ़कर हसीन लग रहे थे। माही रेडी हो? फारा ने आकर पूछा था। हाँ बस, फारा पानी ला दो, बहुत घबराहट हो रही है। या अल्लाह मेरे दिल को सुकून दे। माही की घबराई हुई आवाज़ आई थी। अफू माही परेशान नहीं हो, कुछ नहीं होता, बस खुद को पर सुकून रखो। फारा ने जी से इसकी परेशानी दूर की थी। कुछ देर बाद सादिया बेगम आई थी। चलो माही, मौलवी साहब आ गए हैं। अम्मी आज बहुत घबराहट हो रही है, फिर किसी दिन कर लेंगी। माही ने अपनी तरफ से मशवरा दिया था। लड़की हवास कायम है या लगाऊं एक? सादिया बेगम ने भी अपनी तरफ से मशवरा दिया था। आंटी आप चले, मैं इसको लेकर आ रही हूँ। इनके मशवरे सुनकर फारा फौरन दरमियान में बोली थी, माही बस करो, पर सुकून रहो, चलो नीचे चलें। वो माही को लेकर स्टेज की तरफ जा रही थी जब शरी की नज़र इस पर पड़ी थी। वो कब से उसे देखना ही चाह रहा था, कब से उसी का मुंतज़िर था। जब इसकी नज़र इसकी होने वाली हमसफ़र पर पड़ी तो जैसे इसका वक्त वहीं थम सा गया था। आज तक उसे माही इतनी खूबसूरत ना लगी थी या शायद उसने कभी गौर ही नहीं किया था। ये चुड़ैल आज पहले से बढ़कर प्यारी क्यों लग रही है? या अल्लाह मेरे दिल को काबू में कर दे, अभी सिर्फ निकाह हो रहा है। वो सिर्फ ये सोच ही सका क्योंकि कहने की जसारत ना कर सकता था। सिकंदर साहब की आवाज़ इसे होश में लेकर आई थी। आए मौलवी साहब शुरू करें। और वाओ, हे वक्त आ गया था जसका सबको इंतज़ार था। निकाह का फ़र्ज़ अदा कर दिया गया था। माही अब महा शहरियर अली खान बन चुकी थी। हर तरफ मुबारकों का शोर था। माही अपनी नई ज़िंदगी से खुश भी थी और उदास भी हो गई थी। अब इसका नाम बदल चुका था। दूसरी तरफ शरी की तो जैसे दुनिया ही बदल गई थी। उसने अपनी मोहब्बत को इतनी आसानी से हासिल कर लिया था। इसका दिल खुदा के आगे सजदा रेज हो गया था। वो अपनी ज़िंदगी की नई तब्दीली पर दिल से खुश था। Underscore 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 underscore. Sheri को बीजान ने बुलाया था। इस्लाम अलैकुम बीजान। इसने कमरे में आते ही सलाम किया था। वालेकुम सलाम, आ गया मेरा बेटा। बीजान बेड पर बैठी थी। जी बीजान। बीजान अब शरी के सर पर हाथ फेर रही थी और साथ साथ कह रही थी, शरी तुम इस निकाह से खुश तो होना। शरी ने पहले बाहर से गुजरती हुई माही को देखा था और फिर जान बूझ कर रोनी सूरत बनाकर बी जान से कहा था, किया बी जान, एक तो मेरा आपसीन बेने मिलकर इस चुड़ैल से निकाह कर दिया और बार बार पूछ कर मेरे जख्मों पर नमक छिड़कते हैं। माही ये सुन के ही भाग गई थी। शरी इसके बारे में फजूल ना बोलो, मुझे पता है ये निकाह तुमने अपनी मर्जी से किया है। अगर तुम हारी खुशी इसमें शामिल ना होती तो तुम ऐसा करते ही ना।
शरी ने बीजान की इस सच्ची बात पर बड़ी मुश्किल से अपनी मुस्कुराहट रोकी थी। बेटा तुम माही का बहुत ख्याल रखना, वो बहुत खूबसूरत बच्ची है, सबका ख्याल रखती है और महबूत इसके दिल में इस कदर है कि हर किसी का दिल जीत लेती है। तुम हमेशा इसका साथ देना। बी जान इसे नसीहत कर रही थी। बी जान अच्छा ना, शरी बोला था। नहीं मेरी जान, वादा करो मुझसे। बी जान भी इन्हीं की दादी थी, उनसे ज़्यादा ज़िद्दी। अच्छा बी जान वादा। शरी ने भी इनके सामने हार मान ली थी। उसने वैसे भी माही का ख्याल पहले से बढ़कर रखना ही था, पर बी जान से वादा करने का बाद अब इसका ख्याल करना और इसका साथ देना लाजिम हो गया था। बी जान, शरी ने इन्हें आवाज़ दी थी। हाँ बोलो मेरी जान, बी जान ने प्यार से पूछा था। बी जान अब आप मुझे मेरी जान ना कहा करें, अब मैं किसी और की जान हूँ और अगर मेरी बीवी मुझसे नाराज़ हो गई तो। वो इंतहाई मासूम शक्ल बनाए कह रहा था। बदतमीज़ ही रहोगे तुम। अच्छा जाओ अब सो जाओ, अल्लाह तुम दोनों को हमेशा खुश रखे, आमीन। बी जान ने इन्हें दुआ दी थी। शरी ने भी दिल में और दिल से आमीन कहा था। महीनून ये शरी को आधे घंटे से छत पर आने का मसीज किया हुआ था। वो कब से उसी का इंतज़ार कर रही थी। इसने शरी और बी जान की सारी बातें सुन ली थी, पर जब शरी ने कहा कि वो इस निकाह से खुश नहीं तो वो बहुत उदास हो गई थी और वहां से भाग आई थी। हाय माय ब्यूटीफुल वाइफ, शरी की आवाज़ इसे होश में लाई थी। वो इसके अल्फाज सुनकर एकदम से गुस्से में आ गई थी और गुस्से ही बोली थी, ये क्या बदतमीज़ी है शरी? कौन सी बदतमीज़ी? तुम बीवी हो अब मेरी। शरी भी उसी के अंदाज में बोला था। ओ हाँ सूरी। माही शर्मिंदा सी हो गई थी। अजीब लड़की है, कल निकाह हवा है और आज भूली हुई है। शरी ने इसका मजाक उड़ाया था, पर माही ने कोई जवाब ना दिया था। शरी, माही ने बहुत मध्यम लहजे में कहा था। हाँ क्या बात है? शरी भी संजीदा हुआ था। वो अगर तुम इस निकाह से खुश नहीं तो बखुशी इस निकाह को ख़त्म कर सकते हो। तुम घर वालों की फिक्र मत करना, मैं उनको समझा दूंगी। मीम यह नहीं चाहती कि तुम्हारे साथ कोई ज़बरदस्ती हो। शरी को इसकी मासूमियत पर बे इंतहा प्यार आया था। उसने मजाक से कहा था असको चुराने के लिए, पर वो उसे संजीदा ले गई थी। उसे अपने आप पर गुस्सा था कि उसने क्यों एस अलिफ कहा था कि वो निकाह ख़त्म करने की बात कर रही थी। माही ये तुम क्या कह रही हो? शरी हैरान था, वो सिर्फ इसके ख्याल से कल के हुए निकाह को ख़त्म करने की बात कर रही थी। हाँ तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड हो, मैं तुम्हारे साथ ज़्यादती कैसे होने दे सकती हूँ? वो तकरीबन रो पड़ी थी। माही माही यार ऐसा कुछ नहीं है, मैंने तुम्हें देख लिया था इसलिए जानबूझकर कहा था। सच में ऐसी कोई बात नहीं है शरी, तुमने जानबूझकर कहा था। वो बहुत मासूमियत से पूछ रही थी। शरी जानता था कि अभी उसे गुस्सा आ जाना है और इसकी मासूमियत कहीं गायब हो जानी है।
हाँ चलो अब रोना बंद करो, तुम मुझे बेवकूफ़ बना रहे थे। मैं कब बना रहा था, तुम तो पहले ही आ। माही ने इसके बोलने से पहले ही इसके बाजू पे मारा था। अच्छा अच्छा सूरी, शेरी ने कहा था। नहीं पहले कान भी पकड़ो। माही भी बजिद हुई थी। अच्छा ना, इसने कान भी पकड़ लिए थे। हा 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 हा, देखा तुम्हें मेरी अलावा कोई नहीं हरा सकता, माही ने फ़ख्र से कहा था। खुश फहमी है जनाब आपकी। शेरी भी कहाँ सधरने वाला था। क्या कहा? माही फिर अपने पुराने लहजे में वापस आ चुकी थी। इससे पहले शेरी कुछ कहता नीचे से अरमान की आवाज़ आई थी। माही आइसक्रीम लाया हूँ, आ जाओ। माही भी लड़ाई छोड़कर आइसक्रीम खाने भाग गई थी। शेरी भी इसके पीछे चल दिया। माही बड़े मज़े से बिरयानी खाते हुए टेलीविज़न देख रही थी जब शेरी ने आकर इसके हाथ से बिरयानी की प्लेट ली थी और ख़ुद इसके साथ बैठकर खाने लगा। ये क्या फजूल देख रही हो तुम, मैच लगाओ जल्दी से, देखो भला पाकिस्तान जीत रहा है। शेरी खाते हुए ही बोला था। शेरी ये क्या बदतमीज़ी है, मेरी प्लेट वापस करो और ये मेरा फेवरेट सीरियल है, मैं भला तुम्हारे फजूल मैच के लिए क्यों मस करूं। माही भी उसी के अंदाज में बोली थी। नहीं दूंगा, क्या कर लोगी? शेरी ने उसे छुड़ाने के लिए कहा था और वो छुड़ गई थी। शेरी के बच्चे मेरी प्लेट वापस करो, वो ज़ोर से चीखी थी। और अभी कल निकाह हुआ है और तुम आज ही। अभी इसके बाकी के अल्फाज मुंह में थे जब इसके सर पर माही ने ज़ोर से तकिया फेंका था। मैं भी जान को बताती हूँ, रुको ज़रा। माही ने उसे धमकी दी थी। जाओ शौक पूरा कर लो अपना। शेरी ने आराम से प्लेट खाली करते हुए कहा था जबकि माही रोती हुई सूरत बनाकर भी जान के पास चली गई थी। माही आज केक बनाने की कोशिश कर रही थे थी। आज इतवार था तो सब घर ही थे। उसने अपने साथ अरहान और अरमान को भी लगाया हुआ था। अरमान जल्दी से मुझे वो ट्रे पकड़ाओ। कौन सी भाभी? वो सामने जो पड़ी हुई है। ये लो। अरमान ने ट्रे पकड़ाई थी। सुनो ज़रा अलिफ सीन में चीनी भी मिक्स कर दो, फिर मुझे बेक करनी है, जल्दी करो। वो दूसरी ट्रे में बेकिंग सोडा मिक्स करते हुए बोली थी। अरमान को शरारत सूझी थी। इसने चीनी की बजाय नमक मिक्स करके ट्रे माही को पकड़ा दी थी। दो घंटे बाद चाय के साथ माही अपना केक भी ले आई थी। सबसे तारीफ भी तो सुननी थी। चलो भाई शेरी, सबसे पहले तुम छक्कोगे, हमदान साहब ने कहा था। जी जी चचा जान ज़रूर, शेरी ने मुस्कुराते हुए कहा था। माही ने उसे एक पीस काट के दिया। इत्तेफाक से ये वही पीस था जिसमें अरमान ने नमक मिलाया था। शेरी ने केक का छोटा सा पीस करके अपने मुंह में रखा ही था कि उसे खांसी आने लग गई। सब एकदम से हैरान हुए थे। शेरी को जीम लदी माही ने पानी दिया था। अब वो सभी माही को घूर कर देख रहे थे। सभी जानते थे कि इनकी लाडली पढ़ाई में जितनी भी तेज़ हो पर कुकिंग में हमेशा से ही नकमी थी।
इसलिए सबका शक उसी पर था। माही घबरा कर बोली थी, मैंने कुछ नहीं किया। शरी गुस्से से बोला था, हाँ हाँ नमक तो मैं मिला कर लाया हूँ ना। माही तुम आज एक बात बता दो, ये केक में नमक कौन डालता है? क्या नमक? पर मैंने नहीं डाला, सच में मेरा यकीन करें। सभी उसे अजीब नज़रों से देख रहे थे और अरमान पीछे खड़ा मुस्कुरा रहा था। माही ने उसे देखा तो सारी बात समझ में आ गई। इसे बच के रहने का इशारा करके वो अपने कमरे में भाग गई थी। Underscore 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 underscore. वो आराम से अरहान के साथ लॉन में बीट बॉल खेल रही थी जब शरी अपनी गाड़ी में घर के अंदर दाखिल हुआ। माही बात सुनो, एक काम है, शरी ने अंदर जाते हुए उसे आवाज़ दी थी। काम के वक्त ही तो उसे मेरी याद आती है। माही अपनी तोए रफ से मुंह में ही बोली थी, पर वो भी शरी था, अच्छी तरह सुन लिया था उसने। इसकी शिकायत अभी दूर करता हूँ, उसने दिल में सोचा। माही शरी के पीछे इसके कमरे की जानिब चल दी। शरी कमरे में आकर अपनी अलमारी में गाफ हंस गया था। कोई दो मिनट बाद वो कुछ निकालने में कामयाब हुआ था। हाँ माही, वो मैं कह रहा था। माही जो आगे बढ़कर देख रही थी कि आज ये मौसूफ अलमारी से क्या निकाल रहे हैं जो इतनी देर लग रही है। इसके अचानक मरने पर बरुआ तरह इससे जा लगी थी। क्या मसला है तुम्हें, तमीज़ है कि नहीं? माही गुस्से से बोली थी। ओ मैडम, तुम आगे हुई थी इसलिए तुम्हारी गलती है। अच्छा अच्छा बताओ क्या काम था? माही ने मौजू बदला था। हाँ ये लो मीम, यरी शर्ट प्रेस कर दो, मुझे शाम को दोस्तों साथ जाना है। पहले तो वो साफ इनकार करने लगी थी, पर रात को भी जान ने इसे बहुत सी नसीहतें की थीं, शायद उसी का असर था कि फ़ौरन ही इसके हाथ से शर्ट ले ली थी और प्रेस करने चली गई थी। माही शरी की शर्ट प्रेस करते हुए अपने ही ख्यालों में गुम थी कि पहले जब भी वो उसे अपनी शर्ट प्रेस करने का कहता था तब वो उसे बहुत बातें सुनाया करती थी कि अल्लाह तुम्हारी बीवी के हाल पर रहा मीम करे, उसे तो खबर ही नहीं होगी कि इसने किस पागल की हमसफ़र बनना है। बेचारी क्या क्या सोचती होगी अपने शौहर के बारे में और इसे तुम मिल जाओगे। जवाबान शरी भी उसे कहा करता था कि तुम क्यों जेलस हो रही हो मेरी बे यूएसए, वो बहुत खुशकिस्मत होगी, तुम देख लेना। वो अपने ही ध्यान में गुम थी कि अचानक उसने चीख मारी थी। उसने अपना हाथ और शरी की शर्ट दोनों ही जला दी थी। शरी जो अपने ध्यान में इससे अपनी शर्ट लेने आ रहा था फौरन भाग कर आया था। लड़की क्या करती हो तुम? शरी परेशानी से बोला था। शरी I am sorry, मैंने तुम्हारी शर्ट जानबूझकर नहीं जलाई, प्लीज़ सॉरी। माही रोने लग गई थी क्योंकि इससे जो शर्ट जली थी वो इसकी फेवरेट थी। ओरे बेवकूफ़ लड़की, शर्ट को छोड़ो, तुम हाथ दिखाओ अपना। शरी ने इसका हाथ पकड़ कर देखा था। इसका नरम वाव नाजुक हाथ बिल्कुल सुर्ख हो चुका था। माही ध्यान से करना था न, रुको मैं अभी करीम लेकर आता हूँ।
शीन यरी दो मिनट में करीम भी ले आया था और इसका हाथ पकड़कर लगाने लगा था। माही शरी को ही देख रही थी। वो पहले भी इसका ख्याल रखता रहा था, पर आज बदला हुआ एहसास क्यों हो रहा था? आज इसके लहजे में ज़्यादा अपनायत, ज़्यादा ख्याल क्यों लग रहा था? वो उसे मुसलसल देखे जा रही थी, तभी शरी की आवाज़ इसे होश में लाई थी। क्या हुआ, निकाह के बाद ज़्यादा प्यारा हो गया हूँ? हाँ, मेरा मतलब नहीं तो क्यों? माही बेधयानी में बोल गई थी। माही एक बात कहूँ, मानूगी? शरी बड़े नरम लहजे में बोल रहा था। हाँ, माही ने इस बात में सर हिलाया था। तुम रोया मत करो, मुझे तब बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। अब तुम एक फौजी की बीवी हो। मैं थोड़े दिनों में ट्रेनिंग के लिए चला जाऊंगा, तुम्हें अपना और बाकी सबका ख्याल रखना है। अब तुम्हें मेरे लिए मजबूत होना है। बोलो होगी ना? शरी ने उसे बड़े प्यार से समझाया था और वो समझ भी गई थी। ऐसा करना बहुत मुश्किल था, पर उसे करना था। हाँ, कोशिश करूंगी। कोशिश नहीं करना है तुम्हें, वैसे भी रोते हुए तुम चुड़ैल लगती हो। शरी की आंखों में शरारत साफ जाहिर हो रही थी। माही ने इसके कंधे में एक लगाई थी और साथ ही कहा था, मेरा ख्याल है कि दवा लग गई है, हाथ छोड़ दो अब। शरी बेधयानी में इसका हाथ थामे ही उसे समझा रहा था और वो भी वैसे ही सुनती जा रही थी, पर अब इसका ध्यान इस तरफ हुआ था। मेरा ये हाथ छोड़ने का कोई इरादा नहीं है, शरी ने धीमे लहजे में कहा था। माही बमुश्किल ही सुन पाई थी। वो तो नज़र आ रहा है, पर अब तुम जाओ, तुम्हें शायद बाहर जाना था। माही ने उसे याद दिलाया था। ओ हाँ, अभी जा रहा हूँ, आइंदा ना मुझे भेजना यूं, वरना नताइज की जिम्मेदार तुम खुद होगी। जाओ जाओ, माही ने उसे चुड़ा था। बच के रहना तुम अब। शरी इसे वारन करते हुए चला गया था। ये यहाँ मेरी चपस पड़ी थी, कहाँ गई? जब उसने दो घंटे की मेहनत का वाओ मेज़ पर से गायब पाया तो फौरन अरहान और अरमान से पूछा, जो मज़े से क्रिकेट मैच एंजॉय कर रहे थे। अरहान, अरमान, मैं तुम दोनों से मुखातिब हूँ। वो दोनों अब मासूम शक्ल बनाए माही को ही देख रहे थे। कहाँ गई वो? तो माही ये अरहान खा गया। अरमान ने सारा इल्ज़ाम इस अकेले अरहान के सर डाल दिया, जसको बमुश्किल थोड़े से ही नसीब हुए थे। नहीं नहीं माही, ये अरमान ने भी खाई थी, अरहान बोला था। तुम दोनों मेरी सारी चपस खा गए और मेरे लिए कुछ भी नहीं छोड़ा। वो अफसोस से इन्हें देख रही थी। तो क्या हवा माही, ये शरी भाई तुम्हें और ला देंगी। क्यों शरी भाई? अरमान ने सामने से आते शरी को देखकर सारा मसला ही हल कर दिया था। हाँ शरी, जल्दी से ला दो, बहुत दिल कर रहा है मेरा। तुम दोनों को तो मैं आकर बताता हूँ। वो वार्निंग देता चला गया। पीछे से अरमान और अरहान अपनी जान बच जाने पर मुस्कुरा दिए। शरी के जाने में बस एक दिन रह गया था। वो बहुत उदास हो गई थी। वो अपने कमरे से भी बहुत कम निकलती थी, पर वो रो नहीं सकती थी। उसने शरी से वादा किया था। वो खुद को मजबूत बना रही थी। वो अभी भी अपने कमरे की बालकोनी पे खड़ी थी। माही में हम आ जाएं। माही ने पीछे मुड़कर देखा था। शरी, अरहान और अरमान खड़े थे।
तुम लोग शायद अंदर ही खड़े हो, खैर आ जाओ। शेरी ने अरमान को बात शुरू करने का इशारा किया था। हाँ तो माही अरहान कह रहा था कि आओ आज हम सब बाहर घूमने चलते हैं, इंजॉय कर लेंगे थोड़ा। आज हम भी फ्री हैं और वैसे भी शरी भाई भी तो परसों जा रहे हैं ना, फिर पता नहीं कब आएंगे। तुम क्या कहती हो? इन सबको डर था कि माही इनका रे कर देगी, क्योंकि वो आजकल सबसे बहुत कम बात कर रही थी, इसलिए इसने अरहान का नाम लगा दिया था। जबकि अरहान हैरान खड़ा सब सुन रहा था। इस बेचारे को तो पता भी नहीं था, वो ही दोनों उसे भी खींच लाए थे। मीम अही ने पहले इनके चेहरे देखे, वो सब इसे लेकर जाना चाहते थे, ये इनके चेहरे से वाज़ेह हो रहा था। फिर कहा, हाँ चलो, इस बंदर ने पता नहीं कब आना है, फिर तुम लोग नीचे चलो, मैं रेडी होकर आती हूँ। वो पंद्रह मिनट में सब के पास थी। सबको खुदा हाफिज कहकर वो लोग निकले थे। पहले वो पार्क गए, वहाँ पर बहुत इंजॉय किया था और बाद में पिज्ज़ा खाने चले गए थे। वहाँ पर भी इन्होंने बहुत मज़ा किया था। बहुत सी खुशगवार यादें लेकर वो घर लौटे थे। आज शरी जा रहा था अपनी ट्रेनिंग करने। वो भी नहीं जानता था कि इसकी वापसी कब होगी। ये मरहला आर्मी के हर फौजी और इसकी फैमिली के लिए बड़ा मुश्किल होता है। घर में सभी बहुत उदास थे, सबका ही लाम अडला था वो। माही ने बड़ी मुश्किल से अपने आंसुओं पर काबू किया हुआ था। वो सबके सामने खुद को मजबूत जाहिर कर रही थी, पर इसके लिए ये सब करना बहुत मुश्किल था। जैसे जैसे इसके जाने का वक्त करीब आ रहा था, सभी उदास होते जा रहे थे और इसके जाने का वक्त आ गया था। इसने सबको खुदा हाफिज कहा, सब बड़ों से प्यार लिया। घर वालों की लाइन में सबसे आखिर में माही खड़ी थी। शरी अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करे, वो बस इतना ही बोली थी और अपने कमरे में भाग गई थी। माही, वो उसे आवाज़ें देता रह गया था। शरी भी इससे बहुत कुछ कहना चाहता था, अभी तक उसने माही से अपनी मोहब्बत का इतराफ़ भी नहीं किया था, पर वो ये सब किए बगैर ही अपनी मंजिल की जानिब बढ़ गया, अपने ख्वाबों की तकमील के लिए। उसने मुड़कर एक बार देखा था जब माही अपने कमरे की बालकोनी से उसे ही देख रही थी। इसकी आंखें इश्कबार थीं। फिर वो आगे बढ़ गया। Underscore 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 underscore. Sherry के जाने के बाद दाल सब उदास हो गए थे। सब असको बहुत याद कर रहे थे, वो था ही सबकी आंखों का तारा। अगर बात माही की की जाए तो वो भी इससे दोबारा मिलने के लिए तड़प रही थी। इसका मुनको तो वो कुछ दिन पहले बना था, पर वो बचपन नून से एक दूसरे के बेहतरीन दोस्त रहे थे। एक दूसरे की दिल की बात आसानी से समझ जाते थे। एक दूसरे को तंग करना, शिकायतें लगाना और उल्टे सीधे नामों से बुलाना तो इनकी दोस्ती का हिस्सा था, पर ख्याल भी एक दूसरे का वो सबसे बढ़कर रखते थे। शरी को गए हुए कुछ ही हफ्ते हुए थे। सब बज़ाहिर तो अपनी रूटीन में वापस आ गए थे, पर इसको याद करते थे वो सब को भला भी कैसे सकते थे, इनकी छोटी सी फैमिली का अहम हिस्सा।
था। वो इसको अपनी दुआओं में याद रखते थे। कभी कभार इसका फ़ोन आ जाता था और सबका हाल अहवाल पूछ लिया करता था। माही को आज इन कॉलेज की तरफ से एक प्रोजेक्ट मिला हुआ था। वो इस पर काम करने में मसरूफ़ थी। पहले तो वो अपने सारे ऐसे काम शरी की मदद से किया करती थी, पर आज उसे अकेले ही सब करना था, इसलिए उसे काफ़ी मुश्किल हो रही थी। वो तकरीबन दो घंटे से मुसलसल काम में लगी हुई थी। उसे पानी की तलब महसूस हुआ। ये साइड टेबल पर रखा जो भी खाली हो गया था। वो जुग में पानी डालने किचन में जा रही थी जब लाउंज में रखे लैंडलाइन पर फ़ोन आया था। उसने जुग टेबल पर रखा और फ़ोन उठाया। हेलो, माही ने शुरुआत की थी। तमा, यह किसी ने तमीज़ नहीं सिखाई, पहले सलाम लेते हैं। पर महा शहरियर अली खान किसी की सुन ले तब ना। खैर अस्सलाम अलैकुम। माही को एकदम से बहुत सी खुशियों ने आ घेरा था। इसने पहली बार उसे महा शहरियर अली खान कह कर बुलाया था। वो शरी की आवाज़ थी और वो इसकी आवाज़ सुनते साथ ही शुरू हो गया था। इतने अरसे से कोई बात नहीं हो थी इनकी घर वालों के सामने अगर बात होती तो इन्हें मजबूरा तमीज़ से बात करनी पड़ती थी। अलिफ बे आज इतने अरसे बाद इन्हें सुकून से बात करने का मौका मिला था जिसका वो पूरा फ़ायदा उठा रहे थे। शरी अल्लाह के बंदे सब्र भी करें आप। वालेकुम सलाम। माही ने जानबूझकर आपका लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। हाय अल्लाह जी, आप कहा तुमने मुझे, लगता है मशरिकी बीवी बनने का भूत सवार हो गया है। हाय मैं खुशी से मर ही ना जाऊं। शरी के अल्फाज से ही खुशी और शरारत महसूस हो रही थे। शरी बकवास बंद करो, कुछ सोच कर भी बोला करो, पर नहीं, जो दिल में आता है बोल देते हो, तुम्हें किसी के जज्बात का कोई ख्याल नहीं। अच्छा सूरी सूरी। वो एकदम शर्मिंदा हुआ था क्योंकि उसने माही की आवाज़ की लर्जिश महसूस कर ली थी। नहीं, यहाँ हम सारा दिन तुम्हारी सलामती की दुआएं करते रहते हैं और तुम हो के। खैर छोड़ो, मैं भी कसे समझा रही हूँ। माही की आवाज़ रनत गई थी। वो पहले ही इससे बात करने के लिए बेचैन थी और जब बात हो रही थी तो वो कुछ भी बोले चला जा रहा था। अच्छा ना, नून होना माही प्लीज़ सूरी ना, अब ध्यान रखूंगा। शरी उसको मीना रहा था क्योंकि वो जानता था कि माही जितना जल्दी किसी से नाराज़ होती थी इतनी ही जल्दी मान भी जाया करती थी। वो दिल की बहुत साफ थी। वो जानता था कि पे ले वो नमाज की इतनी पाबंदी नहीं करती थी, पर अब घर वालों से अक्सर सुनता रहता था कि अब वो नमाज भी पाबंदी से पढ़ा करती थी, कई कई देर दुआएं मांगा करती थी। पहले सूरी बोलो। माही की आवाज़ आ थी। कब से सूरी ही बोल रहा हूँ यार। अच्छा चलो ये बताओ कि कब आ रहे हो। माही की आवाज़ से ही मालूम हो रहा था कि वो इससे मुलाकात की कितनी शदीद तमन्ना रखती है। क्यों तुम्हें मेरी याद आ रही है? कब नहीं आती ये पूछो। माही बेदाल यानी मैं क्या बोल गई थी वो खुद ही बाद में समझी थी। क्या कहा तुमने? शरी भी हैरान हुआ था कि वो क्या बोल गई थी। कुछ नहीं, मेरा मतलब है कि घर में सब तुम्हें बहुत याद करते हैं। माही ने फ़ौरन बात को संभालने की कोशिश की थी। इससे पहले वो कुछ और कहता, माही ने ताई अम्मा को आते देखकर फ़ोन इन्हें थमा दिया और ख़ुद भाग गई थी।
वो फ़ोन पकड़ाने के बाद फ़ौरन अपने कमरे में आई थी। वो अपने अल्फाज पर खुद हैरान थी। वो शरी को पहले से बहुत बढ़कर याद करती थी, पर आजीम तक उसने खुद अपने आप से भी अपनी मोहब्बत का इतराफ़ नहीं किया था। इसे मालूम ही नहीं था कि इसका दिल कब से शरी की मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुका था। पर वो हमेशा से ऐसे ख़यालात पर ध्यान न देती थी और आज भी अपने दिल की बदलती हुई हालत पर उसने ध्यान न दिया था। अब्बू जान शरी भाई कब आएंगी? आज घर के सब लोग महफिल सजा के बैठे थे। सब इधर अलिफ उधर की बातें कर रहे थे जब अरहान ने सिकंदर साहब से सवाल किया था। माही का दिल भी इसके सवाल पर बेचैन हो गया था। बेटा पता नहीं उसने अभी तक तो कोई खबर नहीं दी अपने आने की। सिकंदर की आवाज़ आई थी। हो सकत अलिफ है भाई ने अपने आने का सरप्राइज देना हो। अरमान ने अपने ख्याल का इजहार किया था। हाँ भाई हो सकता है वो हमेशा से ही ऐसे सरप्राइज देता रहा है। हमदान साहब ने भी हमें सर हिलाया था। और शायद भाई माही भाभी की सालगिरह पर आ जाएं परसों। अरहान ने अपने दिल में आते ख्याल को अल्फाज में बयान किया था। हाँ ही ना जाए वो बंदर। माही ने मुंह बसूर कर कहा था, जिस पर सबने इसे घूर कर देखा था। माही अब उसका नाम तमीज़ से लिया करो, शौहर है वो तुम्हारा। सादिया बेगम ने उसे डांटा। पर अम्मी जान अभी वो सिर्फ मुनको है, और वैसे भी मैंने इसका नाम तो लिया ही नहीं। माही मासूमियत से बोली थी। हाँ तो शौहर भी अनकरीब वही बनेगा इंशाअल्लाह। और चाहे वो इसका नाम हो या उसके मुतालिक कोई बात, तुम तमीज़ से मुखातिब किया करो उसे। अच्छा ना वो चुड़ गई थी और बाकी सब मुस्कुरा दिए थे। इस्लाम अलैकुम शरी की तवक्को के ऐन मुताबिक फ़ोन अरमान ने ही रिसीव किया था कि वनका रात को सब जल्दी सो जाते थे और अरमान देर रात तक पढ़ने का आदी था, इसलिए उस वक्त वही जाग रहा होता था। वालेकुम इस्लाम, मुझे मालूम था कि इस वक्त फ़ोन तुम ही उठाओगे, इसलिए इस टाइम किया। शरी की आवाज़ उभरी थी। जी जी बोली भाई जान खैरियत। हाँ हाँ सब खैरियत। अच्छा अब ध्यान से प्लान सुनो। जी सुनाए। शरी ने उसे सारा प्लान समझाया था और इसकी तवक्को के ऐन मुताबिक वो अब अपने लिए कुछ डिमांड कर रहा था। चलें भाई जान, डन करें, पर यह सब करने का मुझे क्या मिलेगा? वो मैं कर दूंगा। ठीक है, पर ध्यान रहे माही को बिल्कुल खबर नहीं होनी चाहिए। जो हुक्म। अरमान ने अच्छे बच्चों की तरह इसकी बात मानी थी। चल अब सो जा, सारी रात मरियम से बात ना करता रही। भाई जान आपको कैसे पता चला? बेटा बड़ा भाई बाप के बराबर होता है, नज़र रखता हूँ मैं तेरी हरकतों पर। अच्छा किसी को बताइएगा ना प्लीज़। हाँ तो फिक्र ही ना कर, अपनी रुखसती के बाद तेरा कुछ करता हूँ। खैर मैं फ़ोन रखता हूँ, अल्लाह हाफिज़। ओ भाई जान तौसी ग्रेट हो, अल्लाह हाफिज़। Underscore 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 underscore.
अस्सलाम अलैकुम। शेरी ने अंदर दाखिल होते हुए सलाम किया था। वालेकुम सलाम। फौजी कैसा है तो? वली इसे देखते ही खुशी से बोला था। ठीक तो सुना वली क्या हाल चाल है? हाँ अल्लाह का शुक्र। आज मेरी याद कहाँ से आ गई? तूने सारी बातें यहाँ ही करनी हैं। घर के अंदर बुलाने का रिवाज ख़त्म हो गया किया? शरी इस पर गुस्सा हुआ। ओ सूरी में भूल गया आजा। वलीद ने फ़ौरन उसे अंदर बुलाया था। हाँ अब बता मेरी याद कैसे आई? वली जानने के लिए बेचैन था क्योंकि ये इसका वही दोस्त था जो इसके मन्नतें करने पर भी नहीं आया करता था। हाँ यार, दरअसल अभी सीधा तुम्हारे पास ही आ रहा हूँ, घर भी नहीं गया। मैं सबको सरप्राइज देना चाह रहा था। वैसे भी इस दुश्मन जान की सालगिरह है कल और बहुत सी तैयारियां भी करनी हैं। इसे नहीं मालूम उस दफ़ा इसकी सालगिरह कितनी यादगार बनाऊंगा। मीम या बस इसलिए तेरे साथ मिलकर प्लान करना है। शेरी ने उसे तफसील से समझाया था। हाँ तो क्या सोचा है तूने? माही के अलावा सबको बता दूंगा और उसे सारा दिन कोई विश भी नहीं करेगा। फिर शाम को इसकी सालगिरह की पार्टी पर सब मिलकर विश करेंगी। शेरी ने उसे आगाह किया था। तो माही भी उसी घर में रहती है। शेरी इससे बचकर सबको कैसे बताएगा? और तो जाएगा तो उसे भी तो मालूम हो जाएगा ना कि तो आया है। वली ने अपने ख्याल का इजहार किया था। ओहो मेरी जान, तेरी मंगेतर और मेरी भाभी फारा कब काम आएगी? शेरी ने फौरन हल निकाल लिया था। अच्छा बच्चों, सब प्लान करके आया है। वली भी उसी का दोस्त था, उसे सबसे बढ़कर जानता था, इसकी प्लानिंग समझ गया था। जी यार, मैंने बहुत से खुशगवार पल इस पार्टी को प्लान करने में गुजारे हैं। अरे वाह, एक बात तो बता, वली बोला था। हाँ पूछ। शेरी ने उसे सवालिया नज़रों से देखा। ये भाभी से इतनी शीन दत वाली मोहब्बत कब हुई मेरे भाई को? तो तो इस मोहब्बत के नाम से भी दूर भागता था। वली ने अपने दिल में उठता सवाल इससे पूछ लिया था। यार बस मोहब्बत चीज़ ही ऐसी है, पर इतनी भी शिद्दत वाली नहीं करता। शिद्दत वाली करता ज़रूर हूँ, पर इससे नहीं, किसी और से। शेरी ने इत्मीनान से जवाब दिया था। किसी और से? किससे? वली बुरी तरह हैरान हुआ था। अपने वतन से यार, और किससे? इससे ज़्यादा शिद्दत वाली मोहब्बत में किसी से नहीं करता। शी री के लब वाओ लहजे से ही वतन के लिए जुनूनियत वाली मोहब्बत जाहिर हो रही थी। वो वाकई अपने महबूब वतन से बहुत मोहब्बत करता था। तो सोच ले उल्टा शाबाश, तूने तो माही को बताने का भी सोच लिया होगा, शेरी ने यकीन से कहा था। और दूसरी तरफ वली बिल्कुल भी हैरान नहीं हुआ था। एक शेरी ही तो था जो उसे सबसे अच्छे से जानता था। हाँ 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 यार, तो तो मेरे दिल की हर बात जान लेता है। कमाल है यार। हाँ बस देख ले, चल अब बातें बंद कर, काम मिल लग। हमारे पास बस एक दिन है सब तैयारी करने का। मैं अरहान और अरमान को बल्ला लेता हूँ यहाँ ही। और तो फारा को फ़ोन कर। शेरी ने उसे अपने फौजी स्टाइल में ऑर्डर दिए थे। हाँ ठीक है, पहले जाकर फ्रेश हो जा, वली ने कहा था। इसे वॉशरूम तक गार्ड करने के वली को ज़रूरत पेश न आई थी क्योंकि शेरी को वली के घर का नक्शा अब हिफ्ज़ हो चुका था। वो इसका बेहतरीन दोस्त होने का साथ साथ माही की बेहतरीन दोस्त फारा का कज़न और मुंह यतर भी था। इसके माँ बाप ना थे इसलिए अकेला ही रहता था। शरी ने अपनी आमद को मख्फी रखने के लिए एक दिन वली के घर रुकने का सोचा था। इसे डेढ़ माह के बाद दो दिन की चिट्ठी मिली थी और उन दो दिनों में दूसरे दिन माही की सालगिरह थी। ये दो चिट्ठियाँ भी शरी की कोशिशों की वजह से मिली थीं। इसकी बड़ी शदीद ख्वाहिश थी कि वो माही की सालगिरह में इसके साथ हो। तन्हा रात में टेरेस में खड़ी वो शरी के बारे में सोच रही था। ये इसे बचपन से लेकर आज तक शरी ही उसे सबसे पहले सालगिरह विश करता आया था। कभी बारह बजे इसके कमरे में आकर और कभी उसे बार बार फ़ोन करके वो उसे विश किया करता था। एक बार तो उसने हद ही कर दी थी। माही बड़े मज़े से सोई थी जब किसी ने उसे ज़ोर ज़ोर से हिलाया था। इसकी आंख खुली तो सामने किसी के हाथ में शीशा था और शीशे में नजर आने वाली शक्ल बहुत खौफनाक थी। उसे देखते ही माही की चीख और शरी का कहकहा निकला था। थोड़ी देर गौर करने के बाद उसे एहसास हुआ था कि शहरियार अली खान साहब ने इसके प्यारे से खूबसूरत चेहरे पर फेस पेंटिंग की थी, पर जब तक उसे एहसास हुआ था शरी भाग चुका था। पर इस दफ़ा उसे अपनी सालगिरह का याद भी नहीं था। अरमान की बात से याद आया था कि इसकी सालगिरह कितनी करीब आ चुकी है। वो शरी को याद कर रही थी। वो इसकी ज़िंदगी के हर लम्हे में इसके साथ था। अब इसे ज़िंदगी का हर वो लम्हा खूबसूरत लगने लगा था। जीम सीन में शरी इसके साथ था। ये मोहब्बत ही तो थी जिससे वो फ़िलहाल अनजान थी। हाँ वली, जल्दी बताओ मुझे इतनी इमरजेंसी में क्यों बुलाया है? तुम्हें पता भी है किस किस तरह के बहाने बनाकर अम्मा से यहाँ आने की इजाज़त लेकर आई हूँ। इसकी चलती ज़बान सामने बैठे हुए शख्स को देखकर रुकी थी। Underscore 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 बोलते बोलते इसकी नज़र सामने बैठे वजूद पर पड़ी थी। ओ अस्सलाम अलैकुम शरी भाई, आप कब आए? शरी जो फारा को नॉन स्टॉप बोलते दी दो चश्मे कर माही की याद में खो गया था, एकदम सीधा होकर बैठा था। वालेकुम सलाम फारा, तुम तो बिल्कुल माही की तरह बोलती हो, एक दफ़ा शुरू हो जाओ तो रुकने का नाम ही नहीं लेती। अभी भी अगर तुम मुझे नहीं देखती तो तुमने और आधा घंटा बोलते रहना था। बोले नहीं नहीं शरी भाई, अब ऐसी भी बात नहीं, वो तो ये वली ने इतनी इमरजेंसी में बुलाया तो परेशानी में कुछ ज़्यादा ही बोल गई। खैर ये है कि हाँ, फारा फिर से इतनी ही सीन पैड से बोली थी। तब ही सामने से अरहान और वली दीगर लवाजमात के साथ चाय ट्रे में ले आए थे, जबकि अरमान अभी पोर्च से लाउंज में दाखिल हुआ था। वो तो तुम ही गई शकर है, नहीं तो मेकअप में ही मैडम के दो गाफ घंटे लग जाने थे, वली बोला था, जिस पर फारा ने उसे घोरी से नवाजा था। और तुम दोनों बाद में एक दूसरे को देखते रहना, पहले सब प्लान सुनो। शरी ने इनकी हरकत को देख लिया था और फिर सबको अपनी तरफ मुतवज्जह किया था। जी शरी भाई, क्या प्लान है आपके पास? मैं पहले ही बता रहा हूँ, अगर मुझे प्लान पसंद ना आया तो मैंने माही भाभी को जाकर बता देना है।
बाद में मुझे कोई कुछ ना कहे। अरहान अपनी तमाम तर मासूमियत समेत बोला था, जिस पर शरी ने उसे जोर से कमर में मुक्का मारा था। अब बोल बताएगा उसे। नहीं नहीं मजाक कर रहा था, हाय कमर तोड़ दी फौजी साहब आपने तो। अरहान ने फौरन जान छड़ाई थी, नहीं तो शरी ने आज ही उसे बता देना था। अलिफ के वो डेढ़ माह में किया सीख कर आया है बेटा, ऐसे ही फौजी नहीं बन जाते। चल अब ध्यान से सुनो सब। शरी ने फिर से सबको मुतवज्जह किया था। तो प्लान ये है कि कल जैसे तुम सबको ही पता है कि माही की सालगिरह है, इसे कल कोई भी विश नहीं करेगा, कोई भी नहीं। इसे हमने ये एहसास दिलाना है कि किसी को याद ही नहीं है। ठीक है, शरी ने प्लान का पहला हिस्सा सबको बताया था। सभी गौर से उसे सुन रहे थे। पर शरी भाई घरवाल ये तो इन्हें विश कर देंगी ना, इन्हें थोड़ी पता है कि हम क्या प्लान कर रहे हैं। अरमान की तरफ से सवाल आया था। तो मेरे भाई तो किस दिन काम आएगा? शरी के पास हर मसले का हल मौजूद था। किया मैं मैं भला क्या कर सकता हूँ इसमें अरमान भी हैरान था। तूने जाकर सब बड़ों को बता देना है कि मैं यहाँ हूँ और दो दिनों की चिट्ठी मिली है, और ये कि हम सब ने माही के लिए एक सरप्राइज पार्टी का इंतज़ाम किया है और कोई भी उसे काफ छे नहीं बताएगा, कुछ भी नहीं। और कहना कि शरी ने सख्त ताकीद की है कि इसे कल सारा दिन पार्टी से पहले कोई भी विश नहीं करेगा। शरी ने उसे तफसील से समझाया था क्योंकि अरमान को कुछ समझाना बहुत ही मुश्किल काम था। चलें ठीक है, अरमान ने कहा था। हाँ तो अगला स्टेप ये होगा कि फारा तुम्हें कल माही को लेकर सारा दिन घर से बाहर रहना है। पहले तुम इसे लेकर अपनी किसी दोस्त के घर चली जाना और बाद में किसी होटल से कुछ खा पी लेना और से खा पाँच बजे की पार्लर में मैंने तुम दोनों की बुकिंग करा दी है, याद से वहाँ जाना है। और फारा तुम्हारे ज़िम्मे एक आखिरी काम, तुम्हें मैं अपनी बहन की तरह समझता हूँ और ये पार्टी बहुत अहम है मेरे लिए। तुम हैं पार्टी शुरू होने तक माही को बेखबर रखना है, समझ रही हो ना? शरी ने उसे बहुत प्यार से समझाया था। इसके लहजे में ही फारा के लिए बहनों वाली चाहत वाज़ेह हो रही थी। जी शरी भाई आप बिल्कुल फिक्र ही नहीं करें, फारा ने इस बात में सर हिलाया था। तो हम क्या करेंगी? अरहान और वली एक साथ बोले थे। तुम दोनों भी सब्र करो, तुम लोगों के लिए भी काम है, शरी मुस्कुराया था, जिस पर इन दोनों का मुंह बन गया था। तुम दोनों मीम यरे साथ आज मार्केट जाओगे, माही के लिए बहुत सारे गिफ्ट और ज़रूरी सामान लेना है और सब मेहमानों की लिस्ट अरहान तुम अम्मी और चची जान की मदद से माही से छपकर बनवा के लाओगे। और इसके साथ साथ वली तुम कल मेरे साथ मिलकर हमारे घर के लॉन में सारी डेकोरेशंस करवाओगे और केक और मेन्यू भी डिसाइड करना है और इनका ऑर्डर भी देना है। शरी ने हर एक के लिए काम तय किए हुए थे। वो कल के फंक्शन के लिए बहुत एक्साइटेड था। माही अपनी अम्मी जान से सर पर तेल की मालिश कराने जा रही थी जब उसने अरहान को देखा जिसके हाथ में कोई लिस्ट थी और ताई अम्मा और अम्मी जान के साथ मिलकर वो कुछ डिसाइड कर रहे थे। क्या हो रहा है? माही ने आ कर पूछा था। इसके ऐसा कहते ही अरहान ने लिस्ट अपनी जेब में डाल ली थी और ताई अम्मा ज़रा संभल कर बोली थी, कुछ नहीं बेटा, तुम बताओ कोई काम था? नहीं नहीं ताई अम्मा ऐसे ही पूछ रही थी। माही भी हैरान था, ये कि ये सब मुझसे छुपा किया रहे हैं। वो वहां से चली गई थी क्योंकि इसका मूड ख़राब हो चुका था। हेलो अरमान। अरमान के फ़ोन उठाते ही शरी की आवाज़ आई थी। जी भाई, तुमने घर वालों को सब समझा दिया? शरी ने पूछा था। जी भाई, सब बहुत खुश हैं और आपसे मिलना चाह रहे हैं, और ये सब काम माही भाभी से छप कर क्या है। अरमान ने उसे आगाह किया था। हाँ, वो कल सारा दिन फारा माही को बाहर रखेगी तो मैं सारा दिन घर ही है होगा, मिल लूँगा सबसे। सारी डेकोरेशंस भी तो करानी हैं। जी जी ठीक। अच्छा माही भाभी इधर ही आ रही है, मैं फ़ोन रखता हूँ। अभी अरमान ने फ़ोन बंद नहीं किया था कि पीछे से माही की आवाज़ आई थी। अरमान मेरे प्यारे भाई, मुझे चॉकलेट ही ला दो। अरहान तो पता नहीं कब से किया अम्मी जान और ताई अम्मा से डिस्कस कर रहा है। ओ अच्छा माही भाभी ला देता हूँ। अरमान के पास और कोई ऑप्शन नहीं था क्योंकि दूसरी तरफ शरी भी इनकी सारी गुफ्तगू सुन रहा था। माही से तो वो बच जाता, पर शरी ने उसे इसकी बीवी की बात ना मानने पर छोड़ना नहीं था, इसलिए फ़ौरन मान गया था। अच्छा एक बात तो बताओ, इसने सरगोशी की थी। जी भाभी पूछें। अरमान भी उसी के अंदाज में बोला था। तुम्हें पता है शरी कब आ रहा है? कल मेरी सालगिरह भी है न, तुम्हें इसका कोई फ़ोन आया? माही ने दिल में उठता सवाल पूछ ही लिया था। नहीं भाभी मुझे नहीं पता, अरमान ने आराम से झूठ बोला था। इसका जवाब सुनकर माही उदास हो गई थी। उसने बस इतना ही कहा, अच्छा ठीक है। इसके लहजे से उसके दिल की उदासी जाहिर हो रही थी, जिसको दूसरी तरफ शरी ने भी महसूस किया था। शरी के लिए ये एहसास बहुत ही खूबसूरत था कि माही इसका इंतज़ार कर रही है। इसने फिर फ़ोन बंद कर दिया। रात हो गई थी, बारह भी बज चुके थे। माही कब से उसी वक्त का इंतज़ार कर रही थी। हमेशा शरी ही उसे सबसे पहले सालगिरह विश करता आया था। इसे बहुत इंतज़ार था कि इस दफ़ा भी शरी ही उसे सबसे पहले विश करेगा। लेकिन बारह से सिवा बारह हुए और सिवा बारह से साढ़े बारह और फिर एक बज गया था। इंतज़ार करते करते पर शरी का फ़ोन तो किया, इसका कोई मैसेज भी थी नहीं आया था। आज वो समझ गई थी कि एक फ़ौजी की बीवी बनना कोई आसान काम नहीं था। बेबसी में आकर वो रो दी थी। बहुत काबू करने की कोशिश की थी पर दिल आज इसकी मान नहीं रहा था। इसने ना चाहते हुए भी शरी से किया हवा वादा तोड़ दिया था। वो सारी रात रोते हुए सोई थी। इसके अलावा वो कुछ कर भी किया कर सकती थी। पता नहीं रात के कौन से खा इसकी आंख लगी थी। वो उठकर वॉश रूम गई थी। अपनी सुर्ख होती आ नखून को देखकर उसे फिर से रोना आया था, पर उसे खुद को मजबूत बनाना था। वो बर्दाश्त कर गई थी। वो नहीं रोई थी। अभी वो नाश्ता करने के लिए बाहर आई थी कि उसने पोर्च में से फारा को आते देखा। ओरे फारा तुम? माही वहीं से बोली थी। माही कैसी हो? फारा भी उसे देखकर उसके करीब ही आ गई थी। हाँ मैं ठीक। माही खुश थी कि फारा आ गई थी। इसके ख्याल में फारा इसे सालगिरह विश करने आई थी, पर यह सिर्फ इसका ख्याल ही था। चलो माही जल्दी से नाश्ता करो, फिर हमें अभी थोड़ी देर तक मशाल की तरफ जाना है, जल्दी करो।
फारा ने उसे इत्तला दी थी। माही को बहुत दुख हुआ था कि घर में से अभी तक किसी ने उसे विश नहीं किया था और फारा भी इसकी सालगिरह भूल गई थी। इसने ये सब जाहिर नहीं होने दिया था। खैरियत। माही हैरान थी कि आज फारा को मशी की याद कहाँ से आ गई थी। हाँ बस मिलने का प्लान था, तुम्हें रात को बताना याद नहीं रहा। अच्छा मेरी डी होकर आई। माही तैयार होने के लिए अपने कमरे में चली गई थी। फारा को भी उसे सताने में मज़ा नहीं आ रहा था, उसे अपने भाई का दिया हुआ काम करना था और इसलिए वो माही से झूठ बोलने पर मजबूर थी। Underscore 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 underscore. Fara Mahi को लेकर सीधा मशी के घर आई थी। वहां पर वो काफ़ी देर ठहरे थे। इन्होंने काफ़ी अरसे के बाद मिलने का प्लान बनाया था, बल्कि असल बात तो ये थी कि शेरी के सरप्राइज पार्टी की वजह से इनकी मुलाकात हो रही थी। वो लोग स्कूल से इकट्ठी पढ़ती रही थीं। फिर माही और फारा ने मेडिकल कॉलेज में दाखिला ले लिया था और मशी ने आगे दूसरी फील्ड ज्वाइन कर ली थी, इसलिए इनकी मुलाकात अब होती ज़रूर थी पर पहले से बहुत कम हुआ करती थी। हाँ माही बदतमीज़, तुम मुझे अपने निकाह में बुला नहीं सकती थी, पर ध्यान शरी भाई से हटता तो ना। मशी इससे लड़ रही थी और उसे लड़ाई करने का हक भी हासिल था। सूरी मशी, रुखसती का सबसे पहला कार्ड तुम्हें ही जाएगा, देख लेना तुम। माही ने उसे मनाना चाहा था पर वो भी उसी की दोस्त थी, कहाँ इतनी जल्दी मानने वाली थी। नहीं पहले पिज्ज़ा खिलाओ, चलो शाबाश, मैं ड्राइवर को बोलकर गाड़ी निकलवाती हूँ। मशी की नाराज़ी पेज़े से ही दूर होनी थी, ये तो माही और फारा दोनों को मालूम था। वो पेज़े की बहुत शौकीन थी। अच्छा चलो जनाब। माही ने अपनी जान छुड़ाई थी क्योंकि इसका इतनी देर बैठकर उसे मनाने का कोई इरादा ना था। शीन यरी अभी सोकर उठा ही था कि उसे फारा का मैसेज आया था। शरी भाई, मैं माही को लेकर मशी के घर जा रही हूँ, आपका रास्ता साफ है, जाइए तैयारियां शुरू कीजिए। फारा का मैसेज पढ़कर उसका दिल खुश हो गया था। अब वो घर जाकर सबसे मिल सकता था। इसने नाश्ता भी नहीं किया था, वली उसे आवाज़ें देता रह गया था। वो वली को जल्दी आ जाने का बोलकर घर आया था। घर में बहुत खामोशी से दाखिल हुआ था। लाउंज में ही अब्बू जान और चचा जान मुल्क के हालात को डिस्कस कर रहे थे। शरी ने छपकर पीछे से आके उनको फौजी वाले स्टाइल में डराया था और वो बड़े बुजुर्ग डर भी गए थे। ओरे मेरा बच्चा, सिकंदर की आवाज़ आई थी। वो उठकर इससे मिले थे। फिर हमदान भी उसी शौक से मिले थे। ये ट्रेनिंग लेकर तुम ज़्यादा शैतान नहीं हो गए। बेचारी मेरी प्यारी बेटी माही को भी सता रहे हो, उसे आज अभी तक किसी ने विश नहीं किया। वो बेचारी बच्ची इतनी दुखी लग रही थी। सिकंदर ने उसे डांटा था। ओहो अब्बू जान, सरप्राइज पार्टी पर वो ही सबसे ज़्यादा खुश भी होगी, देख लीजिएगा। शरी ने आसानी से इन्हें इत्मीनान दिलाया था। फिर शरी भी जान के कमरे में उनसे मिलकर आया था। चची जान से मिलकर इसका रुख किचन की जानिब था।
वो दबे पाँव किचन में दाखिल हुआ था। फरजाना मगन अंदाज में किचन में काम कर रही थी। इन्हें शरी के आने का अंदाज़ा ही नहीं हुआ था। इसने पीछे से जाकर इनकी आंखों पर हाथ रखा था और आवाज़ बदल कर बोला, हाँ फरजाना, तुमने मुझे जवानी में धोखा दिया था न, देखो मैं तुम तक पहुंच ही गया। अब बताओ। शरी की बदली हुई आवाज़ पर वो वाकई उसे पहचान नहीं पाई थी। कौन हो तुम? फरजाना आगे से ही डरी हुई आवाज़ में बोली थी। तुम मुझे भूल गई मेरी जान, याद करो जिसे तुमने मुस्तकबिल के सुहाने ख्वाब दिखाए थे। शरी ने मुश्किल से अपना कहकहा रोका हुआ था। मैं अभी अपने शौहर को आवाज़ देती हूँ, फरजाना बेगम ने अपनी तरफ से धमकी दी थी। रुको, अभी तुम्हारा काम तमाम करता हूँ। शरी के हाथ उनकी गर्दन की तरफ बढ़े थे, जिस पर फरजाना बेगम की चीख और शरी का कहकहा निकला था। वो एकदम से पीछे मुड़ी थी। पीछे इनकी जान, इनकी पहली औलाद खड़ी थी। इन्होंने उसे गले लगाया, इसकी पेशानी चूमी। इस खुशी के मौका पर इनकी आंखों में आंसू आ गए थे, जिसे शरी ने बड़े प्यार से साफ किया था। वो देख रही थी कि इनका बेटा अब पहले से भी खूबसूरत हो गया था। इन्होंने दिल में इसकी सलामती की ढेर सारी दुआएं मांगी थीं। Underscore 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 underscore. याद तेरी अब भी आती है, बुरी आदत है कहाँ जाती है। माही अपनी बेहतरीन दोस्तों के साथ होते हुए भी शरी को याद कर रही थी। ये इसकी वही दोस्तें थीं जिनके साथ होकर वो सारी दुनिया को भूल जाया करती थी, पर आज इसका दिल कहीं नहीं लग रहा था। वो सबके सामने बस दिखावे के लिए मुस्कुरा रही थी। मशी जो कब से अपनी कोई कहानी सुना रही थी, उसने माही को माहौल से गायब पाकर जोर से हिलाया था। माही कहाँ गायब हो तुम यार, कब से नोट कर रही हूँ मैं। मशी परेशानी से बोली थी। इसे माही की परेशानी की वजह तो मालूम थी, पर उसे राज रखना था। फारा की तरह शरी ने उसे भी मना किया हुआ था। वो भी शरी को दिल से अपना भाई समझती थी और उसे अपने भाई से किया हुआ वादा निभाना था, पर इससे अपनी चहीती दोस्त का दिख भी देखा नहीं जा रहा था। जब इंसान का दिल उदास होता है वो सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर ही खुश दिखाई देता है। कुछ नहीं यार, माही ने बस इतना ही बोला था और अपना सर झुका लिया था। दो आंसू खामोशी से इसकी आंखों से टूट कर गिरे थे। इसने जल्दी से अपने आंसू साफ किए थे और मुस्कुराई थी। इसे ना चाहते हुए भी शरी याद आ रहा था। फारा ने इसकी ये हरकत नोट की थी, पर बोली कुछ नहीं थी। वो भी अपने भाई से किया हवा वादा निभाने पर मजबूर थी। वली तो अब आ रहा है, तुझे पता है ना कि हमारे पास वक्त कम है और करने वाले काम ज़्यादा हैं। शरी वली को दो घंटे बाद आते देखकर गुस्से से बोला था। वो सॉरी यार, असल में तुमने जो चीज़ों की लिस्ट दी थी इनकी ख़रीदारी में ज़रा देर हो गई थी। वली ने उसे बहाना सुनाया था, क्योंकि असल बात ये थी कि चीज़ें वो कब से ले आया था, पर वो कुछ देर आराम की गर्ज से लेटा था और उसे नींद ने आ घेरा था। अब अगर वो असल बात शरी को बताता तो शरी ने काम बा दाल में करने थे और उसे जूते पहले मारने थे। अच्छा चल, अब बहुत से काम हैं करने वाले, जल्दी शुरू हो।
डेकोरेशंस भी करनी हैं। शेरी ने वक्त की कमी के बायस इतना ही कहा था। हाँ चलो, वली भी इसके पीछे चल दिया। शीर, ये अरहान, अरमान और वली ने डेकोरेशंस करने वालों की टीम के साथ मिलकर चार घंटों में घर का लॉन बहुत खूबसूरती से सजा लिया था। हर तरफ गुब्बारे लगाए गए थे और लॉन के अंदरियन में एक बड़ा सा टेबल खूबसूरती से सजाया गया था। टेबल पर बहुत से खूबसूरत फूल भी रखे गए थे। मेज़ के दरमियान में एक बड़ा सा केक रखा जाना था और लॉन में कुर्सियां और दूसरे मेज़ भी रखवा दिए गए थे। अभी छः बज रहे थे। शेरी ने सीन बे को रेडी होने भेज दिया था। सब कुछ एक दफ़ा दोबारा देखकर और अपनी तसल्ली करके वो भी रेडी होने चला गया था। वो इस फंक्शन में किसी कसम की कोई कमी नहीं छोड़ना चाहता था। दूसरी तरफ फारा बड़ी मुश्किल से मीम अही को लेकर पाँच बजे पार्लर पहुंची थी। माही को समझाना और वो भी उसे असल बात बताए बगैर समझाना आसान काम नहीं था और शेरी ने ये मुश्किल काम फारा के ज़िम्मे लगा दिया था। उसने माही को पार्लर ले जाने के लिए अपन ये कज़िन की मेहंदी के फंक्शन का बहाना बनाया था, मगर फारा मैं वहाँ जाकर क्या करूँगी, मैं तो किसी को जानती भी नहीं हूँगी, तुम ही चली जाओ ना, मुझे क्यों ज़बरदस्ती ले जा रही हो। ओड़े माही बहुत मज़ा आएगा, देखना तुम भी बहुत एंजॉय करोगी, अब चलो। फारा इसे लिए ज़बरदस्ती पार्लर पहुंची थी। ब्यूटिशियन की दो घंटे की मेहनत के बाद वो पहचानी नहीं जा रही थी। ऐसा नहीं था कि वो खूबसूरत नहीं थी, वो तो ज़रा से मेकअप के टच का ये साथ ही नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत लगती थी और आज उसे थोड़ा सा हैवी मेकअप किया गया था, क्योंकि ये शेरी की फरमाइश थी। इस पार्टी में हर चीज़ शेरी ने अपनी मर्ज़ी से करवाई थी, तो माही के बारे में भी उसी ने अपनी तरफ से सबसे बेहतरीन सोचा था। सात बजे तक वो दोनों तैयार हो गई थीं। माही ब्लैक कलर की लंबी फराक में बहुत दिलकश लग रही थी। फारा ने दिल में इसकी नज़र उतारी थी। वो अपनी दोस्त की खुशियों के लिए दिल से दुआगो थी। शाम सात बजे शेरी तैयार होकर लॉन में आया था। ब्लैक कुर्ते के नीचे वाइट शलवार पहने वो बहुत खूबसूरत लग रहा था। जब वो आया तो सिकंदर साहब, फरजाना बेगम, हमदान साहब, सादिया बेगम और बी जान पे ले से तैयार खड़े थे, जबकि अरहान और अरमान तैयार होकर बाकी के इंतजामात देख रहे थे। शेरी भी सब बड़ों से मिलकर और बहुत सारी दुआएं लेकर इनके साथ मदद कराने लग गया था। काम करने के लिए उसने अपने काफ कुर्ते के बाजुओं को कोहनी तक फोल्ड किया हुआ था, जिससे इसकी खूबसूरती को और भी चार चांद लग गए थे। वो खाने के मेन्यू को चेक कर रहा था जब फारा ने उसे फ़ोन किया था। अस्सलाम वालेकुम शेरी भाई, हम रेडी हैं, किसी को लेने भेज दें। फारा की आवाज़ आई थी। ठीक है फारा, भेज रहा हूँ, पर माही को तो पता नहीं चलाना कुछ, और इससे दूर होकर बात कर रही हो न तुम। शेरी ने इससे अपनी तसल्ली के लिए पूछा था। हाँ हाँ शेरी भा, ऐसे कुछ नहीं मालूम, पर वो बहुत सैड है आपकी वजह से, और इससे दूर होकर ही बात कर रही हूँ। फारा की आवाज़ आई थी। चलो भेज रहा हूँ, इसे मैं खुद ही हैंडल कर लूँगा, तुम फिक्र नहीं करो।
शेरी ने इत्मीनान दिलाया था। ओके साथ ही फ़ोन बंद हो गया था। माही और फारा को वली लेने आया था। शेरी के सरप्राइज ही ख़त्म नहीं हो रहे थे। इसने माही को और थोड़ा सा तंग करने को सोचा था। माही जब गाड़ी से उतरी तो घर का लॉन सजा हुआ देखकर बहुत हैरान हुई थी। उसके दिल में एक ख्याल आया था जिसे इसने खुशफहमी समझ लिया था। फारा, हम यहाँ क्यों आए हैं? हमें तो मेहंदी पर नहीं जाना था। माही ने फारा से सवाल पूछे थे। हाँ है, आंचल रहे हैं, रुको सब्र करो लड़की फारा से अब इससे मजीद कुछ छुपाना बहुत मुश्किल हो गया था। तभी उसने पीछे से शरी को आता देखा था। इसके हाथ में एक कपड़ा था और शरी ने उसे चुप रहने का इशारा किया था। शीर ये ने पीछे से आकर माही की आंखों पर हल्के से वो कपड़ा बांध दिया था। वो इतना टाइट ज़रूर था कि खल नहीं सकता था। अगर ज़्यादा टाइट किया जाता तो इसका मेकअप ही ख़राब हो सकता था। फारा, अब ये क्या नई मुसीबत है? ये तुम क्या हरकतें कर रही हो आज? माही गुस्से से बोली थी। चलो तो सही, फारा पीछे से बोली थी। शरी ने माही का हाथ थामा था। माही फौरन ये लमस पहचान गई थी। फिर से उसने अपने दिल में आते ख्याल को खुशफहमी का नाम दिया था। पीछे से फारा उसे गार्ड करती जा रही थी और वो शरी का हाथ थामे चलती जा रही थी। तभी एक जगह आकर वो रुक गए थे। वो लॉन के दरमियान में मेन टेबल के पास आकर रुक गए थे। लॉन में इस वक्त ते बिल्कुल खामोशी छा गई थी। किसी की आवाज़ नहीं आ रही थी। सब लोग माही की आंखों से पिटी उतरने का इंतज़ार कर रहे थे। वो इस खूबसूरत लम्हे का इंतज़ार कर रहे थे जब माही को सब पता लगना था। सब इसका खुशी से दमकत अलिफ चमकता चेहरा देखने के लिए बेताब थे। अचानक माही के आंखों की पिटी खुली थी और इसकी आंखें एक पल के लिए तेज़ रोशनी की वजह से बंद हो गई थीं। उसने आंखें खोली तो अपने सामने जो मंजर देखा इसे देख कर वाओ हे शाकिद थी। क्या इसकी सालगिरह सबको याद थी? क्या कोई इसके स्पेशल दिन को नहीं भूला था? तभी उसने अपना हाथ किसी के हाथ में देखा था, अपने साथ खड़े शरी को देखा था और वो हैरत का शदीद झटका खा के रह गई थी। Underscore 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 underscore. शरी को देखकर वो तो जैसे खो गई थी। वो पहले से भी हसीन हो गया था। वो अपनी तमाम तर मर्दाना वजाहत लिए इसके सामने था, इसके करीब खड़ा था। शरी ने इसके सामने चटकी बजाई थी, तभी वाओ हे होश में आई थी। दूसरी तरफ शरी भी उसे ही महूयत से देख रहा था। वो तो सादगी में भी इस पर क़यामत ढाती थी और अब यूं तैयार हुए तो उसके दिल पर बिजलियां गिरा रही थी। वो भी इस खूबसूरत हसीना को देखने में यह मगन था। वो दोनों दुनिया भलाए एक दूसरे को ही तके जा रहे थे। इनकी कैफियत यूं बयां हो सकती थी। जागते में भी सोती हैं, कुछ आंखें ऐसी होती हैं। तभी पीछे से अरहान आया था और इनके दरमियान आकर धीरे से बोला, भाई भाभी सब लोगों को फोटोशूट का अच्छा मौका दे रहे हैं आप। अब वापस दुनिया में आ जाएं। वो दोनों एकदम होश में आए थे। हाँ चलो माही शुरू करो, सब तैयार है, केक काटो। माही ने सब कुछ नम आंखों सीन ये देखा था। इसके सामने बहुत ही खूबसूरत मंजर था। वो बहुत खुश थी और दिल में अल्लाह ताला की शुक्र गुजार थी कि अल्लाह ने इसकी किस्मत में इतनी प्यार करने वाली फैमिली, इतना ख्याल रखने वाला हमसफ़र लिखा था। इसने केक काटा और सबको खिलाया। इसने सबका शुक्रिया अदा किया और आखिर में शेरी को देखा था, वो भी मुस्कुराता हुआ उसी को देख रहा था। वो दोनों आंखों ही आंखों में एक दूसरे से जुदाई की लंबी दास्तान बयान कर चुके थे। माही ने इशारे से उसे भी शुक्रिया कहा था और शेरी ने भी वसूल कर लिया था। कौन जीतेगा उनसे बातों में जनकी आंखें कलाम करती हूँ। फंक्शन देर रात को ख़त्म हुआ था, सभी बहुत थके हुए थे। माही को बहुत सारे तहाइफ भी इकट्ठे हुए थे। सब घर वाले थके हुए थे, इसलिए सब काम समेट कर अपने अपने कमरों में सोने जा चुके थे। माही भी आराम करने की नीयत से अपने कमरे में जा रही थी जब इसका हाथ किसी ने पकड़ा था। माही ने हैरानगी से पहले अपने हाथ को देखा, फिर हाथ थामे शरी को। इसने माही को अपने पीछे आने का इशारा किया था। अब शरी आगे आगे था और माही इसके पीछे चल रही थी। वो दोनों बिल्कुल खामोशी से चल रहे थे। केवन कि उस वक्त तकरीबन सब घर वाले सो चुके थे। वो चोरों के से अंदाज में चल रहे थे। शरी चलता चलता उसे छत में ले आया था और बेंच में बैठकर माही को भी अपने साथ बिठा लिया था। उसने अभी तक माही का हाथ दो चश्मी नहीं छोड़ा था। माही को शदीद घबराहट हो रही थी। वो लोग पहले भी अकेले बैठ जाया करते थे, पर अब इनके दरमियान एक जायज़ रिश्ता मौजूद था। वो कुछ देर यूं ही बैठे रहे। काफ़ी देर बाद माही बोली थी, हाँ बताओ क्या काम है, मुझे फिर सोना भी है। मैं क्या तुम्हें काम के लिए ही बुलाता हूँ। बदतमीज़ लड़की। शरी भी बराबर का जवाब देने वाला था, वो क्यों पीछे रहता। किया तुमने मुझे बदतमीज़ बोला? शरी छोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें। हाँ तो डियर माही शहरियर आपको छोड़ने के लिए कौन कह रहा है, हमेशा साथ रहे ना। शरी बड़े स्टाइल से बोला था। जी इरादा तो मेरा भी यही है शहरियर सिकंदर। अभी तक तो माही को शरारत सूझी थी। अभी तक से तुम हारा क्या मतलब है? शरी फौरन सीधा होकर बैठा था। कुछ भी नहीं, ज़्यादा फ्री ना हो, तुम काम बताओ क्यों लाए हो। माही अपनी पुराने अंदाज में वापस आ चुकी थी। अच्छा बाबा ये देखो, तुम्हें तुम्हारी सालगिरह का गिफ्ट देना था। साथ ही उसने अपनी जेब से एक छोटी सी डब्बी निकाली थी और माही को बड़े प्यार से थमाई थी, जबकि माही ने इसके हाथ से छीनी थी। दिखाओ इधर। माही को डब्बी देखकर शरी का एक पुराना तोहफा याद आया था। तब भी शरी ने उसे बड़े प्यार से एफएससी में अच्छे नंबर्स लेने पर एक तोहफा ला कर दिया था। उसने बेताबी से खोला तो अंदर से जो निकला इसे देखकर माही की चीखें निकली थीं, क्योंकि शरी ने इसके लिए बहुत नायाब तोहफा खरीदा था। जब माही ने वो डब्बी खोली तो इसके अंदर एक जिंदा मेंढक उसे घूर रहा था और इसके डब्बी खोलते ही इसकी नाक पे बैठ गया था। उस वक्त शरी का कहकहा और माही की चीखें दोनों ही रुकने का नाम नहीं ले रहा।
ये थी। उसने फ़ौरन वो डब्बी दोबारा शेरी को पकड़ाई थी। जाओ, मुझे नहीं लेना तुमसे कुछ, तुमने फिर कोई गड़बड़ की होगी। माही वो सब कुछ याद करके बोली थी, जबकि शेरी इसके ऐसा करने की वजह जानकर मुस्कुरा दिया। अब नून है है ऐसा कुछ भी, यकीन करो मेरा। लो खोलो, शेरी ने उसे यकीन दिलाया और फिर से उसे डब्बी थमा दी। शेरी के लहजे में पता नहीं ऐसा किया था कि वो इनकार नहीं कर पाई थी। इसने डब्बी शेरी के हाथ से थाम ली। जब माही ने डब्बी खोली तो इसके अंदर एक बहुत खूबसूरत सी गोल्ड की रिंग थी। माही इसे देखकर बहुत हैरान थी। इसे अपना तोहफा बहुत पसंद आया था, पर शरी ने उसे इतना सताया था, इसका भी तो हक बनता था। इसे अपना बदल हे भी तो लेना था। उसने शक की शक्ल बनाकर शरी से पूछा, सच सच बताओ शरी, किस दुकान से चोरी करके लाए हो? किया माही अपनी कितनी पॉकेट मनी सेव करके तुम्हारे लिए लाया हूँ, और आगे से मुझे क्या सुनने को मिल रहा है। शरी शदीद नाराज हुआ था इस पर। अच्छा तो सिर्फ लाए ही हो? माही ने उसे घोरा। शरी ने उसे ना समझी से देखा था। इसने अपना हाथ आगे था तब जाकर शरी को समझ आई। बुधू पहनाएगा कौन? माही हंसकर बोली थी। शरी भी मुस्कुरा दिया। इसने नरमी से माही का हाथ थाम कर इसकी उंगली में अंगूठी पहनाई थी। वो कितनी देर तक इस उंगली और शरी के हाथ में मौजूद माही के हाथ को देखते रहे। शरी तुम वापस कब जा रहे? माही को अचानक याद आया था। कल ही शरी बोला था। किया कल ही? शरी अंधेरे में भी माही के चेहरे में आई उदासी देख सकता था। हाँ, फिर इंशाअल्लाह ईद पर आऊँगा, शरी ने उसे आगाह किया था। पका पका, अच्छा अब मैं जा रही हूँ, मुझे नींद आ रही, माही ये कहकर उठी थी। चलो, शरी भी इसके पीछे ही चल दिया। सुबह सब जल्दी जाग गए थे, क्योंकि शरी ने दोपहर को चले जाना था। सब लोग इससे बहुत सारी बातें करना चाहते थे। नाश्ता कर काफ ये सब घर वालों ने लाउंज में ही महफिल सजाई हुई थी। वो सब शरी से इसकी ट्रेनिंग के किस्से सुन रहे थे। सब साथ बैठे रहे और वक्त का पता भी नहीं चला था। बातें करते करते शरी की वापसी का वक्त भी हो गया था। सब फिर से उदास होने लगे थे। ओड़े आप सबको तो मुझ पर फख्र होना चाहिए, शरी ने बड़े प्यार से सबको समझाया था। सकनत साहब ने आकर इसकी पेशानी को चूमा था। सब घर वालों से मिलकर वो फिर से अपनी मंजिल की तरफ चल निकला था। इस बार एक फ़र्क आया था। इस बार माही ने खुद को मजबूत जाहिर किया था। वो रोई नहीं थी। शरी के घर से निकलते ही वो अपने कमरे के टेरेस की तरफ भागी थी। उसने शरी को जाते देखा, वो भी एक बार मुड़ अलिफ और माही को उसे देखते देखकर मुस्कुरा दिया। शायद उसे भी यकीन था कि माही ज़रूर उसे देखेगी। फिर वो आगे बढ़ गया। माही की आंखों ने तब तक इसका पीछा किया जब तक वो नज़रों से ओझल नहीं हो गया। शरी के जीम आने के बाद सब अपनी पुरानी रूटीन में वापस आ गए थे। सब इसे दुआओं में हमेशा याद रखते थे। रही बात माही की तो वो इसके जाने के बाद उसे ज़्यादा याद करने लगी थी। उसे कभी इस बात का इल्म ही ना हो सका था कि शी रियब उसके दिल के बहुत करीब हो गया था, पर दिल कहाँ किसी की सुनता है। वो अपने दिल की उदासी किसी पर भी जाहिर नहीं होने देती थी।
सबके सामने पहले जैसे ही होती थी, पर रात की तारीकी में जब अकेली अपने कमरे में होती तो उसे बहुत याद किया करती थी। अब इनकी अक्सर फ़ोन पर बात भी हो जाया करती थी, पर दोनों ही अपने अपने दिल की बात कहने से घबराते थे। माही के इम्तिहान शुरू हो गए थे, इसलिए वो कुछ मसरूफ़ हो गई थी। ओ रे इसकी उदासी कुछ कम हो गई थी। सारा दिन इसका पढ़ने में गुजर जाता था और रात को जब वो फारिग होती तो शरी की यादें इसे घेर लिया करती थीं। तेरा जिक्र अगर दिन में भूल जाऊं तो कज़ा समझकर रातों को जाग लेता हूँ। वो अपनी ज़िंदगी से मुतमईन थी। वो खुश थी कि शरी जैसा ख्याल रखने वाला लड़का इसका मुल्क था। मसरूफियत की वजह से दिनों के गुजरने का पता ही नहीं चला था। माही के इम्तिहान भी अच्छे हो गए थे और बकरा ईद भी करीब आ गई थी। वो अब अम्मी जान और ताई अम्मा के साथ मिलकर किचन में भी मदद कराने लगी थी, क्योंकि इसे पता था कि शरी को घरेलू लड़कियां पसंद थीं। वो अभी सबको रोटियां देकर किचन में वापस आई ही थी कि लाउंज में से फ़ोन बजने की आवाज़ आई थी। सब लोग डाइनिंग रूम में खाना खा रहे थे, इसलिए मजबूरन से ही फ़ोन सुनना पड़ा। इस्लाम अलैकुम, माही ने पहल की थी। वालेकुम सलाम, ज़रा अबूजान को फ़ोन दो जल्दी से, शरी ने इससे कहा। ये बात ही नहीं की थी, बस ताया अब्बू को बुलाने का के दिया था। उसे बहुत बुरा लगा था, पर अब वो अपने जज्बात सबसे छुपाने का हुनर जान चुकी थी। इसने वहीं से ताया अब्बू को आवाज़ लगा दी थी। वो आकर बात करने लगे। माही वहाँ नून से जाने ही लगी थी जब वो ताया अब्बू की आवाज़ सुन के रुकी। क्यों बेटा, क्यों नहीं आ सकते तुम? दूसरी तरफ से शरी ने पता नहीं किया कहा था जो ताया अब्बू फिर बोले थे, चलो बेटा तुम्हारी मर्जी। जबकि माही का दिल वहीं डूब गया था। क्या वो ईद पर भी नहीं आ रहा था? वो तो इस उम्मीद पर बहादुर बनी हुई थी कि वो ईद पर आएगा, पर अब तो उसने आने से भी इनकार कर दिया था। रात को कमरे में आकर इसका सब्र एक बार फिर टूट गया था। कोई बे अत नहीं, वो जल्दी ही आएगा। वो खुद को तसल्ली दे रही थी, पर दिल था कि सुनता ही नहीं था। उसी उदासी में चांद रात भी आ गई थी। इसने ईद के पकवान अम्मी जान और ताई अम्मा साथ तैयार ज़रूर करवाए थे, मगर बेदिली का ये साथ वो शरी के आ जाने की मुंतज़िर थी। पता नहीं क्यों दिल में अभी भी उम्मीद बाकी थी कि वो आएगा। चांद रात को जहां सारे अपनी अपनी खुशियां मीना रहे थे, वो उदास खड़ी अपने कमरे के टेरेस में शरी के बारे में यह सोच रही थी। वो जब इसके साथ होता था तो उसे फ़र्क ना पड़ता था, पर आज जब वो नहीं था तो जैसे सब जगह इसकी कोई ना कोई निशानी थी। घर में मौजूद हर शय उसे इसकी याद दिला रही थी। तभी इसके जहन में सालों पुरानी गज़ल याद आई। हसरत है तुम्हारी दीद करें, तुम आओ तो हम भी ईद करें, कुछ रोज़ तो दिल को चैन मिले, कुछ रोज़ तो मन का फूल खिले। कहते हैं ईद की आमद है, हम लोग भी ये तायीद करें, तुम आओ तो हम भी ईद करें। अचानक काफ किसी ने पीछे से इसकी आंखों में हल्के से हाथ रखा था।
वो ये लमस पहचानती थी। हाँ, ये शरी ही था, सिर्फ और सिर्फ इसका शरी। मुझे ही याद कर रही थी ना। पीछे से किसी की आवाज़ आई थी। वो खुशी से मुड़ी थी। पे रे से मुड़कर मायूसी हुई। पीछे कोई भी ना था, वो अकेली थी। ये महज इसका ख्याल था। वो मायूसी से वापस अपने कमरे में आकर बेड में लेट गई थी। इसे बहुत सा रोना आया था। ये इसकी ज़िंदगी की पहली ईद थी जिसमें यह शरी इसके साथ ना था। खुद को कंट्रोल करते करते वो कब सोई उसे पता ही ना लगा। सुबह वो जल्दी उठ गई थी। वो उठकर निहाई नया लिबास पहना तैयार हुई क्योंकि उसे घर वालों के सामने खुद को खुश जाहिर करना थे। हाँ, इसने ईद नमाज पढ़ी, फिर बाहर आकर सबसे ईद मिली। सब मर्द हजरात तो ईद की नमाज अदा करने गए हुए थे, जबकि ख़वातीन सब लाउंज में बैठी थीं। चलें बी जान मेरी ऐदी निकाली। माही ने बी जान से सबसे पहले ऐदी वसूल करनी थी। रुक जा वाह हमजा, बेसब्री लड़की, पहले बाकी बच्चों की भी आने दो, एक साथ दूंगी। बी जान ने अपना हुक्म सुनाया था, इसलिए मजबूरा माही को सबके आने का इंतज़ार करना पड़ा। माही बेटा, मैं रात को शरी के रूम की बेड शीट बदलना भूल गई थी, ज़रा तुम जाकर तब्दील कर दो ना। ताई अम्मा ने से बड़े प्यार से कहा था। लाएं ताई अम्मा, मैं कर देती हूँ। बेड शीट कहाँ है? वो इसके रूम में ही है बेटा, फरजाना बेगम बोली थी। ओके मैं देखती हूँ। माही इन्हें कहकर शरी के रूम की जानिब चल दी, जबकि पीछे से वो तीनों खवातीन मुस्कुरा दी थीं। माही रूम में दाखिल हुई तो वहाँ अंधेरा छाया हुआ था। शरी के जाने के बाद इस रूम में सब कम ही जाया करते थे। इसने आगे बढ़कर सारी लाइट्स ऑन कर दी थीं। अब इसके सामने जो मंजर था इसे देखकर उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। क्या बिन मांगी दुआएं यूं भी कबूल होती हैं, क्योंकि इसके सामने इसका हमसफ़र गधे घोड़े सारा कुछ बीच कर सो रहा था। उसने एक बार फिर माही को सरप्राइज दिया था, पर इस बार माही को इसका सरप्राइज पसंद नहीं आया था। वो हर बार उसे सताता रहता था। अब माही की बारी थी। माही वाह शरूम में गई और एक छोटे टब में पानी बढ़ के ले आई। उसने पहले शरी के मुंह में मेकअप किया। इसकी आंखें लाइनर से बढ़ती थीं। शरी शायद रात को काफ़ी देर से आया था, इसलिए गहरी नींद सो रहा था और ते बे ही उसे नींद में कुछ फेल नहीं हो रहा था। अब बारी थी पानी गिराने की। माही ने टब उठाया और एक ही दफ़ा में सारा पानी शरी के मेकअप से भरे चेहरे पर गिरा दिया। वो हड़बड़ा कर उठा था। कौन हो तुम? मैं तुम्हें शूट कर दूंगा। अभी तुम शहरियर सिकंदर अली खान को जानते नहीं। अच्छा पहले शीशा तो देख लें। शहरियर सिकंदर अली खान माही का इसकी शक्ल देखकर कहकहा छोटा था। वो लगातार हंसती चली जा रही थी। अब तक शरी भी होश में आ चुका था। उसने आगे बढ़कर शीशा देखा तो अपनी हालत देखकर हैरान रह गया। अब इसका रुख माही की तरफ था। वो माही की तरफ बढ़ा। माही एक कदम पीछे हुई थी। ऑय शूट बाद में करना, पहले जाकर अपना हुलिया दुरुस्त करो। माही हंसती हुई कहकर भाग गई थी। वो भी अब वॉशरूम में गया था। एक बार अपना चेहरा शीशे में देखा और हंस दिया।
बी जान से ऐदी लेने के लिए सब लाइन में खड़े थे। बाई बारी सबने सबसे ऐदी ली थी। अब शरी की शामत आई थी। चलो शरी, अब तुम भी हमारी ऐदी निकालो, माही बोली थी। शरी ने आराम से अरमान और अरहान को ऐदी पकड़ा दी थी। माही इसे गुस्से से घूर रही थी, क्योंकि इसने माही को ऐदी दिए बगैर ही वोल्ट वापस जेब में डाल दिया था। शरी, मैं तुम्हें तमीज़ से कह रही हूँ, मेरी ऐदी भी निकालो। वो मेरे पास अभी सके नहीं है, तुम बाद में आ जाना। शरी इत्मीनान से बोला था। क्या मैं तुम्हें मांगने वाली लगती हूँ? माही ऊंची आवाज़ में बोली थी। लगती नहीं तुम हो। शरी ने फिर से उसे चुड़ा था। जाओ, मुझे तुमसे बात नहीं करनी। माही नाराज़ होकर अपने कमरे में आ गई थी। थोड़ी देर बाद इसके कमरे का दरवाज़ा नोक हुआ था। Underscore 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 underscore. वो शरी से नाराज़ होकर अपने कमरे में आ गई थी। इसने जानबूझकर सबको ऐदी दे दी थी, पर माही से तो जैसे कोई ख़ास दुश्मनी थी ना इसकी। वो इन्हीं बातों में खोई थी जब इसके कमरे का दरवाज़ा नोक हुआ था। उसने मुड़कर देखा तो शरी खड़ा था। उसने अपने दोनों हाथों से अपने कान पकड़े हुए थे और अपने बगल में एक फूलों का गुलदस्ता बड़ी मुश्किल से फंसाया हुआ था। माही को उस वक्त वो बहुत प्यारा लगा था। वो एक पल में सारी नाराज़गी भूल गई थी। माही सूरी ना, अब मुआफ़ कर दो, क्या सारी ज़िंदगी मुझे यूं ही खड़े रखने का इरादा है? आ जाओ, ज़्यादा ड्रामे नहीं करो, जैसे मेरे कहने से तुमने वाकई सारी ज़िंदगी यहीं खड़े रहना है ना। माही हंस कर बोली थी। शरी इसकी हंसी में ही खो गया था। इसकी खिलखिलाती हुई हंसी तो वहां भी इसका पीछा नहीं छोड़ती थी। माही तुम क्या जानू, मैं कभी भी तुम्हारी किसी भी बात का इनकार नहीं कर सकता। वो बस ये सच कर रह गया था और साथ ही इसकी ऐदी इसके हवाले कर दी थी। अब कुर्बानी का मरहला शुरू हुआ था। माही को बचपन से ही जानवरों से, खुसूसन कुर्बानी के जानवरों से बहुत डर लगता था और अरमान जानकर इसके सामने बकरे को चुकड़ लग वाता था। पर आज अरमान परेशान था, वो शरी के होते हुए माही को कैसे डराएगा। थोड़ी ही देर में उसे मौका मिल गया था। शरी किसी काम से बाहर जा रहा था। इसके गेट से बाहर निकलते ही अरमान ने माही को आवाज़ें देनी शुरू कर दी। माही भाभी, माही भाभी। अरमान ज़ोर ज़ोर से उसे आवाज़ें दे रहा था। हाँ अरमान, क्या हो गया है, क्यों इतनी ऊंची ऊंची बोला रहे हो? माही तकरीबन भागती हुई आई थी, पर उसने वहां आकर गलती कर ली थी, क्योंकि इसकी नज़रों के सामने ही अरमान ने बकरे की रस्सी खोल दी थी और वो बकरा सीधा माही की जानिब बढ़ रहा था। बस अभी बकरे का पहला कदम उठा ही था कि माही की चीखें शुरू हो गई थीं। अरमान पे प्लीज़ ऐसा नहीं करो, देखो मैं तुम्हारे इकलौते बड़े भाई की इकलौती बीवी हूँ, प्लीज़ रहम करो अरमान। माही रो देने के करीब थी। नाना भाभी, आज आपे को अपने शरीर देवर से कौन बचाएगा? अरमान बकरे को उसके कान से खींच कर ला रहा था। माही पीछे होती जा रही थी। अरमान भी बाज नहीं आ रहा था। वो इस बात से बेखबर माही की तरफ बकरा लिए बढ़ रहा था कि अगर शरी को इसकी इन हरकतों का इल्म हो गया तो वो इसका क्या हाल करेगा।
मीम यही दीवार के साथ लग चुकी थी। अब माही इससे चंद ही कदम की दूरी पर थी। वो शरीर मुस्कुराहट लिए इसकी तरफ बढ़ रहा था। माही को खौफ से पसीने आने लग गए थे। तभी अरमान को पीछे से किसी ने जोर से तिफड़ मारा था। इसकी चीख निकली थी। शरी को इसके एक दोस्त की कॉल आई थी। इन्होंने काफ़ी अरसे बाद मिलने का प्लान बनाया था। इनके घर हर दफ़ा कुर्बानी कसाई आकर ही करता था, इसलिए कुर्बानी की इतनी फिक्र नहीं होती थी। घर से बाहर निकलकर वो तकरीबन पाँच मिनट की ड्राइव कर चुका था जब उसे याद आया कि वो अपना फ़ोन घर ही भूल आया था। उसने फ़ौरन गाड़ी रिवर्स की थी। अभी वो घर से चंद कदम के फासले पर था कि उसे माही की चीख सुनाई दी थी। इसने गाड़ी वहीं रोकी और भाग कर घर गया। घर दाखिल होते साथ इसकी नज़र सबसे पहले रस्सी पर पड़ी थी जो खली हुई थी। रस्सी का एक सरा बकरे की गर्दन के साथ बंधा हुआ था और दूसरा सरा खिला हुआ था। उसने वहां अरमान को गायब पाया जिसे कुछ देर पहले अब्बू जान बकरे की जिम्मेदारी सौंप कर गए थे। इसे सारी बात समझ आ गई थी। अब सामने ही उसे दीवार के साथ लगी हुई माही और बकरा लिए इसके करीब जाता हुआ अरमान दिखाई दिया। उसने दौड़ लगाई और जाकर अरमान की कमर पर जोर से थप्पड़ मारा था। मर्दाना हाथ के थप्पड़ खाने के बाद अरमान गुस्से से मुड़ा था। अपने सामने शरी को पाकर इसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे ही रह गया। इसे कुछ समझ नहीं आया कि क्या बोले, अब तो इसकी शामत पकी थी। शरी इसे अपनी बीवी को तंग करते हुए रंग हाथों पकड़ चुका था। शरी भाई वो में अरमान से घबराहट से कुछ बोला ही नहीं जा रहा था। इस ये मालूम ही ना हवा कि कब इसके हाथ से बकरे की रस्सी छूट गई थी। माही की नज़र इस रस्सी पर पड़ी तो दोबारा इसकी चीखें शुरू हो गई थीं। वो डर कर शरी के पीछे जाकर छप गई थी। अरमान के होश बहाल हुए तो उसने जल्दी से रस्सी पकड़ी और बांध दी। शरी इससे पूछो, उसने भी तुम्हारे भाई होने का सबूत दिया है, मुझे कब से सता रहा था। माही ने इसकी शिकायत लगाई थी। किया ये मैंने तुम्हें कब सताया है? वो भला खुद पर इल्ज़ाम कैसे बर्दाश्त कर सकता था। अब मेरा मुंह मत खलवाएं आप मिस्टर शहरियर सिकंदर अली खान। माही बड़े स्टाइल से बोली थी और वो तो इसके इस स्टाइल पर फिदा ही हो गया था। उन दोनों की बहस से फ़ायदा उठाकर अरमान कब का अपनी जान छुड़ा कर भाग चुका था। तो मुझे कैसे पता चलेगा माही शहरियर अली खान। शरी ने भी उसी का स्टाइल कॉपी किया था। जब दिल करेगा बता दूं कि अभी मैं जा रही हूँ, वो भी कहाँ इतनी आसानी से उसे बताने वाली थी। ये अरमान कहाँ गया? शरी तुमने उसे इतनी आसानी से छोड़ दिया। माही का सारा गुस्सा इस पर उतरा था। तुम फिक्र न करो, इतनी आसानी से मुआफ नहीं करूंगा। वो घबराहट में अपना वोल्ट यहीं गिरा गया है, अब रात को देखना अलिफ के साथ किया होता। देख लें भी तुम क्या करते हो। माही बोलकर अंदर चली गई थी। रात को सब खाना खाकर फारिग हुए तो शरी ने खड़े होकर एक अहम ऐलान किया था। जी तो जैसे कि सब जानते हैं कि आज ईद है, तो आज मैं सबको अपने निकाह की खुशी में आइसक्रीम खिलाने जा रहा हूँ। सब खुशी से मुस्कुरा दिए, जबकि माही इसकी बात का असल मतलब समझ चुकी थी। चलें अब सबके पास रेडी होने के लिए सिर्फ दस मिनट हैं।
जल्दी करें, ऐसा मौका बार बार नहीं मिलेगा। इसने खालिस फौजी वाले अंदाज में अपना हुक्म सुनाया था। सभी उठ गए थे। एक घंटे बाद सब लोग होटल में आइसक्रीम खाकर फारिग हो चुके थे। बस अरमान की ही थोड़ी सी रह गई थी। वो बड़े मीम जैसे अपनी आइसक्रीम खाने में मगन था जब उसने शेरी के हाथ में अपना वोल्ट देखा, इसकी आइसक्रीम इसके गले में ही रह गई। मेरा वोल्ट। इसने फौरन अपनी जेब चेक की, इसकी जेब खाली थी। भाई आइंदा कभी भाभी को तंग नहीं करूंगा, प्लीज़ ऐसा नहीं करें। इसने रोने वाली शक्ल बना ली थी या फिर शायद अपना वोल्ट शेरी को हाथ में देखकर खुद खुद बन गई थी। ना बेटा, आपको सुधरने के लिए एक बार मज़ा चखाना ज़रूरी है। शेरी मसक राता हुआ बोला था। माही भी फातिहाना नज़रों से उसे देख रही थी। भाई प्लीज़ नहीं करे ना। वो मिन्नतों पर उतर आया था जबकि बाकी सब हैरान बैठे ये तमाशा देख रहे थे। क्या बात है शेरी, क्यों इसे तंग कर रहे हो? सादिया बेगम बोली थी। कुछ नहीं चची जान, बस उसे सबक सिखा रहा हूँ। पर बेटा हवा किया है अब की बार, फरजाना बेगम बोली थी। शेरी के बोलने से पहले ही माही ने आज वाला सारा वाकया सबके गोश गुजार कर दिया था। सब अब अरमान की हालत देखकर महसूस हो रहे थे। भाई प्लीज़ मुआफ कर दें। वो अब शेरी के पास आकर घुटनों के बल बैठ गया था, जिससे वहां पर मौजूद बाकी लोग भी इनकी तरफ मुतवज्जह हो रहे थे। शेरी अब बस भी करो, सिकंदर साहब ने उसे डांटा था, पर वो भी आखिर फौजी था, किसी से डरता ना था। ओके अब्बू जान, में ज़रा बल पे करके आया। वो साथ ही उठा और बल पे करने चला गया। उसने अरमान के वोल्ट से ही पैसे निकाल कर दिए थे, जिससे रम उनका सांस लेना मुश्किल हो गया था। इसे बड़ी मुश्किल से घर लेकर आए थे। घर आकर शेरी ने उसे इसका वोल्ट वापस लौटा दिया। अरमान ने अंदर देखा तो इसके पैसे वैसे ही पड़े थे। तो भाई इसमें तो सारे पैसे मौजूद हैं, फिर आपने? अरमान परेशानी से बोला था। बुधू, मैंने पहले ही अपने कुछ पैसे तेरे वोल्ट में रख दिए थे और तुम सबको लगा कि मैंने तेरे पैसों से बल पे किया है, शेरी ने हंसकर बताया था, जिस पर वहां मौजूद सब हर वाले भी हंस दिए थे, जबकि अरमान अपने बेवकूफ़ बिन जाने पर मुंह बनाकर बैठ गया था और हंसते मुस्कुराते वक्त यूं ही गुजर गया था। शेरी की ट्रेनिंग भी अब मुकम्मल हो चुकी थी। माही भी अपनी मेडिकल की पढ़ाई पूरी करके हाउस जॉब कर रही थी। शेरी की पोस्टिंग लाहौर में हुई थी, जिससे वो कभी कभी घर में आकर सबसे मिल जाया करता था। अभी माही अपनी हाउस जॉब से घर वापस आई थी। वो बहुत थकी हुई थी। उसने अपने लिए जूस बनाया। अभी वो जूस बना के उसे पीने की नीयत से कुर्सी पर बैठी थी कि इसके बैग से मोबाइल की आवाज़ आई थी। माही जूस को वहीं छोड़कर अपने बैग से फ़ोन निकाल कर सुनने लगी। फ़ोन फारा का था। फारा से वो रोज़ अपने दिन बे हर की बातें शेयर किया करती थी। आधे घंटे बाद जब इसका फ़ोन बंद हुआ तो वापस किचन में अपना जूस पीने गई। किचन में जाते उसके कदम वहीं थम गए थे जब उसने शेरी और अरमान को इसका सारा जूस पीते हुए देखा। मीम अही ने आने में देर कर दी थी। इसके जूस का आखिरी घूंट शेरी ले चुका था। शर्म नहीं आई तुम दोनों को ऐसा करते हुए, वो गुस्से से बोली थी। ओ माही, तुमने बनाया था, बहुत ही मज़े का था, शुक्रिया यार।
शरी ने इसके जूस की तारीफ़ की थी, पर माही को ये तारीफ़ बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। ये जूस मैंने अपने लिए बनाया था, तुम दोनों के लिए नहीं। माही ने उन दोनों को हकीकत बताई, पर उन दोनों को कहाँ असर होने वाला था। कोई बात नहीं भाभी, अब तो जो सीन पियागी, अब आप और बना लें। अरमान ने सारा मसला ही हल कर दिया था। जो सीन तो और बनाना ही है अरमान, अब ये तुम्हारा भाई और बनाएगा। माही ने अपना हुक्म सुनाया था। ओ हेलो माही, होश में तो हो, कसे की रही हो जूस बनाने का? शरी हैरान हुआ था, दूसरों को हुक्म देने वाला कैसे आज किसी का ऑर्डर मान सकता था। पूरे होश में हूँ, तुम ही मुझे जूस बना कर दोगे? माही ने उसे दोबारा बताया। ओ मैं ऐसा काफ छे भी नहीं करने वाला। शरी ने इससे साफ इनकार कर दी। तो तुम नहीं बनाओगे? माही जैसे कन्फर्म कर रही थी। बिल्कुल भी नहीं, शरी बोला था। माही ने साथ पड़ी हुई छुरी उठाई और असको दिखाई। अगर तुमने मुझे जूस लिफ भी पाँच मिनट में ना बना कर दिया तो नताइज के तुम खुद जिम्मेदार होगे। माही ने उसे धमकी दी थी। शरी फौरन सीधा होकर खड़ा हुआ। माही से कुछ भी तवक्को की जा सकती थी। तुम्हें लगता है कि मैं डर जाऊंगा ऐसे? शरी ने इसका मजाक उड़ाया था। ये छड़ी मैंने पकड़ी नहीं है, अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं तुम्हें मार दूंगी। शरी अब इसके चेहरे पर नजर आने वाले पुख्ता अज़्म से डर गया था। ओके ओके, बना रहा हूँ, इसको तो रख दो। शरी बिलाखिर मान गया था। अगले पाँच मिनट में इसके मेज़ पे जूस तैयार था। शहरियर जिसने अभी तक अपने बहुत सारे दुश्मनों को दर्दनाक शिकस्त दी थी, वो आज अपनी बीवी की धमकी से डर गया था, क्योंकि वो जानता था अगर माँ ही ने ऐसा कहा था तो वो कर भी सकती थी। माही ने जूस का ग्लास पकड़कर उन दोनों को फातिहाना नज़रों से देखा था। घर के बड़े कमरे में आज सब बड़ों ने फिर से महफिल जमाई हुई थी। आजकल घर में सबसे ज़्यादा अहम मौजू माही और शहरियर की रुखसती थी, लेकिन वो दोनों ही इससे बेखबर थे। सब उस वक्त कमरे में बीजान के बोलने का इंतज़ार कर रहे थे। बीजान अब शरी भी अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल कर चुका है और माशाअल्लाह माही बे थी अपनी हाउस जॉब शुरू कर चुकी है। अब दोनों के रुखसती का इंतज़ाम करना चाहिए, सिकंदर साहब बोले थे। जी बी जान, मेरा भी यही ख्याल है, अब बच्चों की रुखसती कर देनी चाहिए। हमदान साहब की भी आवाज़ आई थी। बेटा मुझे तुम दोनों के इस फैसले से कोई एतराज़ नहीं, पर बच्चों की रजामंदी निहायत अहम है, उनसे उनकी रजामंदी पूछ कर ही हम कुछ करते हैं। अगर वो रजामंद हों तो ठीक अढ़ाई हफ्ते बाद उनकी रुखसती रख देते हैं। बी जान की आवाज़ कमरे में उभरी थी। जी बी जान, जैसा आप कहें, सब एक साथ बोले थे। ठहरिए, मेरी एक शर्त है, फरजाना बेगम बोली थी। हाँ कहो बेटा, बी जान ने इन्हें बोलने की इजाज़त दी। मैं चाहती हूँ कि मेरी बहू जहेज़ में। अब ये उनके बाकी अल्फाज मुँह में थे कि सिकंदर साहब बोल पड़े।
फरजाना होश करो, मैं अपने भाई से क्या जहेज़ लूँगा। सिकंदर इसको बोलने दो पहले। मेरी जान ने इन्हें टोका था। हाँ बोलो बेटा। बी जान ने इन्हें दोबारा बोलने की इजाज़त दी। मैं ये कह रही थी कि मेरी बहू जहेज़ में अपने साथ बहुत सारा प्यार, लाड, शरारतें और खुलूस लेके आए और सादिया तुम भी उसे मत मेचोर होने की नसीहतें किया करो। उनकी बात मुकम्मल होने पर सबके पर यशान चेहरे एकदम से मुतमईन हो गए थे, जबकि सादिया बेगम मुंह बनाकर बोली थी, जी भाभी। शरी क्या तुमने सुना कि घर वाले क्या बात कर रहे हैं? वो जो मगन अंदाज में अपने काम में मसरूफ़ था, माही की गुस्से से भरी आवाज़ सुनकर पीछे को मुड़ा। क्या कह रहे हैं यार? शरी वहीं बैठा बैठा पूछ रहा था। ये कि आप हमारी रुखसती कर दी जाए। क्या तुमने सुना? ये ऐसा कैसे कर सकते हैं? माही की परेशान आवाज़ कमरे में आई थी। तो उस में क्या हरज है? क्या तुम्हें इससे कोई प्रॉब्लम? शहरियर ने दो टोक सवाल किया था। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं, पर इतनी जल्दी ये सब क्यों? माही की सोई अभी भी वहीं अटकी हुई थी। शरी उठ के उसके करीब गया था। माही दो कदम पीछे हटी, शरी भी दो कदम आगे गया था। यूं वो बिल्कुल दीवार के साथ जा लगी थी। हाँ अब बताओ क्या कह रही थी तुम? वो मैं घबराहट में इससे कुछ बोला ही ना जा रहा था। किया वो मैं? शरी को तो जैसे उसे सताने में मज़ा आता था। मैं ये कह रही थी कि रुखसती में थोड़ी ताखीर कर देते हैं। माही अपने मदाए में आई थी। इसकी वजह जान सकता हूँ मैं? शरी ने पूछा था। नहीं, माही की आवाज़ आई थी। तो ठीक है ता हुआ, रुखसती पूरे अढ़ाई हफ्ते बाद ही होगी। वो इतना कहकर कमरे से बाहर चला गया, जबकि माही वहीं खड़ी बेबसी से उसे जाता देख रही थी। Underscore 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 underscore. वो अभी नहा कर निकला ही था कि इसके मोबाइल पर कॉल आई। वो तौलिया साइड पर रखते हुए मोबाइल की तरफ बढ़ा। कॉल करने वाला इसका दोस्त वली था। हाँ भाई, अब तो रुखसती भी कराई जा रही है और मुझे कोई खबर ही नहीं। ये तो भला हो महकमा इत्तलात का, नहीं तो तूने बताना ही नहीं था। सही कह रहा हूँ ना? तो तो कुछ बताता ही नहीं, सारी बातें तो तुम्हारे छोटे भाई से पता चलती हैं। शरी ने अभी फ़ोन उठाया ही था कि वली दूसरी तरफ शुरू हो चुका था। वो अभी भी नॉन स्टॉप बोलता जाता अगर शरी ने उसे ना रोका होता। ओ भाई सांस भी ले ले अब। और ये अरमान के बच्चे को तो छोड़ूंगा नहीं, हर किसी को बताया जा रहा है। खैर रुखसती के बारे में अर्ज़ है कि अढ़ाई हफ्ते बाद रुखसती होगी और अभी से तैयारी में लग जा, क्योंकि तूने ना लड़कियों की तरह शॉपिंग करनी होती है। शरी भी बराबर का जवाब देने वाला था, अब वो क्यों पीछे हटता। हाँ अब तो दोस्त को बातें ही सुनाई जाएंगी, रहने दे भाई, अब तो मैं भाभी को ही शिकायत लगाता हूँ। दूसरी तरफ वली बोला था। चल ठीक है, उसी को लगाएं। अभी फ़िलहाल मुझे मीटिंग में भी जाना है, आकर तुमसे राब्ता करता हूँ।
ओके खुदा हाफिज़ फौजी, अल्लाह हाफिज़। माही को आज ज़बरदस्ती शॉपिंग करने ले जा या गया था। वो शुरू से ही ऐसी चीज़ों से बचती रही थी, उसे शॉपिंग करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। वो दूसरी लड़कियों से बिल्कुल मुख्तलिफ थी, न कपड़ों की शौकीन न किसी और चीज़ की फरमाइश जो अम्मी और ताई अम्मा ला दिया ये उसी को ही खुशी से कबूल कर लेती थी। पर आज इसकी एक भी सुनी नहीं गई थी। उसे पता था कि इसने जाकर भी बोर ही होना है, इसलिए उसने फारा को भी साथ बुला लिया था। हाँ माही, ये ड्रेस देखो तो पर कितना अच्छा लग रहा है ना। फारा ने इसके साथ एक बहुत ही खूबसूरत पिंक कलर का लिबास लगाया, पर वो उन सब चीज़ों से बेनियाज बाहर देख रही थी। अपने सवाल का जवाब ना पाकर फारा ने भी उसकी तरफ देखा था। वो बड़ी महूयत सीन ये बाहर आइसक्रीम की दुकान को देख रही थी। फारा ने उसकी हरकत देखकर अपने माथे पर बेअख्तियारी में हाथ मारा था। ये लड़की कभी नहीं सुधर सकती, आइसक्रीम की दीवानी फारा बस दिल में सोच के रह गई थी। चलो माही, फारा ने उसे ज़ोर ज़ोर से हिलाने के साथ ही कहा था। वो एकदम होश में आई थी। हाँ चलो। फारा इसे उसी आइसक्रीम की दुकान पर ले आई थी जिसे थोड़ी देर पहले वो बहुत गौर से देख रही थी। और तुम मुझे यहाँ क्यों लेके आई हो? माही गुस्से से बोली थी। तो तुम कब से इस दुकान की तरफ देख रही थी? मैंने तुम्हारा भला सोचा है लड़की, और तुम हो के उल्टा मुझे ही। बोलते बोलते इसकी नज़र इन्हें दो लोगों पर पड़ी जिनको माही घूर रही थी। ओ माई गॉड, ये माही अरमान ही है ना? फारा जैसे कन्फर्म कर रही थी। हाँ बेवकूफ़ में कब से आइसक्रीम को नहीं बल्कि अरमान और इसके साथ ये जो किसी खलाई मखलूक की लड़की बैठी है उसको देख रही थी। माही ने उसे असलियत बताई। अब क्या करने का इरादा है? फारा ने माही से पूछा, जिसके जवाब में माही ने उसे कोई इशारा किया था और फारा ये इशारा बखूबी समझ भी गई थी। चलो, माही ने कहा। वो दोनों इंतहाई आराम से चलती हुई गईं और जिस टेबल पर अरमान मरियम के साथ बैठा हुआ था इसके साथ रखी कुर्सियों पर जाकर बेतकल्फी से बैठ गईं। अरमान के चेहरे का रंग उड़ गया था। वो यहाँ किसी की भी ख़ास तौर पर माही की आमद का बिल्कुल भी तसव्वुर नहीं कर रहा था, जबकि साथ बैठी हुई लड़की भी हैरान हुई थी। अरमान जल्दी से दो आइसक्रीम का ऑर्डर करो, जल्दी करो, बहुत दिल कर रहा है मेरा। माही ऐसे बोली थी जैसे वहां पर इन तीनों के अलावा कोई मौजूद ही नहीं था। वो सामने बैठी लड़की को बिल्कुल फरामोश कर गई थी। अरमान ने फ़ौरन ऑर्डर किया था क्योंकि इस वक्त तो माही से बिल्कुल भी कोई ख़तरा मोल नहीं ले सकता था। जी माही भाभी और कुछ? अरमान दांत पीसते हुए बोला था। इसका भाई और इसकी भाभी दोनों ही हमेशा इसको सताते थे और अब जो माही कर रही थी वो उसका बदला घर जाके लेने का इरादा किए बैठा था, पर शरी की पिछली वाली हरकत नहीं भूला था। दस मिनट के बाद उनकी टेबल पर दो आइसक्रीम मौजूद थीं। फारा तो अपनी खाना शुरू हो गई थी, पर माही को अभी भी शरारत सूझ रही थी। लड़की तुम कौन हो? क्या कोई मांगने वाली हो? अरमान क्या तुमने उसे किसी सिग्नल से उठाया है? माही मुस्कुराहट जब्त करते हुए बोली, जबकि इस लड़की का मुंह हैरत से खुल गया था।
भाभी, अरमान जोर देकर बोला था, देखें मस मुझे ये यहाँ लेके आए हैं और आप इस तरह की बातें मेरे बारे में मत करें। वो लड़की तो गुस्सा हो गई थी। क्या सच में? हाँ अरमान, माही जैसे कन्फर्म कर रही थी। वो अचानक से उठी और उठ के इस लड़की को गले मिली। वो लड़की अब हैरत से कभी माही को और कभी अरमान को देख रही थी। अरमान, मुझे तुम्हारी पसंद बहुत अच्छी लगी, इंशाअल्लाह यही मेरी प्यारी देवरानी बनेगी। बैठो, परेशान क्यों हो? उसने पहले अरमान को और फिर मरियम को मुखातिब किया था। अरमान हैरान खड़ा उसको देख रहा था। भाभी आपको कैसे? अभी इसके बाकी अल्फाज मुंह में थे जब माही बोल पड़ी, अरमान मुझे तुम्हारी नेचर का पता है, तुम किसी भी लड़की के साथ वक्त गुजारी बिल्कुल नहीं करोगे। अगर आज ये लड़की तुम्हारे साथ यहाँ मौजूद है तो इसका मतलब है तुम इसे सारी ज़िंदगी अपने साथ रखना चाहते हो। अरमान ने तशक्कुर भरी निगाहों से माही को देखा था। वो लड़की भी अब खुशी से माही को और अरमान को देख रही थी। Thank you for the ice cream. Mahi इतना कहकर फारा को लिए वापस मार्केट चली गई थी। शहरियर अभी अपने ऑफिस पहुंचा ही था कि इसके ऑफिस के लैंडलाइन पर फ़ोन आने लगा। इसने फ़ोन रिसीव किया। फ़ोन इसके दोस्त का था जो इसके साथ आर्मी में था। फ़ोन पर उसके दोस्त ने जो उसे खबर दी वो सुनकर शरी बहुत खुश हो गया था। Underscore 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 underscore. Phone इसके दोस्त अली का था जो इसके साथ आर्मी में था। फ़ोन पर उसने मिशन में कामयाब होने की इत्तला दी थी जिसे सुनकर शरी बहुत खुश हो गया था। शहरियर ने इस मिशन के लिए बहुत मेहनत की थी और मिशन में कामयाबी की इतला सुनकर वो बहुत खुश हो गया था। वो अपनी दिमागी और जिस्मानी सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए अब तक अपने सारे मिशन में कामयाब हुआ था। उसी वजह से इसके सारे सीनियर इससे बहुत खुश थे। यही बात इसकी शोहरत की वजह बनी थी। शहरियर अपने दोस्त अली से मज़ीद बात करता रहता। अगर इसकी नज़र उसके मोबाइल पर ना पड़ती, इसका मोबाइल साइलेंट पर था, तभी इसको उसके सीनियर की कॉल का पता नून हे चला था। इसके फ़ोन पर उसके सीनियर की कॉल आ रही थी और साथ ही मैसेज भी रिसीव हुआ था। Call me at urgent. शरी ने अली को खुदा हाफिज़ कहा और अपने सीनियर को कॉल मिलाई। अस्सलामु अलैकुम सर, शहरियर इंतहाई अदब से बोला था। वालेकुम अस्सलाम जवान, मिशन में कामयाबी पर मुबारकबाद देता हूँ और साथ ही एक नए मिशन में तुम्हें अपने साथ असिस्ट करना चाहता हूँ। बोलो क्या कहते हो? बल्कि तुम मुझे असिस्ट कर रहे हो। इसके सीनियर शरी को काफ छे भी बोलने का मौका दिए बगैर ही बोल रहे थे। जी सर, यस सर, क्या मिशन है और आपने इसके लिए अभी तक क्या प्लान किया है? शरी बोला था। दरअसल अभी भी इत्तला मिली है कि एक ग्रुप गैंग की सूरत में कल एक सीन स्कूल पर हमला करना चाहता है। वो इस स्कूल पर जहां पर गरीब तलबा पढ़ते हैं वहां पर दहशतगर्दी करने का इरादा रखते हैं। हमें हर सूरत में उनके इरादे को नाकाम बनाना है। सीनियर ने उसे आगाह किया था। यस सर, लेकिन अगर मुझे इसके बारे में मज़ीद थोड़ी सी मालूमात फराहम कर दी जाए तो बहुत बेहतर होगा। शरी मज़ीद मालूमात जानने की ख्वाहिश रखता था क्योंकि इससे वो बेहतर तौर पर कल के लिए तैयार हो सकता था। सीनियर ने उसे इसके कहने पर मज़ीद मालूमात दे दी थी।
ओके सर, मैं अभी अपना होमवर्क तैयार करता हूँ। इंशाअल्लाह कल उनके सारे इरादों को नाकाम बना देंगे और जो भी अफराद इस ग्रुप में शामिल हैं उनका नाम हो निशान तक मिट जाएगा। उसके लहजे में इसका पुख्ता इरादा जाहिर हो रहा था। मुझे तुमसे यही उम्मीद थी, शाबाश जवान। इन्होंने मज़ीद थोड़ी सी बातें करके फ़ोन बंद कर दिया था, जबकि शहरियर कल की तैयारी में मसरूफ़ हो गया था। सुबह के सात बजे थे। माह ये अपने कॉलेज के लिए तैयार हो रही थी। वो तैयार होकर नीचे डाइनिंग में पहुंची तो खिलाफ मामूल शहरियर को देखकर हैरत का शिकार हुई थी। ये बंदर आज इस टाइम यहाँ क्या कर रहा है? वो सिर्फ ये सोच ही सकती थी, क्योंकि वो सबके सामने ये कहने की जसारत नहीं कर सकती थी। अगर वो कह देती तो घर के सारे अफराद से इसकी शामत पकी थी। अस्सलामु अलैकुम, उसने आते साथ सबको सलाम किया था। सबने मुस्कुरा कर इसके सलाम का जवाब दिया था, जब कि शरी उसे अजीब निगाहों से घूर रहा था। इसने शरी को अगनूर किया और अम्मा से नाश्ता लाने को कहा। अम्मी जान नाश्ता दे दें, मुझे देर हो रही है। पाँच मिनट बाद उसके सामने मेज़ पर इसका नाश्ता रख दिया गया था। वाओ हे नाश्ता खाने में मगन थी जब इसकी नज़र शरी पर पड़ी। वो अभी भी इसको उसी अंदाज से घूर रहा था। माही ने पहले तो उसे ज़्यादा अहमियत नहीं दी और बाद में शरी को मुसलसल उसे घूरता हुआ देखकर वो भी चुड़ गई थे थी। उसने उसे मेज़ के नीचे से ज़ोर से टांग मारी। शरी पर इसका कोई असर नहीं हुआ था, वो फिर भी उसे वैसे ही घूर रहा था। माही ने उसे इशारे से पूछा था, क्या हवा है, क्यों ऐसे देखे जा रहे हो? शरी ने इसके इशारे का भी कोई जवाब नहीं दिया था। अब वो उसे क्या बताता कि आज वो कुछ ज़्यादा ही प्यारी लग रही थी या शायद शरी की नज़रों को भा गई थी, इसलिए इसको ऐसा महसूस हो रहा था। माही ने गुस्से में आकर उसे एक और टांग मारी थी, मगर बदकिस्मती से ये टांग अरहान को लग गई थी। ओ मर गया, क्या बात है माही भाभी, मैंने आपको क्या कहा है? अरहान रोनी सूरत बनाए कह रहा था, क्योंकि इस बार माही ने टांग जिया दह जोर से मारी थी, पर वो शरी की बजाय अरहान को लग गई थी। माही का नवाला इसके गले में ही फंस गया था। सूरी अरहान वो मैं वैसे ही पाँव हिला रही थी तो गलती से तुम्हें लग गया। अटस होके वो मुंह बनाए कह रहा था, जबकि शहरियर मुस्कुरा दिया, पर माही ने उसकी मुस्कुराहट नहीं देखी थी। अब्बू जान मुझे कॉलेज छोड़ा आए, मुझे देर हो रही है। माही अपने अब्बू जान से मुखातिब थी। बेटा मैं और भाई जान तो अभी जल्दी ऑफिस के लिए निकल रहे हैं, शरी तुम्हें छोड़ाएगा। माही का नवाला लिए इसका हाथ मुंह में जाता रुका था। उसने शरी की तरफ निगाहें घुमा के देखा था, वो भी अब उसे ही घूर रहा था। पंद्रह मिनट बाद वो दोनों गाड़ी में बैठे हुए थे। शरी ड्राइव कर रहा था और माही उसे मुसलसल तेज चलाने को कह रही थी। माही चुप करो, मुझे तुमसे भी ज़्यादा जल्दी है, शहरयार तंगा कर बोला था। ओके माही नाराज़ होकर बैठ गई थी, क्योंकि इसे किसी का भी इस पर जोर से बोलना पसंद नहीं था। शहरियर ने उसे बाद में मनाने का सोचकर कॉलेज ड्रॉप किया और अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ा।
उस वक्त इर्द गिर्द का इलाका बिल्कुल सुनसान था, बस कुछ फासले पर एक स्कूल से पीटी की आवाज़ें आ रही थीं क्योंकि घड़ी आठ बजा रही थी और ये वक्त तमाम स्कूलों की असेंबली का होता है। उसी वक्त कुछ लोग दबे कदमों से इस स्कूल की जानिब बढ़ रहे थे। वो अपने कदम इंतहाई खामोशी से उठा रहे थे, गोया वो किस ये को भी अपनी आमद से आगाह नहीं करना चाहते थे। वो स्कूल के इंतहाई करीब पहुंच चुके थे। स्कूल से आती पीटी की आवाज़ें बहुत तेज़ हो गई थीं। इस वक्त स्कूल में असेंबली हो रही थी। तभी उनमें से एक शख्स इंतहा ये खामोशी से स्कूल की पिछली दीवार से स्कूल के अंदर फलांग गया था। एक के बाद एक करके उनके सारे साथी उसी तरह स्कूल के अंदर पहुंच गए थे। फिर उनके बॉस ने इन्हें अपनी पोजीशन लेने का कहा। Underscore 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 underscore. इस ग्रुप के बास ने उनमें से दो को इशारा किया। वो दोनों स्कूल के हाल के बाहर से यूं गुजरे के अंदर मौजूद हाल में किसी एक भी शख्स को इनकी आमद का पता न चला था। वो दोनों हाल के पीछे से स्कूल के मेन गेट पर पहुंचे जहां चार हटे कटे चौकीदार अपनी ड्यूटी पर थे। इन्होंने निहायत खामोशी से उन चारों को मौत की नींद सुला दिया था। इन्होंने अपना काम करने के बाद अपने बास को डन का सिग्नल दिया था। वो दोनों अब वापस अपने ग्रुप के पास पहुंचे के थे। अपने बास का इशारा पाने के बाद इन्होंने हाल की जानिब चलना शुरू कर दिया था। बड़े से कमरे में सब हजरात कुछ देर बाद किए जाने वाले ऑपरेशन के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे। ऐसे में अचानक दरवाज़ा खुल अलिफ और एक शख्स अंदर दाखिल हुआ था। उस शख्स को देखकर बाकी सारे जवान भी एहतराम में खड़े हो गए थे। अब कमरे में बिल्कुल खामोशी छा गई थी। सलाम सर, सब एक आवाज़ होकर बोले थे। वालेकुम सलाम, इन्होंने अपने मखसूस अंदाज में जवाब दिया था। आप सब तैयार हैं? वो बुलंद आवाज़ में पूछ रहे थे। यस सर, पूरे कमरे में यस सर की आवाज़ गूंजी थी। सर आज इंशाअल्लाह इस ग्रुप के तमाम बंदों का नाम वाव निशान मिट जाएगा। ये बुज़दिल लोग हमसे मुकाबला करने की बजाय हमारे मुल्क के नन्हे मुन्ने बच्चों पर अपना जुल्म करते हैं। आज इन्हें सबक सिखा देना चाहिए। खामोश कमरे में शहरियर सिकंदर की जोश वाव जज्बे से भरी हुई आवाज़ गूंजी थी। सभी ने मुड़कर इस नौजवान को देखा था जो यहाँ मौजूद तमाम अफराद में से जूनियर था। शाबाश, मुझे तुम्हारा जोश पसंद आया। उस शख्स ने मुस्कुरा कर उसे देखा था। ये शख्स थे कर्नल जहांगीर शाह, जो अपने बड़े बड़े कारनामों की वजह से बहुत मशहूर थे। अपने कारनामों के अलावा वो अपनी बेहद सख्त मिजाजी की वजह से भी मशहूर थे। शरी का इन्हें मुखातिब करना सबके लिए ही हैरत का बायस था, इसलिए सब उसे मुतर्रिफ निगाहों से तक रहे थे, इसकी हिम्मत की दाद दे रहे थे। शीन यरी शुरू से ही ऐसा था, अपनी दिल की बात कहने से न डरता था, पर ना जाने माही से अब तक इजहार मोहब्बत क्यों नहीं कर पाया था। शरी ने एक दफ़ा सबको संजीदा निगाहों से देखा था और वापस अपनी निशस्त पर बैठ गई। अलिफ था। कर्नल साहब ने बोलना शुरू किया और सबकी तवज्जो अपनी तरफ की। आज आप सभी एक निहायत अहम मिशन के लिए मुंतखब किए गए हैं।
जिस स्कूल में आज वो दहशतगर्द ग्रुप हमला करने का इरादा रखता है, इसमें तमाम गरीब तलबा पढ़ रहे हैं। ज़्यादातर तलबा वो हैं जो अपने माँ बाप का इकलौता सहारा हैं और स्कूल के बाद अपनी और अपने घर वालों की रोज़ी रोटी का भी बंदोबस्त करना इनकी ज़िम्मेदारी होती है। आज आपको मुल्क के मुस्तकबिल को बचाने के लिए अगर अपना हाल कुर्बान करना पड़े तो आप कर गुजरेंगी। हमें अपने बुज़ुर्गों के इस अजीम वर्से को बचाना है। क्या आप सब इसके लिए जी जान से लड़ जाएंगी? यस सर, फिर से सब एक आवाज़ होकर बोले थे। Are you all ready? Colonel की आवाज़ कमरे से बाहर तक गूंजी थी। यस सर। मोरिल्स। उस वक्त सब यूनिफॉर्म पहने तैयार खड़े थे। सबके चेहरों खुसूसन गालों और माथों पर काली सियाहियों के निशान थे। तभी कर्नल ने इंची आवाज़ में नारा लगाया था। हाई सर, सब यक जबान हुए। Up to the sky sir. फिर से कमरे में उन सब जवानों की जोश से भरी हुई आवाज़ गूंजी थी। सब ने अपने अपने जोश का मुजाहिरा किया था। उसके साथ ही कर्नल जहांगीर शाह ने इनके इस मिशन का ये लिए इन्हें थम्स अप करके बेस्ट ऑफ लक कहा और पाकिस्तान आर्मी का ये वफ्द अपने मंजिल की तरफ बढ़ गया था। इन्होंने अपनी जीप स्कूल से कुछ कदम के फासले पर ही रोक दी थी। अब एक एक करके वो सब अपने मखसूस फौजी अंदाज में स्कूल के करीब पहुंच चुके थे। इनमें से दो मेन गेट पर पहुंचे थे, पर वहां पर अंदर की जानिब से दरवाज़ा बंद पाया और इन्हें एहसास हो गया था कि वो लोग अंदर ही मौजूद हैं। किसी भी वक्त फायरिंग और बम धमाकों की आवाज़ें आने वाली थीं। अब इनका एक एक मिनट कीमती था। सैनीर ने उनमें से कुछ को स्कूल के बाहर पोजीशंस लेने को कहा ताकि अगर उनमें से कुछ दहशतगर्द इनके हाथों बच निकली तो वो बाहर मौजूद फौजियों के हाथों अपने अंजाम को पहुंच जाएं। एक एक करके वो लोग किसी को भी अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाए बगैर स्कूल के अंदर कूद गए थे। जब सब अंदर पहुंच गए तो इनके सैनीर ने इन्हें अपनी अपनी पोजीशंस लेने को के अलिफ। वो सब अब मारने या मारे जाने के लिए तैयार खड़े थे। दहशतगर्दों का ग्रुप खरगोश की सी चाल चलता हुआ स्कूल के हाल में दाखिल हो चुका था। इन्होंने वहां अंदर दाखिल होते साथ ही स्कूल के प्रिंसिपल और कुछ असातिज़ा की कनपटी पर गोली रखकर खौफ वाव हरास पैदा कर दिया था। सब बच्चे सहमे हुए खड़े थे। अपने दिलों में अल्लाह से अपनी जानों की दुआएं मांगते हुए वो सब अल्लाह से मदद की दुआ मांग रहे थे। हाल में वक्फे वक्फे से बच्चों के रोने की आवाज़ें आ रही थीं। तभी अचानक हाल में एक ज़ोरदार आवाज़ गूंजी थी, चुप, अब मुझे यहाँ किसी के बोलने की आवाज़ ना आए। जो भी अब अपना मुंह खोलेगा वो खुद अपने हाथों अपनी जान गंवाएगा। इस ग्रुप का बास बोला था। साथ ही उसने किसी को फ़ोन मिलाया था। हाँ, क्या कहता है जनरल, आज़ाद कर रहा है या नहीं भाई को, या उनमें से कुछ की लाशों की तस्वीर भेजूं उसे? वो एक हाथ से सिगरेट पीता हुआ बोला था। दूसरी जानिब सीन ये कुछ कहा गया था जिसके जवाब में वो बोला था, इसकी ये हिम्मत, वो खुद अपनी हरकतों की वजह से उन बच्चों की जान के जिम्मेदार होंगी। इस गाली को बोल के अपून के भाई को जेल की सलाखों से आज़ाद कर दे, वरना वो नता जीम का खुद जिम्मेदार होगा। साथ ही फ़ोन बंद कर दिया था। एबेलाम वाओ, इस चिड़िया को तो इधर ला। साथ ही उसने अपने एक बंदे को एक छोटी सी बच्ची की तरफ इशारा करके इसके पास लाने को कहा था। वो बच्ची बेशक बहुत खूबसूरत था। ये डर और खौफ की वजह से वो अपनी टीचर के बिल्कुल साथ चढ़ गई थी। टीचर ने भी इसकी ढाल बनने की कोशिश की थी, मगर वो कब तक उन बदतहजीब और इंसानियत के दुश्मनों से इस नन्ही जान को बचा सकती थी। आजा लड़की, तुम्हारे जनरल हमें बहुत हल्का ले रहे हैं। ऐसा है तो ऐसा ही सही, इसको दिखाते हैं हमें हल्का लेने का अंजाम। बहुत प्यार करते हो न तुम लोग अपने पाकिस्तान और पाकिस्तान की अफवाज से, अब तुम सबका प्यार एक पल में ख़त्म हो जाएगा जब तुम्हारे जनरल की वजह से तुम सबकी जान जाएगी। तुम्हारी आर्मी की वजह से मेरा बाप मारा गया, मेरा भाई जेल में बंद है। बस डरगिज ही तो समगल करते थे, उनको क्या तकलीफ थी, दो चार करोड़ लेकर छोड़ देते अलिफ नून को, पर नहीं अपने मुल्क से वफादारी करने का भूत जो सवार रहता है। अब बघा तो इसका अंजाम। इसका आखिरी लफ्ज़ इसके मुंह में था जब हाल की खिड़कियां ज़ोरदार आवाज़ से टूटी थीं। Underscore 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 underscore. खिड़कियां टूटने की ज़ोरदार आवाज़ के साथ ही हर जानिब से कमांडोज स्कूल के हाल के अंदर दाखिल हुए। साथ ही हर तरफ से धड़धड़ की आवाज़ें आने लगीं। स्कूल के तमाम बच्चे खौफ और दहशत से सहमे खड़े थे। वो ये खौफनाक मंजर अपने धुंधलाई हुई आंखों से देख रहे थे। तभी सब बच्चों को कुर्सियों के नीचे छुप जाने का कहा गया। बच्चों ने फौरा ताईद की थी। तकरीबन बीस मिनट ऐसे ही गोलियां चलते रहने की आवाज़ें आने लगीं। बीस मिनट बाद स्कूल के हाल में बिल्कुल खामोशी छे अलिफ गई थी। हर तरफ बिल्कुल सन्नाटा था, किसी की भी आवाज़ नहीं आ रही थी। बस एक नारा गूंजा था, अल्लाह अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद। अब हर तरफ दहशतगर्दों की लाशें दिखाई दे रही थीं। शहरियर सिकंदर अपनी और अपने साथियों का ये फतह पर अल्लाह के हुजूर सजदा रेज हो गया था। अलिफ अचानक उसे अपने पास कदमों की आहट सुनाई दी थी। उसने फौरन सर उठाकर देखा तो उन दहशत गर्दों के ग्रुप का बास लड़खड़ाते हुए बाहर निकलने की कोशिश में था। शहरियर फौरन उठा और अपनी गन से इसके सर पे टारगेट करके फायर कर दी। यूं वो तमाम दहशत गर्द अपने अंजाम को पहुंच चुके थे। अब सभी साथी एक दूसरे से खुशी से गले मिल रहे थे। वो अपने मकसद में कामयाब हो चुके थे। तभी ए काफ नन्ही बच्ची शरी के पास आई थी। ये वही बच्ची थी जिसे दहशत गर्दों का बोस अपने जुल्म का निशाना बनाना चाहता था। वो बच्ची शहरियर के पास आई और उसे झुकने का इशारा किया। शहरियर मुस्कुरा कर नीचे हुआ था। वो बच्ची शहरियर के कान के पास आकर बहुत धीरे से बोली थी, क्या आप फरिश्ते हैं? नहीं नहीं बेटा, ऐसा क्यों कह रही हैं? वो मैंने बूढ़े अंकल के आने के बाद अल्लाह ताला से दुआ की थी कि वो मैं हमारी मदद के लिए अपने फरिश्तों को भेज दें। इन्होंने आप लोगों को भेज दिया। वो बच्ची अपनी तमाम तर मासूमियत लिए बोली थी, गुड़िया हम लोग फरिश्ते नहीं हैं, हमें अल्लाह ताला ने आपका और खुसूसन हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान का मुहाफ़िज़ बनाया है। शहरियर ने उसे प्यार से समझाया था। Do you mean Pakistan army? वो बच्ची अब अपनी आंखों में खुशी की चमक लिए से पूछ रही थी। यस पाकिस्तान आर्मी। शरी ने इस बच्ची को अपनी गोद में उठा लिया और अपने बाकी साथियों की तरफ चल दिया। इन्होंने बाद में सब बच्चों को उनके घर वापस भेज दिया था और प्रिंसिपल और असातिज़ा को स्कूल की सिक्योरिटी का इंतज़ाम मज़ीद सख्त करने की ताकीद की थी। इसके बाद सब वापस अपनी जीप में बैठ चुके थे। आखिर इन्होंने जाकर अपने सीनियर सर को इसकी रिपोर्ट भी तो देनी थी और कामयाबी की इत्तला देनी थी। जीप में तराना लगा हुआ था। तराने की आवाज़ कम आ रही थी और सिपाहियों के जोश व खुरूश से गाए हुए मिली नगमे की आवाज़ ज़्यादा थी। न जनको खौफ आता हो वो दिल मुश्किल से मिलते हैं, जहाँ गिरता है खून इनका वहाँ पर फूल खिलते हैं। न जिनको इश्क हो मिट्टी से हो तो गैर होते हैं, हो दुश्मन जो भी धरती का वो तो बैर होते हैं। है माँ की दुआओं का असर जो आरज़ू में है, रगों में है, जिनों में है, वतन का इश्क खून में है। जो बेटे हैं वतन तेरे, वतन इनके लहू में है। चले तो रास्ते उनके यूं पीछे पीछे चलते हैं, दुआ बिन के जो साया हो ये उनके नीचे चलते हैं। मोहब्बत है वतन से यूं इन्हें कुछ फिक्र नहीं जान की, यही तो गाजी होते हैं मरी तो गोद में माँ की। माँ की दुआओं का असर जो आरज़ू में है, रगों में है, जिनों में है, वतन का इश्क खून में है। जो बेटे हैं वतन तेरे, वतन उनके लहू में है। उनकी आवाज़ों से ही उनका वतन के लिए आशिक जाहिर हो रहा था। उनकी आवाज़ सुनकर इर्द गिर्द के लोग भी उनसे मुतासिर हो रहे थे और इन्हें सलीवट करते जा रहे थे। पाकिस्तान आर्मी की यूनिफॉर्म मीम पहने हुए ये सब नौजवान अपनी जान वतन के लिए कुर्बान कर चुके थे और ये बात आज उनकी दीदा दलीरी से ही जाहिर हो रही थी। कर्नल जहांगीर शाह अपने मुजाहिदों का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। उनसे इंतज़ार नहीं है वाह रहा था कि वो कब अपने मुल्क के बहादुर बेटों को सलीवट कर सकें। उमूमान छोटे बड़ों को सलीवट किया करते हैं, लेकिन आज जिस बहादुरी से इन्होंने दहशत गर्दों के ग्रुप को उनके अंजाम तक पहुंचाया था, कर्नल जहांगीर शाह उन सबसे बहुत मुतासिर हुए थे, खुसूसन शहरियर सिकंदर अली ख़ान से, क्योंकि शहरियर ख़ान ने इस ग्रुप के बोस को जिस बहादुरी से इसके अंजाम तक पहुंचाया था वो सबके लिए ही बहुत मुतासिर कुन था। मीटिंग रूम का दरवाज़ा खुला था और सब मुजाहिद सलाम करते हुए निहायत अदब से आकर अपनी अपनी नशिस्तों पर बैठ चुके थे। कर्नल ने सबको मुबारकबाद दी और फिर शहरी को मुखातिब किया। शहरियर सिकंदर, मेरी इत्तलात के मुताबिक दहशत गर्दों के सरबराह को इस के अंजाम तक आपने पहुंचाया है, क्या ये सच है? जी, इसकी मौत मेरे ही हाथों लिखी थी। शाबाश जवान, तुमने मुझे अपनी दीदा दलीरी और बहादुरी से बहुत मुतासिर किया है। कर्नल जहांगीर ने इसकी कमर को थपका था। वो आज अपने मकसद में कामयाब हो गया था। शुक्रिया सर, शहरियर ने अदब से सर को खम दिया था। वो घर आया तो उसने सब घर वालों को मिशन में कामयाबी की इतला दी थी, जिसे सुनकर सभी बहुत खुश हुए थे। इसने घर में दाखिल होते साथ एक नज़र सबको देखा जो उसके लिए मुंतज़िर थे।
और इससे मिशन में कामयाबी की इत्तला सुनने को बेचैन थे। उसने जाकर तस्बीह करती हुई बी जान की गोद में सर रखा और थकन के बायस धीरे लहजे में बोला, अल्लाह के फजल वाव करम से मैं आज अपने मिशन में सुरखरू हवा हूँ। मेरे लिए आप सब हमेशा दुआगो रहे है। अल्लाह तुम्हें हमेशा कामयाब करे, फरजाना बेगम बोली थी। सब ने आमीन कहा था। जी अम्मी जान, अब मैं आराम करना चाहता हूँ। सबसे मिलकर वो ऊपर वाली मंजिल में अपने कमरे की जानिब बढ़ रहा था जब इसकी नज़र माही के कमरे के बंद दरवाजे पर पड़ी। ये लड़की मुझे मुबारकबाद देने नीचे तक नहीं आई, उसने दिल में सोचा और साथ ही माही के कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से आवाज़ आई थी, आ जाएं। शरी अंदर चला गया था। अंदर का मंजर देखकर उसने बेइख्तियार अपने सर पर हाथ मारा था। ये लड़की कभी नहीं सुधर सकती, एक और ख्याल इसके दिमाग में आया था। माही अपने रूम की एलईडी में बारबी की मूवीज़ लगाकर आराम से देख रही थी। एक हाथ में पॉपकॉर्न थे और साथ ही दूसरे हाथ में जूस का डब्बा था। माही ने भी स्क्रीन से नज़र उठाकर एक दफ़ा आने वाले को देखा था। शरी को देखकर इसका जूस इसके गले में अटक गया था। वो सुबह से नाराज़ थी और शरी का इसको मनाने के लिए इंतज़ार कर रही थी, पर ना शरी आया और ना ही इसका कोई मैसेज, इसलिए इसके नाराज़गी और भी शदीद हो गई थी। वो फौरा उठी थी और उठकर अपने कमरे का दरवाज़ा खोला था। आप बाहर तशरीफ़ ले जा सकते हैं मिस्टर शहरियर सिकंदर, माही बेअतनाई से बोली थी। पर मैं तो अब अंदर आ चुका हूँ लिफ वर फिलहाल मेरा बाहर जाने का कोई इरादा नहीं है माही शहरियर अली। शहरियर भी उसी के अंदाज से बोला था और साथ ही जाके माही के बेड पर बैठकर मूवी देखने लगा। औकम उन माही यार गिरो, अब तुम अभी भी बच वाली मूवीज़ देखती हो, शीरी ने उसे चुरा था। तुम्हें कोई मसला है? और शरी मेरे बेड से नीचे उतरो और चले जाओ यहाँ से, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, वो गुस्से से बोली थी। अभी शरी इसकी बात का जवाब डाल यने ही वाला था कि महकमा इत्तलात की कमरे में एंट्री हुई थी और वो माही के कमरे में शहरियर को देखकर एकदम हैरान हुआ था। ओ वाह, रुखसती के बाद दुल्हन अपने दौल्हा की कमरे में जाती है, ये तो सुना था, पर रुखसती से पहले ही दौल्हा अपनी दुल्हन के कमरे में मौजूद होगा वो तो पहली बार देख रहा हूँ। लिखी है अभी मैं पहले अम्मी जान और चची जान को बता कर आता हूँ। अरमान ये कहते हुए जाने लगा था जब शरी ने जल्दी से इसके दोनों बाजू पकड़ लिए थे और माही ने कमरे का दरवाजे को लॉक लगाया था। अब शरी ने अरमान के कान पकड़े हुए थे। हाँ बोल, किया बताने जा रहा था? क्या आप बकवास कर रहा था अभी? कुछ नहीं भाई जान, मजाक भी नहीं सुन जते। अच्छा मैं ना वो ना मुझे एक काम याद आ गया है, मैं चलता हूँ, मेरे कान छोड़ दें। अरमान ने अपने चेहरे पर मासूमियत लाने की भरपूर कोशिश की थी, पर मुकाबिल भी शरी था जो किसी के भी चेहरे के पीछे छुपे हुआ ये तासुरात भी आसानी से पढ़ लिया करता था। तुम दोनों भाइयों की लड़ाई हो गई हो तो आप दोनों चले जाओ यहाँ से, मेरा सर ना खाओ, माही की गुस्से से भरी आवाज़ आई थी। वो कब से उन दोनों की यहाँ से जाने की मुंतज़िर थी, पर वो दोनों जाने का नाम ही नहीं ले रहे थे, बल्कि पाकिस्तान इंडिया की जंग शुरू कर दी थी। वो दोनों एकदम मुड़े थे।
अच्छा चल बता क्या कहने आया था। शरी ने अरमान से पूछा था। वो भाई जान दरअसल में अभी अभी घर वालों की बातें सुन के आया हूँ। सब लोगों ने आप लोगों की रुखसती का फैसला कर दी है, लेकिन एक बहुत ही हैरान किन बात सामने आई है। अरमान की तेज़ी से चलती हुई ज़बान एकदम पीछे देखकर रुकी थी, जहां माही अभी तक मुसलसल उन दोनों को घूर रही थी। कौन सी हैरान किन बात, जल्दी बोल, शरी बोला था। वो भाई जानिए कि बीजान ने फैसला किया है कि आप लोगों का बारात का फंक्शन नहीं होगा, मतलब ना माही भाभी की कोई बारात लेकर आएगा, मेरा मतलब आप बारात लेकर आएंगे और ना ही हम लोग बाराती होंगे। अरमान ने इन्हें अभी ताज़ा हुई बात बताई थी। ये तुम क्या कह रहे हो? अब माही भी उनकी तरफ मुतवज्जह हुई थी। दरअसल उनका मतलब ये है कि आप दोनों का निकाह तो पहले ही हो चुका है, तो बारात का मकसद तो ख़त्म हो चुका है, इसलिए हम सब बच्चे अपने तौर पर मेहंदी का फंक्शन करेंगे, वो तो खैर हम लोग करेंगे ही, और वलीमे का इंतज़ाम ज़्यादा भरपूर किया जाएगा। अरमान ने गोया उन दोनों के सर पर बम फोड़ा था। और बस एक बात बता, मेरी दुल्हन तो नहीं बदल दी इन लोगों ने? शहरियर ने बज़ाहिर संजीदा लहजे में कहा था, मगर इसकी आंखों से इसकी शरारत जाहिर हो रही थी, जिसे दाल एक कर माही ने इसके सर पर जोर से तकिया फेंका था। ओके मैं अब चलता हूँ, मुझे कार्ड्स का ऑर्डर भी दे के आना है। अरमान उन दोनों की गसीली निगाहों को देखकर बाहर चला गया था। शहरियर अब तुम भी यहाँ से जाओ। वो जीम बे बहुत गुस्से में हुआ करती थी तो उसे इसके असल नाम से मुखातिब किया करती। अब भी इसके शहरियर कहने का मकसद ये था कि वो उसे संजीदगी से कमरे से बाहर जाने को कह रही थी। शहरियर उठकर उसके करीब आया था और इसके कान पकड़कर बहुत नरमी से बोला था, सूरी आइंदा ऐसा नहीं करूंगा, दरअसल मुझे बहुत जल्दी में एक मिशन में जाना था और मैं पहले ही लेट हो चुका था, इसलिए तुमसे ऐसे बोल गया। सूरी शरी मेरे नहीं अपने कान पकड़ो, माही चुड़कर बोली थी। अच्छा ना सूरी, शरी धीरे से बोला था। अटस होके वो भी मुस्कुरा दी थी क्योंकि उसे ज़्यादा देर नाराज़ होना कहाँ आता था। Underscore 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 underscore. B जान के कमरे का दरवाज़ा जोर से खिला था। वहां पर मौजूद सब लोगों ने मुड़कर हैरानगी से अंदर आने वाले को देखा था। शहरियर और माही के अलावा ऐसे काम की उम्मीद और किससे की जा सकती थी। बी जान वो दोनों एक साथ चीखे थे। क्या हवा बेटा, खैरियत तो है तुम दोनों लिफ सीन वक्त यहाँ और इतने गुस्से में क्यों हो? बी जान परेशानी से बोली थी। बी जान ये हम लोग क्या सुन रहे हैं? क्या आप लोगों ने ऐसा कोई फैसला किया है जैसे महकमा इत्तलात, मेरा मतलब है अरमान ने हमें अभी खबर दी। माँ ही तेज़ी से बोलती जा रही थी जब शरी ने उसकी बात को काटा था। हमारी इत्तलात के मुताबिक आप लोगों ने बारात का फंक्शन न करने का फैसला किया है, क्या ऐसा ही है बीजान? हाँ हाँ बेटा ऐसा ही है, पर तुम दोनों को इस फैसले से क्या मसला है? सिकंदर साहब की बरहम आवाज़ आई थी। पर अब्बू जान ये क्या बात हुई? सब लोगों की बारात होती है, मुझे भी दूल्हा बनने का इतना शौक है कि मैं बारात लेके नहीं जाऊंगा। अम्मी जान ने बचपन से मेरे मुतालिक कितने ख्वाब देखे होंगे ना कि वो भी दूल्हे की माँ बनेगी, लेकिन आप लोग तो हम सबके ख्वाब चिकना चूर कर रहे हैं।
शहरियर ने अपनी तरफ से उनको इमोशनल करने की भरपूर कोशिश की थी। अम्मी जान, आपको भी तो शौक होगा ना कि आपकी बेटी की बारात आए, आप उनको वेलकम करें, बारातियों का अच्छा इस्तकबाल करें। माही भी शरी को देखकर सबको मनाने की कोशिश शुरू कर रही थी। अम्मी जान, हमें भी तो दूल्हे के भाई कहल अने का इतना शौक है। पीछे से अरमान और अरहान ने भी बैकग्राउंड म्यूजिक दिया था। तुम सब आज एक ही टीम में हो, इसका मतलब है ज़रूर कोई गड़बड़ है, सादिया बेगम ने कहा था। मुझे भी अभी तक यही समझ आ रहा है सादिया कि ये सब जब एक टीम में होना तो ये अपनी बात मनवा कर रही रहते हैं। बी जान, अब आप ही हाँ का सिग्नल दे दें। हमदान साहब ने भी इस सारी गुफ्तगू में हिस्सा लिया था। वो अब समझ चुके थे कि ये सारे एक टीम बनाकर अपनी बात मनवा कर ही जाएंगे। ठीक है बच्चों, अब मेरे कान खाना बंद करो, बारात का फंक्शन होगा, ज़रूर होगा। बी जान ने भी अपने ज़िद्दी बच्चों के आगे हार मान ली थी। यस की ज़ोरदार आवाज़ आई थी। ये सुनकर सब बच्चे बाहर को भाग गए थे, क्योंकि वो अपने मिशन में कामयाब हो चुके थे। शॉपिंग करते, इंतजामात संभालते और दीगर तरह की तैयारियों में दिन कैसे गुजरे पता ही नहीं चला था। और आज माही और शरी की मेहंदी का दिन था। हर कोई बहुत खुश था। घर में एकदम से गहमा गहमी शुरू हो गई थी। हर तरफ मेहमानों की आमद का सिलसिला जारी था। कोई अपने कपड़े इस्त्री कर रहा था तो कोई अभी बाजार के चक्कर लगा रहा था। हर कोई शादी में बल्कि मेहंदी के फंक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा खूबसूरत लगना चाहता था, क्योंकि मेहंदी का फंक्शन सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है और माही और शहरियर की शादी का तो सभी को बहुत शौक था। सब ने मेहंदी के फंक्शन के हवाले से बहुत सी तैयारियां की हुई थीं। शहरियर बहुत गहरी नींद सोया हुआ था। रात को मार्केट से आते हुए काफ़ी देर हो गई थी, इसलिए वो काफ़ी देर तक सोया रहा था। वो अभी भी मज़े से सो रहा था जब एक कॉल आने से इस की नींद टूट गई। इसकी शक्ल में खुद ब खुद बेजारी उतर आई थी, क्योंकि उसे अपनी नींद में खलल बिल्कुल भी पसंद नहीं था। एक ख्याल आने के तहत उसने फ़ौरन मोबाइल उठाया। कॉल कर्नल जहांगीर शाह की थी। वो एकदम पूरा का पूरा उठ खड़ा हुआ था, क्योंकि वो उनकी कॉल आने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, क्योंकि कर्नल साहब जब भी किसी को फ़ोन करते थे तो अपने ऑफिस के नंबर से करते थे, अपने पर्सनल फ़ोन से किसी को भी फ़ोन नहीं किया करते थे। शहरियर को मोबाइल में से एक एप्लीकेशन की वजह से उनका नाम पता चल गया था। कॉल को आए हुए अब दो मिनट हो चुके थे। वो उठा और फ्रेश होकर आया। अब वो सुकून से बैठकर नंबर मिला रहा था। कुछ ही सेकंड में कॉल उठा ली गई थी और कॉल उठाने आने वाले शख्स कर्नल जहांगीर शाह ही थे। अस्सलामुअलैकुम सर, शहरियर ने मुअद्दब लहजे में सलाम किया था। वालेकुम सलाम, शहरियर सिकंदर बात कर रहा है, कर्नल साहब ने जैसे कन्फर्म किया था। जी मैं शहरियर सिकंदर। खैरियत सर, आपने मुझे कैसे फ़ोन किया? शहरियर फ़ौरन मदाए पे आया था। तुम्हारा नंबर मिला कर, खैर मुझे तुमसे एक इंतहाई ज़रूरी बात करनी है, अगर हो सके तो तुम मेरे घर आज आओ, बल्कि हो सके नहीं तुम अभी उसी वक्त मेरे घर पहुंचो। कर्नल की आवाज़ आई थी। Yes sir, but I don't know your home address. Sherry ने इन्हें बताया था। No problem son, I send you my home address, but reach here soon, I need you gentleman, your country needs you. Colonel के अल्फाज सुनकर उसने जल्दी आने का कहकर फ़ोन बंद कर दिया था। उसने एक नज़र खिड़की से बाहर आते जाते मेहमानों पर डाली और रेडी होने चला गया। Underscore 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 underscore. शाम के सात बज रहे थे। शरी अभी तक घर वापस नहीं आया था। माही कब की तैयार होकर बैठी हुई थी। वो कब से इंतज़ार कर रही थी कि नीचे जाए और लॉन में सजे स्टेज पर जाकर बैठ जाए, पर शहरियर साहबान ये का नाम ही नहीं ले रहे थे। वो वहां बैठी बैठी थक चुकी थी। फारा क्या बदतमीजी है, कब नीचे जाना है, मैं कब से बैठे बैठे थक चुकी हूँ। शरी अभी तक आया कि नहीं? माही की बेजार आवाज़ आई थी। ओ माही, तमीज़ से बात करो, तुम दुल्हन हो और बाहर स्टेज पर किसी के सामने भी इस तरह से बात मत करना, ठीक है? और शरी भाई भी आते ही होंगे, इंतज़ार कर लो थोड़ा और। फारा इसे समझा रही थी और अच्छी दोस्त की तरह नसीहत कर रही थी, पर माही भी कब से शरी का इंतज़ार कर रही थी, वो आने का नाम ही नहीं ले रहा था। क्या यार, इतना इंतज़ार कौन करता है, और इसे भी आज बाहर जाना था। अगर आज मेरी मेहंदी ना होती ना तो फिर मैं इस उल्लू को बताती, माही गुस्से से बोली थी। साथ ही बाहर से दरवाज़ा खुला था और इसके कमरे में कोई शख्स आया था। क्या बताती तुम, और मुझे उल्लू किस खुशी में कह रही हो, बताओ। अंदर आने वाला शख्स शरी था। शरी को दी खकर फारा और माही दोनों हैरान हुई थीं। फारा फौरन उठकर माही के आगे आ गई थी और अपने दोपटे से माही को बिल्कुल छुपा दिया था। शहरियर भाई क्या बदतमीजी है, आप भूल रहे हैं कि आप दुल्हे हैं और आप मेहंदी के फंक्शन के शुरू होने से पहले अपनी दुल्हन को नहीं देख सकते। अब जाएं यहाँ से। फारा ने शरी को कमरे से बाहर भेजने की अपनी सी कोशिश की थी, पर मुकाबिल भी शरी था जो अगर एक बात करने का इरादा कर लाम यता तो फिर अपनी भी ना सुनता था। वो भला किसी की बातों में कैसे आ जाता। नाना मेरी बहन, आज तो मैं अपनी दुल्हन को देखकर ही जाऊंगा, नहीं तो फिर मैं भी यहीं बैठा हूं, तैयार करा लो कोई और दुल्हा। शरी ये काफ हते हुए माही के कमरे की ज़मीन पर ही बैठ गया था और इसके बैठने का स्टाइल इतना फन्नी था कि माही की हंसी छूट गई थी। वो लगातार हंसती जा रही थी जब फारा मुड़कर उसे देखने लगी थी। वो देख कम रही थी, ओ रेगू ज़्यादा रही थी और उसी के साथ शरी को बलाखर माही को देखने का मौका मिल गया था। वो तो सादगी में भी क़यामत ढाती थी और आज सजे संरे रूप में इसे देखकर शरी को लग रहा था जैसे इसने अपनी सार ये ज़िंदगी में इससे ज़्यादा हसीन मंजर आज तक नहीं देखा।
वो बड़ी महूयत से माही को तके जा रहा था जब माही की आवाज़ इसे होश में लाई थी। ओए रोमियो, देख लिया मुझे, अब जाओ रेडी हो जाओ, पहले ही बड़ी देर हो गई है, जा रहा हूँ मेरी हीर, शरी बड़ी अदा से बोला था। उफ, शरी हीर के साथ रांझा होता है और रोमियो के साथ जूलियट, तुम भी ना, खैर जाओ अब। माही ने अपने सर पर हाथ मारा था। इससे क्या फ़र्क पड़ता है, मेरी तो हीर और जूलियट दोनों ही तुम हो। शरी शोख हुआ था और इसकी सारी शोखी फारा ने इसका बाजू खींच कर निकाली थी। शरी भाई, हो गया आपका, अब जाएं यहाँ से, फारा गुस्से से बोली थी। शरी भी मुंह बनाए चला गया था। शरी बस कर दे तो लड़कियों से भी ज़्यादा टाइम लगा रहा है रेडी होने में, वली की बेजार आवाज़ आई थी। वो कब से उसे नीचे जाने का कह रहे थे पर शरी साहब किसी की सुन ले तब ना। अच्छा यार, मेरी पहली और आखिरी मेहंदी का फंक्शन है और तो मुझे तैयार भी नहीं होने दे रहा, शरी बोला था। अच्छा तो हो ले तैयार, मुझे तो लगता है कि अरहान उसने तभी जाना है जब माही भाभी खुद उसे इसके कान से पकड़ कर लेके जाएंगी। वली ने अपने ख्यालात का इजहार किया था और साथ ही अरहान को भी मुखातिब किया था। अरहान ने भी इसकी बात में इसका साथ दिया था, इसके हम में हम मिलाई थी। दूसरी तरफ अरमान को शरी ने मुखातिब किया था जो इसके कुर्ते पर इसको परफ्यूम लगा रहा था। अरमान यार थोड़ा ज़्यादा लगाओ ताकि मेरी बीवी ही नहीं मेरी सालियां भी मेरी तरफ मुतवज्जह हूँ। शहरियर ने साथ अरमान को आंख मारी थी क्योंकि वो तिरछी निगाहों से वली को अपनी तरफ घूरता हुआ देख रहा था। तो फारा को अपनी तरफ मुतवज्जह करके दिखा बचो, फिर देखें मैं भाभी को तेरी ऐसी बातें बताऊंगा ना कि तो याद रखेगा। वली गुस्से से बोला था। बेटा वो बचपन से लेकर आज तक मेरे साथ रही है और इसे मेरी सब हरकतों का पता है, इसलिए तुम ऐसी धमकी तो मुझे नहीं दो। शरी ने आराम से इसको समझाया था। तो तुमने माही भाभी को यकीनन माहम वाली बात भी बताई होगी, वली ने अबरू उचक्का के पूछा था। आओ मेरा प्यारा दोस्त आया है, जाओ अरमान इसके लिए जूस मंगवाओ, अरहान इसके लिए कुर्सियां लगाओ, यार मेरा दोस्त आया है यार, तो मजाक भी नहीं समझता, मजाक कर रहा था मैं। शरी फौरन सीधा हुआ था क्योंकि अलिफ गिर माही को पता चल जाता कि एक लड़की माहम नाम की शरी के पीछे दो महीनों से पड़ी हुई थी तो उसके साथ बहुत बुरा हो सकता था, क्योंकि वो अपनी पर्सनल चीज़ें किसी के साथ भी शेयर नहीं करती थी और ये तो उसके शौहर का मामला था। फाइनली एक घंटे की जिद्दोजहद के बाद अरमान, अरहान और वली शरी को बाहर लाने में कामयाब हुए थे। पहले जाकर अम्मी जान और चची जान की झड़कियों से उनका इस्तकबाल किया गया था। फिर माही के साथ शहरियर को स्टेज पर बिठा दिया गया था। दोनों का निकाह चूंकि पहले ही हो चुका था इसलिए मेहंदी का फंक्शन मुश्तरका किया गया था और दोनों की इकट्ठे ही रस्म करने का सोचा गया था। सबसे पहले भी जान स्टेज में आई थी। इन्होंने बसम अल्लाह पढ़कर दोनों की रस्म शुरू की थी और ढेर सारी दुआएं देकर बाकियों को भी रस्म करने के लिए बुलाया था। ठीक दो ढाई घंटे के बाद सब लोग अपनी अपनी रस्म करके फारिग हो चुके थे। खाना खाकर सब बड़े तो अंदर जाकर महफिल सजा के बैठ गए थे, जबकि नौजवान लड़कियों और लड़कों की बारी अब आई थी। सबने माही और शहरियर को खूब तंग किया था। शहरियर को तो बिल्कुल असर नहीं हो रहा था पर माही नर्वस हो गई थी। लॉन से आती लाउड म्यूजिक की आवाज़ें माहौल को बहुत खुशगवार बना रही थीं। सब लोग अपने अपने स्टाइल से फंक्शन को एंजॉय कर रहे थे। और अब बारी थी ढोलकी की। एक ढोलकी दरमियान में रखी गई थी स्टेज के बिल्कुल सामने ये मंजर दिखाई दे रहा था। सब लड़कियां दायरे की शक्ल में बैठ गई थीं। और अब बारी थी गानों की। एक टीम लड़कियों की बनाई गई थी और एक टीम लड़कों की बनाई गई थी। लड़कियां चूंकि ऐसे शौक ज़्यादा रखती हैं इसलिए अंताक्षरी खेली गई थी और अंताक्षरी सब लड़कियों ने मिलकर जीत ली थी। और अब फंक्शन का सबसे खूबसूरत लम्हा आ गया था जब सब अपने महीनों की प्रैक्टिस को दिखाने लगे थे और देखने लगे थे कि कौन ज़्यादा माहिर है। जी जी बिल्कुल, अब बारी थी डांस की। स्पीकर पर गाना लगा दिया गया था। गाना अपनी धुन में बज रहा था और स्टेज से थोड़ा आगे दो टीमें बन चुकी थी। एक टीम थी वली और फारा की और दूसरी टीम थी अरमान और मरियम की। माही और शहरियर दोनों ही मरियम को देखकर हैरान हुए थे। अरमान ने उसको माही के दोस्त कहलवा के इनवाइट करवाया था। दोनों टीमें अब अपनी पोजीशंस ले चुकी थीं। थ्री दो एक शकर विंडा रे मोरा पिया मोसे मिलन आयो, शकर विंडा रे मोरा पिया मोसे मिलन आयो, खुड़ खुड़ हासी दूर उदासी, चांद पैवे जुंद पियासी, खुड़ खुड़ हासी दूर उदासी, चांद पैवे जुंद पियासी, लून ठंडा रे अजी लून ठंडा रे, मिलून ठंडा रे, मोरा पिया मोसे मिलन आयो, शकर विंडा रे मोरा पिया मोसे मिलन आयो, शकर विंडा रे मोरा पिया मोसे मिलन आयो, शकर विंडा रे, हलहलारे नैना ठारे, हस्ती मस्ती रंग उतारे, मैल प्रीतम कमली कैतम, छम छम नाचूं चढ़ चौबारे, हलहलारे नैना ठारे, हस्ती मस्ती रंग उतारे, मैल प्रीतम कमली कैतम, छम छम नाचूं चढ़ चौबारे, जल्फों छंडा रे अजी जल्फों छंडा रे, मैं जल्फों छंडा रे, मोरा पिया मोसे मिलन आयो, शकर विंडा रे मोरा पिया मोसे मिलन आयो, शकर विंडा रे शकर विंडा रे। और यूं शानदार कारकर्दगी दिखाकर दोनों टीमें वापस अपनी जगह पर पहुंच चुकी थीं। सभी ने उनकी परफॉर्मेंस को बहुत पसंद किया था। अरमान मौका देखकर मरियम को लॉन के एक कोने में ले आए। अलिफ था तभी अरहान और वली की वहां से गुजरते हुए उन दोनों पर नजर पड़ी। अरमान बड़े प्यार से मरियम के बालों को गुलाब के फूल से सजा रहा था और मरियम शर्मा के नीचे देख रही थी। इन दोनों ने मिलकर पहले वली के डिजिटल कैमरे में उन दोनों की बहुत सी तस्वीरें लीं और इस खूबसूरत लम्हे को कैमरे में कैद कर दिया था, क्योंकि बाद में सबूत की भी ज़रूरत थी कि अरमान बकौल इसके माही भाभी की दोस्त के साथ किया कर रहा था। वो दोनों खामोशी से उन दोनों के पास गए थे और जाकर अरहान बड़े स्टाइल से बोला था, वाह, आप दोनों की जोड़ी तो बिल्कुल सूरज चांद जैसी है। एक चांद सी रोशन लड़की और एक सूरज जैसा गरम काला बंदर। तुम सुधरोगे नहीं। और सूरज कब से काला हो गया? और तुमने किस खुशी में मुझे बंदर बोला है? तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो? वली भाई आप यहाँ क्या कर रहे हैं?
अरमान दांत पैसते हुए बोला था क्योंकि इस वक्त उन दोनों की एंट्री इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। कुछ नहीं, हम तो गुजर रहे थे जब तुम दोनों पर नज़र पड़ी। वाह यार, ऐसे काम सबके सामने नहीं करते। वली इसे मशवरा दे रहा था। किया वली भाई, उसी लिए तो उसको इधर कोने में लाया था लीक। नून आप दोनों की नज़रें कहाँ हमारा पीछा छोड़ती हैं। यहाँ पर भी हमें ढूंढ लिया आप लोगों ने, कबाब में हड्डी कहीं के। अरमान मुंह बनाकर बोला था, जबकि मरियम की हंसी छूट गई थी। Armaan, your family is so cute and funny. Thank you Maryam. उसने मुस्कुरा कर पहले मरियम को देखा और फिर मुंह बनाकर वली और अरहान को देखा था क्योंकि वो दोनों यहाँ से जाने का नाम भी नहीं ले रहे थे। यार अब आप दोनों यहाँ से जाएं, वो वली के कान के करीब आकर बोला था। डोंट वरी बरादर, हम मरियम का खूब ध्यान रखेंगे, तुम जाओ, शर्माते नहीं हैं पागल। वली अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए बोला था। मरियम दरअसल कुछ अरसे पहले ही अमेरिका से अपनी तालीम मुकम्मल करके आई थी। वो बचपन से ही वहाँ रहाइश पजीर थी, इसलिए उसे उर्दू थोड़ी देर बाद समझ आती थी, अलबत्ता इंग्लिश में वो बहुत आसानी से बात कर लिया करती थी। Actually he is very shy, he has to go to some urgent work, you'll not mind if he goes, will you? Arhan भी वली से इशारा पाकर सारी बात समझ गया था। उसने मरियम को ये सब कह दिया और अरमान के लिए मज़ीद वहाँ रखने की कोई वजह नहीं छोड़ी थी। मरियम फ़ौरन बोली थी, no no, okay, no problem. Armaan इन दोनों को घूर कर और बच के रहने की हिदायत देता हुआ वहां से चला गया था। Underscore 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 underscore. आज का बारात का फंक्शन रात का था, पर सब तैयारियों में यूं मीम दिन थे जैसे रात को नहीं बल्कि दिन को माही की बारात आ जानी है। हर कोई आज भी दूसरे से बढ़कर खूबसूरत लगना चाहता था। बारातियों के हवाले से तय हुआ था कि फरजाना बेगम, सिकंदर साहब, अरमान और अरहान बारातियों मीम यह शामिल होंगी, जबकि बी जान हमदान साहब और सादिया बेगम मेज़बान के तौर पर शिरकत करेंगी। माही को सुबह ही ब्यूटी पार्लर भेज दिया गया था और उसने जो काम सारी ज़िंदगी नहीं किए थे वो आज ज़बरदस्ती फारा करवा रही थी। जी जी, इसका सबसे बेहतरीन वाला फेशियल भी कर दें, ये ना हो कि उसे काम वाली समझकर शादी हाल से ही बाहर निकाल दिया जाए। फारा बेवटिशन से बात कर रही थी और माही उसे घूरने में मसरूफ़ थी। फारा जब अपनी बात मुकम्मल करके माही के पास आई तो माही के ज़ोरदार थप्पड़ जो इसके बाजू पर लगा था, उसने इसका इस्तकबाल किया था। हाय लड़की, बाजू तोड़ दिया मेरा तुमने, जालिम कहीं की, फारा रोनी सूरत बनाए कह रही थी। तो मैं नून ये कहा था कि बेवटिशन से मेरी इतनी तारीफ करके आओ। माही भी मुंह बनाए बोली थी। तो मैं तो अपने प्यारे भाई के लिए कह रही थी, वो कहीं रात को तुम्हें देखकर डर ना जाए ना। फारा शरीर मुस्कुराहट लिए बोली थी। अच्छा इतनी तुम अपने प्यारे भाई की चमची, वैसे तुम किसकी साइड पे हो? माही ने इससे पूछा था। मैं जाहिर है अपने भाई की साइड पे हूँ, और मेरे वो भी तो इन्हीं की साइड पे हैं। फारा शर्माते हुए बोल ये थी और इसकी सारी शर्म माही के मक्के से निकली थी।
जो उसने इसकी कमर पे रसीद किया था। अब बताओ ज़रा किसकी साइड पे हो। माही ने इसका कान पकड़ा हुआ था। नहीं नहीं माही, तुम्हारी साइड पे हूँ मैं, भला तुम्हारे साथ दो चश्मे बेवफाई कर सकती हूँ? कभी नहीं। अब प्लीज़ मेरे कान को मुआफ़ कर दो। फारा मिन्नतों पर उतर आई थी। अच्छा जाओ, तुम्हें मुआफ़ किया, माही एक अदा से बोली थी। शुक्रिया आली जनाब। फारा ने शकर किया था कि माही ने इसका कान छोड़ दिया था, क्योंकि वो अपनी इन हरकतों से साबित कर रही थी कि वो एक फौजी की दुल्हन है। शाम के सात बजे सब लोग जो मेज़बान के तौर पर शरीक हुए थे वो शादी हाल में पहुंच चुके थे। सब कुछ बहुत खूबसूरत था। सजावटें, स्टेज, अरेंजमेंट सारा कुछ बहुत ही उम्दा था और एक हसीन मंजर था। जो भी वहां आ रहा था वो वहां की खूबसूरती से ज़रूर मुतासिर हो रहा था। माही को भी पार्लर से सीधा शादी हाल के ब्राइडल रूम में बढ़ अलिफ दिया गया था। मरून और सिल्वर कलर के लहंगे में वो परस्तान की परी ही लग रही थी। ब्यूटीशियन ने इसका मेकअप ही इसके फीस कट को देखकर ही किया था, जिससे इसके हुस्न को चार चांद लग गए थे। वो अपने आप को एक नज़र शीशे में देखकर शर्मा सी गई थी। फारा ने इसकी नज़र उतारी थी। वो बिलाशुबा बहुत खूबसूरत लग रही थी। हाँ माही, घबराना नहीं है और रोना भी बिल्कुल भी नहीं है, नहीं तो शरी भाई के पैसे ज़ाया हो जाएंगी। फारा से समझा रही थी। अच्छा न, माही ने मुंह बसूर कर कहा था। फारा ने फिर से उसे एक नज़र देखा था। वो बार बार तसल्ली कर रही थी कि किसी चीज़ की कमी न रह गई हो। अचानक बाहर से शोर शराबे की आवाज़ें आने लगीं थीं। रिवायती बारात का म्यूज़िक बजने लगा था। बाहर से ढोल की आवाज़ें आने लग गई थीं। माही, लगता है बारात आ गई है। ओके, मैं ज़रा इनका वेलकम भी करना है यू नो। साथ ही फारा ने माही को आंख मारी थी। और वाओ, हे माही को बोर होने के लिए अकेला छोड़कर बाहर जा चुकी थी। सामने से आते शरी पर जब फारा की नज़र पड़ी तो वो भी सांस नहीं ले पाई थी। इसकी बहन जैसी दोस्त का शौहर और इसका मुंह बोला भाई आज क़यामत ढह रहा था। अलिफ जैसे अंदर रूम में बैठी हसीना का दिल चोरी करने की पूरी तैयारी साथ आया हो। वो शेरवानी में बहुत दिलकश लग रहा था। आज सभी लोग माही की किस्मत पर रश्क कर रहे थे। शरी की आंखों में भी एक अलग कसम की चमक थी जो वाज़ेह दिखाई दे रही थी। जी भाई जान, पैसे निकालें, जल्दी करें, कहाँ खोए हुए हैं। वो जो आज अपनी दुल्हन को लेने आया था ना जाने किस ख्याल में खो गया था। फारा और मशी की आवाज़ उसे वापस लाई थी, जिन्होंने ये बारातियों का रास्ता रोका हुआ था और इनका अंदर जाना मना था, जब तक वो दौले साहब की जेब ना ढीली कर लेती। कितने चाहिए चुड़ैलें कहीं की, तुम दोनों मेरी साइड पर थी ना, शरी ने मुंह बनाकर कहा था। उफ शीन यरी भाई आज तो मुस्कुराए, आज आपकी पहली और आखिरी बारात का फंक्शन है।
फारा बोली थी, शरी भाई आप तो शायद हमें छोड़ देते, पर वो जो अंदर है ना उसने सारी ज़िंदगी हमें मुआफ़ नहीं करना था, इसलिए हमें टीम बदलनी पड़ी। पर फिक्र न करें, कल हम आपके साथ ही होंगी। मशी हंसकर बोली थी, अच्छा अच्छा पैसे बताओ, आज बहुत सखी बना हुआ हूँ मैं। शरी ने मुस्कुरा कर कहा था, हाँ लड़कियों अच्छा मौका है, लौट लो इस कंजूस को। वली पीछे से बोला था, बेटा मेरे से तो बस ये कुछ हज़ार निकलवाएगी, मत भूल तेरा रास्ता माही ने रोकना है, और इसका तो तुझे पता है ना मेरे भाई। शरी ने उसे याद दिलाया था। चलो भाई लड़कियों, ये तुम दोनों का मामला है, मैं दरमियान में नहीं बोलूँगा। वली ने आराम से अपनी जान छुड़वाई थी। शरी भाई आप तो पैसे निकाल लें। मशी की आवाज़ आई थी, बोलो बच्चा, आज तुम्हें कितने पैसे चाहिए? आज जो मांगोगी मिलेगा। शहरियर ने उन दोनों नूनहुन्ना को उनके मुंह मांगे पैसे दे दिए थे, क्योंकि अब इससे मज़ीद सब्र नहीं हो रहा था अपनी प्यारी सी दुल्हन को देखने का। फाइनली शहरियर को अंदर जाने दिया गया था, लेकिन पहले पैसे पूरे वसूल किए गए थे अपनी डाल यमांड के मुताबिक। शहरियर को जाकर स्टेज में बिठा दिया गया था। वो वहां पर किसी शहजादे की शान में बैठा था और अपनी शहजादी के आने का इंतज़ार कर रहा था और जल्द ही इसका इंतज़ार ख़त्म होने वाला था। कुछ देर बाद डाल ही मेहमानों की शक्ल से अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि वो फंक्शन के सबसे अहम हिस्से का इंतज़ार कर रहे थे। जी जी बिल्कुल, खाने खलने का, इसलिए फौरा थोड़ी देर बाद ही खाना लगा दिया गया था। सब मेहमान जब खाना खाकर फारिग हो चुके थे तो माही को एक तरफ से फारा और दूसरी तरफ से मशी थामे हुए स्टेज की तरफ लेके आ रही थीं। शहरियर की जब उसकी तरफ नज़र पड़ी तो जैसे पलटना ही भूल गई थी। आज तो मैडम मुझे जान से मारने का इरादा के हुई है, इसने लंबा सांस लेकर दिल में सोचा था। कुछ ही पलों में वो स्टेज के बिल्कुल सामने आ गई थी। अब मूवी मेकर शहरियर को माही का हाथ थामने को कह रहा था। शहरियर का तो पहले से ही ऐसा इरादा बिन रहा था, लेकिन सबका सोच कर वो चुप कर गया था। पर अब तो उसे खुद दावत दी जा रही थी, भला वो कैसे पीछे रहता। इसने फौरा आगे बढ़कर अपना हाथ फैला लिया था, जिसे माही ने एक तस्कीन आमेज़ मुस्कुराहट से थामा था। ये बिलाशुबा उन दोनों की ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत तरीन पल था जब दोनों ने एक दूसरे को दिल से अपना हमसफ़र मान लिया था। अब वो दोनों मिलकर बड़ी शान से बैठे थे, जैसे कोई शहज़ादा और शहज़ादी अपने तुम उमतर शान वाओ शौकत के साथ बैठा करते थे। शायद वो भी उसी तरह से बैठा करते होंगे जैसे उस वक्त ये दोनों तशरीफ़ फरमा थे। वो दोनों साथ बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे। हाल में मौजूद कुछ लोग इनकी ज़िंदगी की खुशी उनकी दुआ कर रहे थे और कुछ लोग ऐसे भी थे जो उन दोनों की किस्मत पर रश्क कर रहे थे। माही के लिए शहरियर जैसा शौहर और शरी के लिए माही जैसी खूबसूरत और अच्छे अखलाक की लड़की उन दोनों की किस्मत में लिखा गया था और किस्मत के होने को कौन टाल सकता है। अब बारी थी सबसे मज़े की रस्म की दूध पलाई की। खूबसूरती से सजे गिलास में दूध पलाई वाला दूध लिए फारा और मशाल दोनों आ रही थीं।
भाई अभी भी भाग जाएं, इन्होंने फिर से आपको लौट लेना है। पहले ही एंट्री के वक्त भी इन्होंने इतने पैसे ले लिए, अब फिर से उन लोगों का यही इरादा लग रहा है। अरहान ने पीछे से हमदर्दाना लहजे में कहा था। तो फ़क्र ही ना कर मेरे भाई, मीम यने भी उन दोनों के लिए बहुत अच्छा इंतज़ाम किया हुआ है। शहरियर ने मुस्कुरा कर पीछे देखा था, जबकि माही भी हैरानी से देख रही थी, क्योंकि इसकी अल्फाज से जाहिर हो रहा था कि इसने वाकई कोई ना कोई ड्रामा ज़रूर सोचा था। चलें भाई, पैसे निकालें और दूध पिए हैं, अब तो आपको पचास हज़ार रुपये देने ही पड़ेंगे, पहले भी आपने सिर्फ दस हज़ार दिए थे हम दोनों को। फारा ने आते साथ ही उसे कहा था। स्टेज में उस वक्त बहुत रश हो गया था। शहरियर और माही के पीछे अरमान, अरहान और वली खड़े थे, जिन्होंने उनके साथ मामला तय करना था, पर शहरियर इन तीनों पे भारी था। हाँ लड़कियों, पचास हज़ार बस, सोच लो फिर भी। फारा और मशी ने हैरानगी से उसे देखा था, जो कभी दस रुपये तक नहीं निकालता था और आज पचास हज़ार देने की बात कर रहा था। शहरियर भाई आप पचास हज़ार दे दें, यही बड़ी बात है, बस दे दें आप, मशी बोली थी। हाँ ज़रूर मेरी बहनों, आज से मेरा ये वोल्ट तुम्हारा हुआ। शहरियर वाकई सखी हुआ था। शहरियर भाई वोल्ट नहीं, पचास हज़ार रुपये चाहिए, फारा ने कहा था। फारा उसमें पूरे पचास हज़ार रुपये मौजूद हैं, मुझे आप दोनों का पहले ही पता था, आप लोग ने कुछ इतने ही मांगने थे, इसलिए मैंने पहले ही रख लिए, लो ऐश करो। शरी ने मुस्कुरा कर उन दोनों को देखा था और साथ ही अपना वोल्ट फारा के हाथ में रख दिया था। वो दोनों खुशी खुशी स्टेज से उतरे। लिफ वर स्टेज से थोड़ा सा दूर कुर्सियों पर बैठकर वोल्ट के अंदर देखने लगी। वोल्ट देखने में ही बहुत भारी लग रहा था, इसलिए इन दोनों को यकीन हो गया कि इसमें पैसे मौजूद हैं। उसी वजह से इन्होंने स्टेज में बगैर देखे वापस आ गई थी और दूध शरी को थमा दिया था। लेकिन अब आकर वोल्ट के अंदर देखकर फारा और मशी का मुंह हैरत से पूरा खिला था। उनके चेहरे पर पहले शदीद हैरत और फिर गुस्से के आसार नुमायां हुए थे। कैवनक हे वोल्ट भारी तो बिलाशुबा था, पर वोल्ट के अंदर बहुत सारे एक और दो रुपए के सिक्के जमा किए गए थे और उसी वजह से वोल्ट भारी था। फारा वोल्ट लिए जल्दी से स्टेज पर पहुंच गई थी, जबकि शरी और वली मुस्कुरा कर उसी को देख रहे थे, क्योंकि इन्हें दोनों ने मिलकर ये प्लानिंग की थी। किया हवा, ऐसे गुस्से में क्यों हो? शहरियर ने मुस्कुरा कर मासूम बनकर पूछा था। शहरियर भाई ये सब क्या है? फारा गुस्से से बोली थी, जबकि माही बे थी अब हैरान होकर इन दोनों को ही देख रही थी। शरी भाई इसमें सिर्फ और सिर्फ सके हैं, पचास हज़ार रुपये कहाँ हैं? फारा सच में इसमें मैंने छुपा के पाँच हज़ार रुपये का नोट भी रखा है, वो आप खुद ही ढूंढ लेना, ठीक है, और दो तीन सौ सुकून में से हो जाएंगे, ठीक है ना? फिक्र ना करना मेरी प्यारी बहन। शहरियर ने मासूम बनने के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। फारा उनको कुछ भी कहे बगैर स्टेज से नीचे उतर आई थी कि वनका वो जानती थी शहरियर को कुछ समझाना जैसे पत्थर से सर टकराना था। Underscore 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 underscore. रुखसती के हवाले से ये फैसला किया गया था कि दूल्हा दुल्हन गाड़ी में एक चक्कर लगाकर वापस घर में आएंगे और इनके साथ वली और फे अरा भी शामिल होंगे और फिर वापस जब घर में आएंगे तो उनका दोबारा वेलकम किया जाएगा। माही को घर की बहू के तौर पर पर वेलकम किया जाएगा। रुखसती का वक्त आ पहुंचा था। माही को मना करने के बावजूद भी वो लिफ पन्ने आंसुओं पर काबू न रख पाई थी। हालांकि उसे रुखसत होकर दोबारा अपनी घर जाना था, लेकिन ये फीलिंग सबको आती है। किसी भी लड़की के लिए अपने माँ बाप का घर, वो घर जिसमें उसने अपना सारा बचपन गुजारा हो, वो छोड़ना आसान नहीं होता। बेवकूफ़ लड़की, तुमने वापस इधर ही जाना है, इसलिए रोना बंद करो, फारा ने उसे डांटा था। माही ने मुंह बनाकर उसे देखा था और फिर माही को गाड़ी में बिठा दिया गया था। वो गाड़ी की पिछली सीट पर बैठी हुई थी। अभी फिलहाल वो गाड़ी में अकेली थी। एकदम से गाड़ी की ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खुला था और शरी अंदर बैठ गया था। शहरियर ने बैठते साथ ही गाड़ी लॉक की थी ताकि कोई अंदर ना आ सके। जब कि बाहर से वली और फारा इसकी इस हरकत पर हैरानी से देख रहे थे और ज़ोर ज़ोर से गाड़ी का शीशा बजा रहे थे, क्योंकि ये तय हुआ था कि ये चारों इकट्ठे आएंगे। उस वक्त सिर्फ वो चारों ही हाल के बाहर मौजूद थे कि वनका बाकी सारे घर वापस जा चुके थे। शहरियर ने उन पर तरस खाकर अपनी साइड का शीशा डाउन किया था। जी वली भाई जान, क्या बात है? वो शरीर मुस्कुराहट लिए पूछ रहा था। शरी के बचे दरवाज़ा खोल, हम चारों ने इकट्ठे जाना था ना, ये क्या बदतमीजी है? वली गुस्से से बोला था। फारा भी उसे गुस्से की निगाहों से देख रही थी। देख यार वली, अभी मेरा अपनी नई नवेली दुल्हन के साथ लॉन्ग ड्राइव का प्लान बन गया है, इसलिए फ़िलहाल ते वाओ में जा रहा हूँ, तुम लोग टैक्सी करवा के आ जाना। ओके, अल्लाह हाफिज़। शहरियर ने इतना कहकर गाड़ी आगे बढ़ा दी थी। पीछे से वो आवाज़ें देते रह गए थे। थोड़ी दूर जाने के बाद शहरियर ने पीछे मुड़कर देखा था। माँ ही अपना मुंह तो बंद कर लो। माही जो इसकी हरकत पर हैरत से अभी तक निकल ना पाई थी, अभी तक इसका मुंह वैसे ही खिला हुआ था। इसने अपना मुंह बंद किया और फिर घूर कर शहरियर को देखा था। शरी किया बदतमीजी है? माही ने गुस्से से पूछा था। कौन सी बदतमीजी? शरी भी उसी के स्टाइल में बोला था। तुम ये बताओ आइसक्रीम खाने का क्या प्लान है? और शक्कर है तुम्हारी आवाज़ तो सुनी वहां पर, कब से तुम चुपी थी। शहरियर ने आइसक्रीम का आने की ऑफर की थी और साथ ही इसे चुड़ भी था। आइसक्रीम डन करो और शरी तुम्हें पता है मुझे अम्मी की डांट की वजह से वहां पर तमाम देर चुप रहना पड़ा। लिफ मुझे तो इतनी घबराहट हो रही थी, इतनी देर में चुप कैसे बैठी रही। माही की आवाज़ आई थी। चलो बस आज आखिरी दफ़ा ही तुम्हें चुप बैठना पड़ा, अब कल बिल्कुल अपने पुराने अंदाज में सबसे मिलना और बातें करना। बातें करते करते वो लोग आइसक्रीम पार्लर पर पहुंच चुके थे। चलें अंदर? शरी ने पूछा था। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है क्या? मैं ऐसे कपड़ों में अंदर जाके आइसक्रीम खाऊंगी। माही ने अपने हैवी लहंगे की तरफ इशारा किया था। तो क्या है, दुनिया को पता चले कि मेरी दुल्हन कितनी खूबसूरत वरत लग रही है, शरी ने सत्ताईशी नज़रों से देखा था। शरी तुम सुकून से यहीं पर आइसक्रीम मंगवाओ। शरी ने इसके कहने पर गाड़ी पे ही आइसक्रीम का ऑर्डर दे दिया था। वैसे तारीफ के लिए शुक्रिया, माही ने मुस्कुरा कर कहा था। शुक्रिया को गोली मारो, पैसे निकालो आइसक्रीम के लिए, शहरियर ने अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए कहा था। किया शरी तुम्हें शर्म नहीं आती? आज मैं दुल्हन बनी हुई हूँ और आज मुझसे पैसे मांग रहे हो। तुम मुझे एक दिन भी अपने पैसों से आइसक्रीम नहीं खिला सकते। माही इससे नाराज़ होकर बैठ गई थी। शहरियर ने मुस्कुरा कर अलिफ से देखा था। हाँ, मैं तुम्हें आइसक्रीम नहीं खिला सकता और तुम्हारी बर्थडे पर तुम्हें इतना बुरा सरप्राइज और इतने खर्चे कर सकता हूँ, है ना? नाशुक्री औरत। शहरियर ने जानबूझकर इसको औरत कहा था और माही खतरनाक इरादों से उसे घूर रही थी। शरी हजार दफ़ा कहा है मैं अभी लड़की हूँ, अभी मैं औरत नहीं बनी, माही गुस्से से बोली थी। तो क्या हवा, जिसकी शादी हो जाती है वो औरत बन जाती है। तुम्हारी तो अभी अभी रुखसती हुई है, मतलब कि शादी हुई है। शहरयार इसे तंग कर रहा था। इतनी देर में आइसक्रीम आ गई थी। शरी ने एक आइसक्रीम खुद रखी और दूसरी माही को पकड़ा दी थी। माही आइसक्रीम खाने लग गई थी और उसने शरी की बात का कोई जवाब नहीं दिया था और ये इस बात का इशारा था कि वो इस शरी से शदीद नाराज़ है। अच्छा ना सूरी, अब आइसक्रीम तो सही तरह खाओ। शरी ने इसके आगे हार मान ली थी। माही भी अब मुस्कुरा कर अपनी आइसक्रीम खाने लगी थी। घर पहुंचकर उनका इस्तकबाल इस तरह किया गया था जैसे वो पहली दफ़ा घर आए। हम्म, माही को बिल्कुल घर आने वाली नई नवेली बहू की तरह ट्रीट किया जा रहा था। थोड़ी सी महफिल सजाकर और रौनक लगाकर सब लोग सोने जा चुके थे। माही को भी शहरियर के कमरे में बिठा दिया गया था। माही को शदीद घबराहट हो रही थी क्योंकि शरी के कमरे में वो पहले भी आती जाती रहती थी, लेकिन अब वो एक अलग हैसियत से इस कमरे में आई थी और अब ये कमरा इसका हो चुका था। थोड़े से इंतज़ार के बाद कमरे का दरवाज़ा खुला था और शरी एक बहुत ही खूबसूरत मुस्कुराहट लिए अंदर दाखिल हुआ था। माही इसे देखकर फ़ौरन सीधी होकर बैठ गई थी। शरी कमरे में थोड़ा ही आगे आया था कि उसका फ़ोन बजा था। उसने अपनी जेब से फ़ोन निकाल कर देखा तो कर्नल जहांगीर शाह कॉलिंग लिखा नजर आ रहा था। उसने फ़ोन रिसीव किया और टेरेस में जाकर खड़ा हो गया। माही को इसकी बहुत थोड़ी सी आवाज़ आ रही थी। अस्सलाम अलैकुम सर, शहरियर सिकंदर स्पीकिंग। दूसरी जानिब से सलाम का जवाब दिया गया था। जो इत्तला दी गई थी इसके जवाब में शरी ने बस इतना ही कहा था, यस सर, कब की टिकट्स कन्फर्म हुई हैं? ओके ओके यस सर, मैं रेडी रहूँगा। यस सर, आप फिक्र नहीं करें, इंशाअल्लाह हम अपने मकसद में ज़रूर कामयाब होंगे। मैं अपनी पूरी ताकत और जान लगा दूंगा इस मिशन में। Thank you so much sir for your favour. Okay, अल्लाह हाफिज़। वो कॉल करके वापस आया तो माही ऐसे ही खड़ी देख रही थी और बिल्कुल टेरेस के दरवाजे का ये साथ लगी इसकी बातें सुनने की कोशिश कर रही थी। शरी के चेहरे पर जो तासुरात वाज़ेह थे माही इन्हें समझने में बिल्कुल नाकाम हुई थी। ना जाने वो परेशानी थी, फिक्र थी या एक नया मिशन मिलने की खुशी थी। ओड़े माही, तुम क्या बात है, परेशान क्यों हो? शरी ने इसे देखकर नरमी से पूछा था। शरी प्लीज़ मुझे सच सच बताओ, तुम क्या कहीं जा रहे हो? शरी प्लीज़ अब फिर से मत जाओ प्लीज़। शरी इसकी बात सुनकर मुस्कुरा दिया और इसका हाथ दो चश्मे थाम कर इसको बेड तक ले आया था। इसे बिठाकर खुद एक कुर्सी खींचकर करीब लाया था और इस पर बैठ गया था। अब शरी ने माही के दोनों हाथ थामे हुए थे और इसे मुस्कुरा कर समझा रहा था। देखो माही, मैं जो जॉब करता हूँ वो बहुत कम मर्द करते हैं और जो असल मानी में मर्द होते हैं वही ये जॉब कर सकते हैं। तुम मुझे रोकोगी नहीं? नहीं ना शरी, मैं तुम्हें रोक नहीं रही, मैं बस तुम्हें दूर ना जाने का कह रही हूँ। बस अतन ये सी गुजारिश है, तुम प्लीज़ अब फिर से कहीं दूर मत जाओ। वो रोदी थी। माही मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं ये बात कल बाबा से करने वाला हूँ। इसके अलावा घर में किसी को भी इसके बारे में इल्म नहीं होना चाहिए। तुम मेरी बीवी हो, मेरी हमसफ़र हो, तुम्हारा मुझ पर हक है, इसलिए मैं सिर्फ तुम्हें और बाबा को ये बात बताऊंगा। उम्मीद करता हूँ तुम दोनों घर में और किसी को भी इसके बारे में इल्म नहीं होने दोगे। वो बहुत नरमी से समझा रहा था। दरअसल कल मैं बहुत लेट हो गया था और सबसे ही मुझे बहुत डांट पड़ी, लेकिन लेट होने की वजह किसी ने नहीं पूछी थी, शायद किसी का ध्यान ना हो, लेकिन मैं तुम्हें आज सब बताता हूँ। माही बड़े गौर से सुन रही थी जब शरी दोबारा बोलना शुरू हुआ था। दरअसल कल जब मैं सो के उठा, या ये कहना गलत ना होगा कि मुझे कॉल की वजह से उठना पड़ा, तो वो कॉल जहांगीर शाह की थी। वो हमारे सीनियर होने के साथ साथ पाकिस्तान आर्मी में कर्नल के रैंक पर फाइज हैं। इनसे होने वाली मेरी गुफ्तगू कुछ यूँ थी। शरी को वहां बैठे हुए दस मिनट हो गए थे। कुछ ही देर गुजरी थी कि उसे अंदर बुला लिया गया। अस्सलामु अलैकुम, तशरीफ़ रखिए शहरियर सिकंदर। वो सलाम का जो अब देता सामने रखी कुर्सी पर बैठ गया। इसके सामने चाय दीगर लवाजमात के साथ रख दी गई थी। जी तो मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक आप अब तक अपने सारे मिशन में कामयाब रहे हैं और यही बात आपकी शोहरत की वजह बनी। सीन अमने बैठे कर्नल जहांगीर शाह काफ़ी वक्फे के बाद बोले थे। इन्होंने साथ ही शहरियर को सामने रखे लवाजमात की तरफ इशारा किया जिसे शीरिया ने सहूलत से इनकार कर दी था। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताइए मुझे यहाँ बुलाने की वजह। शरी बहुत पर तकलफ गुफ्तगू कर रहा था। दरअसल एक नया मिशन है, आपके पहले मिशन की कामयाबी की इत्तलात मुझे भी बर वक्त मिलती रही हैं। आपकी काबिलियत की वजह से आपको एक नया मिशन दिया जा रहा है, क्या आप इसके लिए तैयार हैं? कर्नल साहब ने अपने बुलाने का मकसद बताया। जी बिल्कुल, अगर आप मुझे इस मिशन के बारे में थोड़ी सी मालूमात दे दें तो ये मुझे दिमागी तौर पर उसके लिए तैयार होने में मददगार साबित होगा। शरी ने अपने ख्यालात से आगाह किया था। दरअसल एक बहुत बड़ा गिरोह दहशतगर्दी के इरादे से हमारे मुल्क में छुपा बैठा है, उनके लीडर तक पहुंचना हमारा मकसद है और ये एक बहुत बड़ा मिशन है और ये आपके हवाले किया जा रहा है।
उसके साथ साथ आपके साथ एक फौजियों की टीम भी भेजी जाएगी। आपके साथ हमारा हर वक्त कनेक्शन रहेगा, कोई भी मसले की सूरत में आप हमसे फौरी राब्ता करेंगे और ये मिशन आपको इस उम्मीद पे दिया जा रहा है कि आप अपने पुराने मिशनज़ की तरह इस मिशन में भी कामयाब होकर लौटेंगे। जी इंशाअल्लाह इस ग्रुप के बारे में मुझे मज़ीद तफसीलात चाहिए, शरी ने कहा था। ठीक है, आपको ईमेल कर दी जाएगी। एक और बात, आपको इस मिशन के लिए दूसरे मुल्क रवाना किया जाएगा क्योंकि दहशतगर्द ग्रुप तो पाकिस्तान में मौजूद है, लेकिन इसका सरबराह बाहर बैठा हमारे लिए मुश्किलात खड़ी कर रहा है। आपको अफ़गानिस्तान भेजा जाएगा और वहाँ पर ही दहशतगर्द ग्रुप का सरबराह मौजूद है। वो हमारे मुल्क के मुस्तकबिल को यानी कि छोटे छोटे बच्चों को नशे का आदी बना रहे हैं और इनकी यूँ तरबियत कर देते हैं कि वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ हो जाते हैं और बहुत से गलत कामों में मुलव्वस हो जाते हैं। वो यहाँ अपने दूसरे साथियों को अपने पैगामात और अहकामात पहुँचा देता है जो आगे इसके हुक्म की तकमील करते हैं। सामने बैठा शख्स बोला था, यस सर, इस मिशन के लिए मैं अपनी जान तक लगा दूंगा, इंशाअल्लाह फ़तह हमारी ही होगी। ओके, अब मैं चलता हूँ। शरी ने जाने की इजाज़त चाही थी। माही दम साधे उसे ही सुन रही थी। उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो सांस नहीं ले सकेगी। शरी के दूर जाने का ख्याल ही इतना अजियतनाक था कि इससे आगे कुछ सोच भी नहीं सकती थी। माही, शरी ने नरमी से उसे बुलाया था, तुम अपने शौहर को नहीं रोकोगी ना इन लोगों से लड़ने के लिए जो हमारे मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं और बेकसूर शहरियों और बच्चों को नशे की लत लगा रहे हैं, इस मुल्क को तबाह कर रहे हैं। तुम मुझे इस महाज पर लड़ने दोगी ना माही? शरी ने पूछा था। शहरयार मैं नहीं चाहती कोई भी हमारे मुल्क को नुकसान पहुँचाए। ये मुल्क हमारे आबाओ अजदाद ने बहुत सी कुर्बानी उनसे हासिल किया है। हम इसे यूं तबाह व बर्बाद होता नहीं देख सकते। तुम जाओ, ज़रूर जाओ और और उनसे जीत कर आओ। मेरी भी जान की हम सब घर वालों की दुआएं और सब पाकिस्तानियों की दुआएं तुम्हारे साथ हैं। इंशाअल्लाह आप सब जीत कर ही आएंगे। माही की आंखों में आंसू और इसका लहजा बहुत मजबूत था। शरी ने बड़े प्यार से इसके आंसू साफ किए थे और मुस्कुरा कर उसे देखा था। फ़्लाइट कब की है तुम्हारी? मैं पैकिंग कर दूं? कल रात की फ़्लाइट है और तैयारी कुछ इतनी ख़ास नहीं करनी, बस थोड़े से कपड़े रखने होंगे और ज़रूरी फाइल्स हैं जो मैं कल ऑफिस से ले लूँगा, तुम्हें फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है। माही एक बात कहूँ, उम्मीद है तुम्हें बुरी नहीं लगेगी। हाँ ज़रूर, माही ने इस बात में सर हिलाया था। दरअसल मैं चाहता हूँ कि हम अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत मेरे इस मिशन के बाद करें। मुझे कोई मसला नहीं है, इंशाअल्लाह तुम कामयाब होकर ही लौटोगे और तब तक ज़हनी तौर पर पुरसुकून भी हो गए। हाँ जी इंशाअल्लाह, शरी ने मुस्कुरा कर इसको देखा था। आज था माही और शरी का वलीमा, इसलिए सभी लोग बहुत एक्साइट थे क्योंकि ये शादी का आखिरी फंक्शन होता है। शाम को ही माही और शी री को तैयार होने भेज दिया गया था। माही को तो पार्लर भेज दिया गया था, जबकि शरी को उसके कमरे में ज़बरदस्ती तैयार होने भेजा गया था। माही आज भी बहुत खूबसूरत लग रही थी। पीच कलर की फराक में छोटी सी बच्ची ही लग रही थी। कोई इसे देखकर ये नहीं कह सकता था कि वो वलीमा की दुल्हन है। दूसरी तरफ शरी भी ब्लैक कलर के पेनट कोट में बहुत शानदार लग रहा था।
सब लोग हाल में पहुंच चुके थे, बस इंतज़ार था दूल्हा और दुल्हन का। वो दोनों भी अब हाल के मेन दरवाजे तक पहुंच चुके थे। मूवी मेकर के कहने पर शरी ने माही का हाथ थामा था और इसने ये हिदायत दी थी कि दूल्हा और दुल्हन जब आएंगे तो दरवाजे खुलेंगे और उस वक्त हाल की सार ये लाइट्स बंद कर दी जाएंगी। लाइट्स होनेगी तो सिर्फ दूल्हा दुल्हन के चेहरों पर, जिससे एक खूबसूरत मंजर पैदा हो जाएगा। मूवी मेकर के कहने पर ऐसा ही किया गया था, पर अरमान से कुछ भी तवक्को किया जा सकता था। इसने अब थी अपने वोल्ट वाला बदला भी तो शरी से लेना था, ये इसके लिए बेहतरीन मौका था। हाल की सारी लाइट्स बंद कर दी गई थीं। एकदम से दरवाज़ा खिला था। शरी माही का हाथ थामे हुए जानलेवा मुस्कुराहट के साथ उन दर दाखिल हुआ था। माही भी इसके साथ कदम मिलाकर चल रही थी। अभी इन लोगों ने पहला कदम ही हाल के अंदर रखा था जब म्यूजिक जोरदार आवाज़ से बजना शुरू हुआ था। ऐ राह हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। ऐ राह हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों नून होना, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। इस म्यूजिक के बजने सारा हाल कहकहन की आवाज़ों से गूंज रहा था। शरी और माही भी हैरान हुए थे। काफ हे बजाय तोने मारी एंट्रियां जैसे गाने के इन्होंने इस तरह का तराना लगा दिया था। शरी ने सबसे निगाह बचा कर अरमान को बच के रहने का इशारा किया था और अरमान इसके बाद हाल में दोबारा दिखाई नहीं दिया था। शहरियर रात को ही बाबा से वक्त निकाल कर बात कर चुका था। सिर्फ उसने घर में माही और अपने बाबा के किसी को भी अपने मिशन पर जाने की इत्तला नहीं दी थी। वलीमा से वो काफ़ी लेट फारिग हुए थे। जब घर आए तो घर में सिर्फ सारे घर वाले ही मौजूद थे। शरी की फ़्लाइट रात को तीन बजे की थी, इसलिए अब जितना भी वक्त था सारे मिलकर गुजारना चाहते थे, क्योंकि माही और सिकंदर साहब को तो इस बात का इल्म था, लेकिन बाकियों को भी थोड़ी सी सरसरी इत्तला देनी थी। उस वक्त सब बी जान के कमरे में मौजूद थे। अम्मी जान आपसे बात करनी थी। शरी ने मौका देखकर बात का आगाज़ किया था। हाँ बोलो बेटा, क्या बात है? फरजाना बेगम बोली थी। वो दरअसल मैं आप सबको बताना चाहता था काफ़ी दिनों से, लेकिन शादी की मसरूफियत की वजह से टाइम ही नहीं मिलता रहा, इसलिए दरअसल बात यह है कि शरी ने बात अधूरी छोड़ दी थी। बोलो बेटा, क्यों परेशान कर रहे हो? बी जान की आवाज़ आई थी। वो इसके लबवाओ लहजे से ही परेशान हो गई थी। जी बी जान, दरअसल बात यह है कि मुझे एक नया मिशन दिया जा रहा है और इस मिशन के लिए मुझे जल्द ही रवाना होना है। आज रात तीन बजे मुझे इसके लिए निकल जीम आना है। अनशाअल्लाह हमारी जल्द ही मुलाकात होगी। शरी ने बिलाखिर इन्हें थोड़ी सी बात बता दी थी, क्योंकि उसे सारी बात बताने की इजाज़त नहीं थी। वो महज कुछ ही भरोसा मंदों को बता सकता था, क्योंकि ख़वातीन के मुंह से अक्सर बातें निकल जाया करती हैं, लेकिन उसने सिर्फ माही पर भरोसा किया था। अब्बू जान को तो उसने बताना ही बताना था, लेकिन माही इसकी हमसफ़र थी और इसके लिए बहुत परेशान हो जाती थी, इसलिए उसने उसे सारी मालूम अद बता दें थी, ताकि अगर उसे वापस घर लौटते हुए ज़्यादा देर भी हो जाए तो माही परेशान ना हो बल्कि साबित कदम रहे। कमरे में कुछ देर के लिए खामोशी रही थी। पर बेटा माही का भी तो सोचो, अभी कल ही तो तुम लोग उनकी रुखसती हुई है, उसके दिल में भी तो अरमान होंगे ना। तुम थोड़ी देर के लिए पेनडनक कर दो ना ये मिशन। फरजाना बेगम बोली थी। इन्हें अपनी बहू का बहुत ख्याल था। शरी बेटा देखो, मैं तुम्हें रोकूंगी हरगिज़ नहीं, नून पर तुम थोड़े दिन के लिए उसे टाल नहीं सकते किया। सादिया बेगम ने भी इस गुफ्तगू में हिस्सा लिया था, जबकि सिकंदर साहब और माही खामोश तमाशाई बनकर ये सारा मंजर देख रहे थे। माही उस वक्त के ज़ब्त के मराहिल से गुजर रहा ये थी, ये इसके और इसके रब के सिवा कोई नहीं जानता था। पर वो भी शहरियर सिकंदर अली ख़ान की बीवी थी, वो भी अपने जज्बात छुपाने में माहिर हो गई थी। अब इसके चेहरे से इसके जज्बात का कोई दूसरा बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता था। बाकी सब लोग खामोशी से उनकी गुफ्तगू सुन रहे थे। अम्मी जान, चची जान, मेरा फ़र्ज़ मेरे लिए सबसे अहम है। और रही बात माही की, तो माही को मैं समझा चुका हूँ, वो इंशाअल्लाह बिल्कुल भी परेशान ना यह होगी और इसको मेरे मिशन पर जाने से कोई मसला नहीं है। आप ही इंशाअल्लाह मेरी सलामती के लिए दुआगो रहीं। शहरियर ने बड़े प्यार से उन दोनों के हाथ थाम कर उन दोनों को समझाया था। इंशाअल्लाह इस मिशन में भी फ़तह हमारी पाकिस्तान फ़ौज की ही होगी। वो अपनी आंखों में पुख्ता अज़्म की चमक लिए बोला था। इंशाअल्लाह बेटा, खुदा तुम्हारा हामी वाव नासिर हो। बी जान, सादिया बेगम और फरजाना बेगम तीनों एक साथ बोली थीं। बाकी सीन बेहाजरीन ने इंशाअल्लाह बोला था। शहरियर ने मुस्कुरा कर एक दफ़ा अपनी फैमिली को देखा था। वो नहीं जानता था अब वो दोबारा अपनी फैमिली को देख सकेगा भी या नहीं। कुछ ही देर बाद इसकी फ़्लाइट का टाइम हो गया था। सिकंदर साहब खुद इसको एयरपोर्ट में छोड़ आए थे, क्योंकि बाकी सब घर वालों को यही पता था कि वो अपना ये मिशन भी पाकिस्तान में ही कंप्लीट करेगा, लेकिन किसी को भी इस मिशन की सारी तफसीलात नहीं मालूम थीं। शहरियर को खुदा हाफिज़ कहने के बाद वो सीधा अपने कमरे में आई थी। कमरे में आकर इसका ज़ब्त एक दफ़ा फिर से टूट गया था, लेकिन उसने जल्दी खुद पर काबू पा लिया था, क्योंकि शहरियर जाने से पहले माही को बहुत सी हदा याद दे करके गया था। उसे समझा के गया था कि फ़ौजी की बीवी होने के नाते उसे अब बहुत मजबूत और साबित कदम रहना था, पर कौन जाने अभी उसे कितनी आजमाइशों से गुजरना है। ज़िंदगी इम्तिहानात और आजमाइशों का नाम है, और माही ने अपनी असल ज़िंदगी तो अब गुजारनी थी। Underscore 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 underscore. Shahryar ने वहां पहुंचकर सारे इंतजामात खुद संभाल लिए थे। वो इस संजीदा मामले में किसी की भी मदाखलत नहीं चाहता था। वो अभी अपने ऑफिस के कमरे में बैठा हुआ था जब इसका मातहत आया। अस्सलामु अलैकुम सर, हमज़ा ने आते ही सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम जी, बताएं अभी तक आपको कितनी इन्फॉर्मेशन मिली? शहरियर इन सब से बहुत ही फॉर्मल लहजे में बात करता था। सर अभी तकलीफ सीन ग्रुप के सरबराह का इतना ही पता चला कि इसको बिग बॉस के नाम से जाना जाता है, लेकिन इसके ठिकाना का अभी कुछ इल्म नहीं हो सका। बाकी मालूमात हासिल कर रहे हैं। हमज़ा ने सारी मालूमात जो अभी तक इसको मालूम थी वो शरी तक पहुंचा दी थी।
बहुत खूब, मैं चाहता हूं कि हम जल्द अज जल्द इसके बारे में सारी मालूमात इकट्ठी कर लें। मैं जानता हूं कि उसमें बहुत वक्त लगेगा, लेकिन हमें साबित कदम रहना है और अपने मकसद में कामयाब होकर ही वापस अपने वतन लौटना है। जी सर, इंशाअल्लाह। हमज़ा ने उसे सलीवट किया था और वापसी की राह ली थी। माही अब अस्पताल में जॉब करने लगी थी। वो अपनी ज़िंदगी में काफ़ी मसरूफ़ हो गई थी। इसे अक्सर रात को नाइट ड्यूटी के लिए भी बल्ला लिया जाता था और शायद ये मसरूफियत इसके लिए अच्छी थी, क्योंकि वैसे वो शरी से बहुत उदास हो जाया करती थी। आज भी इसकी नाइट ड्यूटी थी। वो ड्यूटी करके फारिग हुई तो फिर उसे घर जीम आने का ख्याल आया था। उसने अपने बैग से फ़ोन निकाला और अरमान को कॉल मिलाई थी। हेलो, अरमान की नींद में डूबी हुई आवाज़ आई थी। यूँ महसूस हो रहा था जैसे वो बहुत गहरी नींद सोया हुआ था और इस फ़ोन कॉल ने उसकी नींद में खलल डाल दिया था। हेलो अरमान, मैं फारिग हो गई हूँ, तुम प्लीज़ मुझे अस्पताल से वापस ले आओ। माही ने अपना फ़ोन करने का मकसद बताया था। ओके भाभी, आ रहा हूँ, अरमान ने इतना कहकर फ़ोन बंद कर दी था। माही अब वहाँ बैठी इंतज़ार कर रही थी। वो वेटिंग रूम में बैठी हुई थी और वहाँ से बिल्कुल सामने उसे एक आइसक्रीम की शॉप नज़र आ रही थी। आइसक्रीम की शॉप को देखकर बहुत सी खूबसूरत यादों ने उसे आ घेरा था। वो वक्त जब शरी उसे दुल्हन की रूप में आइसक्रीम खाने के लिए ले गया था। वो बेइख्तियार उठी थी और ना जाने कब उसने अपने लिए वहाँ पर एक आइसक्रीम का ऑर्डर भी दे दिया था। वो आइसक्रीम खाते हुए बहुत से खुशगवार पलों में खोई हुई थी जब उसे ज़ोर से किसी ने बाजू से हिलाया था। इसने घबरा कर नज़र उठाकर देखा तो सामने अरमान गुस्से से उसी को ही घूर रहा था। अरमान ने माही का फ़ोन बंद किया और फ्रेश होकर ये गाड़ी निकाल कर माही को लेने चला गया था, लेकिन वहां जाकर इसका दिमाग घूम गया था जब पूरे हॉस्पिटल में ढूंढने के बाद भी उसे कहीं भी अपनी भाभी नज़र न आई। आधे घंटे बाद जब उसे माही नज़र न आई तो वो घर रे जाने के लिए वापस गाड़ी में आया था। गाड़ी में बैठकर इसकी नज़र सामने मौजूद आइसक्रीम पार्लर पर पड़ी थी। वहां पर पहली ही टेबल में इसकी भाभी बड़े मज़े से आइसक्रीम खाने में मसरूफ़ थी। वो अपना सर पकड़ कर रह गया था। वो फौरन वहां गया और जाकर माही को ज़ोर से हिलाया था। भाभी क्या करती हैं आप? ये सुबह सुबह आइसक्रीम कौन खाता है? मैं आधे घंटे से आपको ढूंढ कर खवार हो रहा हूँ और आप यहाँ हैं। अरमान गुस्से लीक नून मध्यम लहजे में बोला था, क्योंकि इस वक्त आइसक्रीम पार्लर में सिर्फ वही एक आइसक्रीम खाने के लिए मौजूद थी। ओ सॉरी, मुझे बिल्कुल भी टाइम गुजरने का पता ही नहीं चला, चलो चलते हैं। माही ने फ़ौरन शर्मिंदा हुई थी क्यों नका वो वाकई ही बेखबरी के आलम में इतना टाइम वहीं गुजार चुकी थी। जी भाभी चलें, वरना लोग यहाँ आपको सुबह सुबह आइसक्रीम खाने के चक्कर में मशकूक नज़रों से देख रहे हैं। अरमान ने उसे इत्तला दी थी। मुझे ये हे लोग मशकूक नज़रों से देखकर भी दिखाएं, मुंह तोड़ दूंगी सबका। इन्हें नहीं पता कि मैं फौजी की बीवी हूँ। माही की आंखों में उस वक्त चमक आई थी। वो अरमान ने तो नहीं देखी थी, पर अगर शरी होता वो ज़रूर इसे देखकर खुश हो जाता। भाभी ऐसा करते हैं, घर बाद में जाएंगे, पहले मैं आपको इधर माइक और स्पीकर ला देता हूँ, आप पहले ऐलान कर लें कि आप फौजी की बीवी हैं।
फिर बाद में आराम से घर चले जाएंगे, ठीक है? हाँ बहुत अच्छा आइडिया है अरमान, जल्दी करो। माही फ़ौरन खुश होते हुए बोली थी। उफ भाभी मैं मजाक कर रहा हूँ, चले घर अब। अरमान जलकर बोला था। ओके चलो, मैं भी तो कब से यही कह रही हूँ कि घर चलते हैं, तुम ही ऐलान करवाने के चक्कर में पड़ रहे हो। माही अपने स्टाइल में बोलकर आगे बढ़ गई थी, जबकि पीछे अरमान ने शिकर किया था कि माही को बलाखर बात समझ में आ गई थी। अस्सलामुअलैकुम शेरी सर, फ़ोन हमज़ा का था। वालेकुम सलाम, बताओ हमज़ा क्या खबर है अभी तक? शेरी ने साथ ही पूछा था। जी सर, अभी अभी खबर मिली है कि बिग बॉस ने पाकिस्तान से कुछ बच्चे मज़ीद मंगवाए हैं और वो हर दफ़ा मुख्तलिफ नंबर से अपने बे नदों से राब्ता करता है ताकि किसी दूसरे को उसके नंबर्स का इल्म ना हो सके। ओके ओके, बस ये आखिरी दफ़ा है जब उसने ये बच्चे मंगवाए हैं, वो किसी को भी अपने मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। शहरियर की आवाज़ उभरी थी। यस सर, और मालूमात मिलते ही आपको इन्फॉर्म करता हूँ मैं। हमज़ा की आवाज़ आई थी। ओके अल्लाह हाफिज़, ये कहकर उसने फ़ोन डिस्कनेक्ट कर दिया था। Underscore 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 underscore. Sherry अपने ऑफिस में बैठा कुछ देर पहले भेजी जाने वाली ईमेल पढ़ रहा था जब उसे उसके मातहत हमज़ा की कॉल आने लगी। अस्सलामुअलैकुम सर, हमज़ा की आवाज़ उभरी थी। वालेकुम सलाम, हाँ बोलो, मैं अभी तुम्हारी भेजी हुई ईमेल आई ही चेक कर रहा था। जी सर, बे री मुश्किल से बिग बॉस की कॉल की रिकॉर्डिंग मिली थी। वो अपने किसी भी बंदे से दस सेकंड से ज़्यादा बात नहीं करता। उस बार उसने अपने सारे साथियों को बहुत सख्ती से अहकामात दिए हैं जिसकी वजह से मैं ये कॉल रिकॉर्ड करने के काबिल हो सका। हमज़ा, तुम्हें इसके बारे में जितनी भी मालूमात मिले तुमने मुझे फ़ौरन इन्फॉर्म करना है। उसके बारे में हमें हर छोटी से छोटी बात का इल्म होना लाजमी है। यस सर, मैं दिन रात उसी के बारे में इन्फॉर्मेशन ढूंढने में लगा हुआ हूँ। इंशाअल्लाह इसके ठिकाने के बारे में भी जल्द ही हमें इल्म हो जाएगा। वेरी गुड, मुझे तुमसे ऐसी ही उम्मीद थी। Thank you sir, I will do my best. Mahi आज अपने हॉस्पिटल के वार्ड में रावण लगा रही थी, तभी एक पेशेंट के बेड के करीब उसे शोर शराबा सुनाई दिया। वो आगे बढ़ी और बेड के पास जाकर रुक गई। बेड पर एक बीस से पच्चीस साल की खूबसूरत सी लेडी थी। वो अपनी बीमारी की वजह से बिल्कुल से रद रंग की दिखाई दे रही थी। तकलीफ के आसार इसके चेहरे पर नुमायां थे। वो बहुत मायूस लहजे में कह रही थी, बस अब ज़िंदगी मुझे और मोहलत नहीं देना चाहती। मैं चाहती थी मैं भी लोगों की तरह अपनी ज़िंदगी को जीऊँ, इसकी रंगीनियों को देखूं, पर मैं क्या करूं, इस बीमारी की वजह से मैं अपनी जान से हाथ धो बैठूंगी। मुझे तुम्हारे इस बड़े वसी व अरीज़ अस्पताल का एक भी माहिर से माहिर डॉक्टर नहीं बचा सकता। बस अब ज़िंदगी ख़त्म हो ने वाली है मेरी। इंसान की सारी ख्वाहिशें लामहदूद हैं और वो लाहासिल ही रहती हैं, वो कुछ भी कर ले। माही को इसकी मायूस बातें सुनकर माजी का एक वाक़या याद आया था जब वो अपने टेस्ट में पहली दफ़ा फेल हो गए थे।
थी। वो हमेशा से ही अपने तमाम टेस्ट और इम्तिहानात में ए प्लस ग्रेड लेकर पास होती थी। ज़िंदगी में पहली दफ़ा वो अपने टेस्ट में फेल हुई थी, उसे नाकामी हुई थी। उस वक्त वो बहुत मायूसी से अपने घर के लॉन में बैठ ये हुई थी और आंसू बहा रही थी। घर के अंदर जाता शरी इसे देखकर वापस मुड़ा था और लॉन की तरफ इसके साथ आके बैठ गया था। माही के तेज़ी से बहते हुए आंसू इसकी निगाहों से छप ना सके थे। क्या हवा है माही, रो क्यों रही हो? कुछ नहीं हुआ, तुम जाओ यहाँ से। शहरियर ने उसकी सुर्ख होती नाक और सुर्ख आंखों को देखा था। चलो बताओ शाबाश, मुझे नहीं बताओगी तो और किसको बता के अपना दिल हल्का करोगी? मैं आज first time in my life अपने टेस्ट में फेल हो गई हूँ। वो रोनी सूरत बनाए कह रही थी। तो इसमें रोने वाली कौन सी बात है, एक टेस्ट ही तो था। नहीं शरी, वो सिर्फ एक टेस्ट नहीं था। अब मैं कभी ये नहीं कह सकूंगा ये कि मैं हमेशा टेस्ट में ए प्लस ग्रेड लेकर पास होती हूँ। तो इसमें क्या है ना कहना। शरी, तुम्हें मजाक लग रहा है। मैं नहीं बोलती, मुझे तुमसे बात नहीं करनी। उफ माही, अच्छा चलो मेरी बात सुनो। हाँ बोलो। क्या तुम टाइम रिवर्स करके दोबारा से जाकर टेस्ट में ए प्लस ग्रेड लेकर आ सकती हो? नहीं, भला ये कोई कैसे कर सकता है? हाँ तो यही बात तुम्हें समझ नहीं आ रही। अगर इंसान अपनी गलतियों और कोताहियों को वक्त पीछे करके सही कर सकता होता तो आज हर इंसान परफेक्ट होता। पर दुनिया के वाहिद परफेक्ट इंसान हज़रत मोहम्मद ही थे। इसलिए इस बात पर अफसोस करने से अच्छा है कि हम आने वाले वक्त के लिए बेहतर तौर पर तैयार हो सकें। हाँ तुम सच कह रहे हो, और वैसे भी माजी को सोचकर अपना हाल और मुस्तकबिल ख़राब नहीं करते। पर मुझे अब ऐसा लग रहा कि कभी भी अपने टेस्ट में अच्छे नंबर्स नहीं ले सकूंगी। माही बेवकूफ़ लड़की, कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह की रहमत से मायूसी कफर है। पर मैं क्या करूं, मैं आज मेहनत करने के बावजूद फेल हुई हूँ। तो इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम मेहनत करना ही छोड़ दो। शरी, तुम नहीं समझोगे क्योंकि तुम्हारे साथ कभी यूं हुआ नहीं हुआ। नहीं माही, ज़रूरी नहीं कि जो आपके साथ हवा ना हो वो आप समझ ना सकें। तुम मायूस ना हो क्योंकि ज़रूरी नहीं कि अगर एक टेस्ट ख़राब हो गया तो आगे के भी सारे ख़राब होंगे। अब देख हो, एक किसान सारा साल मेहनत करता है, लेकिन अगर इसके खेत पानी या किसी दूसरी चीज़ की कमी के बायस तबाह हो जाए तो वो क्या कर सकता है सिवाय परेशान होने के। पर वो भी बेबस होता है, वो कुछ भी नहीं कर सकता इस मामले में। ये सब अल्लाह ताला की मर्ज़ी होती है, वो जो चाहते हैं वैसा ही होता है। इंसान एक बेबस मखलूक हैं, इसलिए हमें वो चीज़ें जिनको अब हम दोबारा से सही नहीं कर सकते उन पर अफसोस करने की बजाय आगे आने वाले वक्त के लिए बेहतर तौर पर तैयार होना चाहिए। हाँ शरी, तुम सही कह रहे हो, हमें बिल्कुल भी मायूस नहीं होना चाहिए।
तुम तो बहुत अक्लमंद हो गए हो, मुझे समझ आ गया। क्या बादाम खाने शुरू कर दिए हैं? नहीं गॉड गिफ्टेड सलाहियतें भी होती हैं कुछ। और तुम अब आंसू साफ करो, कुछ आंसू संभाल कर रखो। लड़की किया अपनी रुखसती पर रोना नहीं तुमने, तुम कभी नहीं सुधर सकते। मेरी रुखसती की फिक्र तुम नहीं करो, जा रही हूँ मैं। ओड़े मेरा इनाम तो देती जाओ। कौन सा इनाम? माही ने उसे हैरत से देखा था। ओड़े तुम्हें कुछ समझाना कोई आसान काम नहीं है। शरी तुम ना कभी भी नहीं सुधर सकते। माही मुंह बनाकर कहकर अंदर भाग गई थी। माही ने आगे बढ़कर इस खातून का हाथ पकड़ा और साथ रखे स्टूल पर बैठ गई। आप अपनी ज़िंदगी से मायूस इस कदर हो चुकी हैं कि अब आपको ये नज़र नहीं आ रहा कि आगे आपके लिए अल्लाह ताला ने बहुत सी खुशियाँ लिख ये हैं। आप इस बीमारी से इस कदर मायूस हैं कि आपके लिए आने वाले वक्त के लिए कोई चारम नहीं रह गया। वो खातून हैरत से माही का चेहरा तक रही थी, जबकि माही ने मुस्कुरा कर उनको देखा था और शरी की सारी बातें बे हद प्यार और नरमी से इन्हें समझाई थी और वो भी समझ गई थी कि अल्लाह ताला का निज़ाम सबसे बेहतरीन है और बेशक वो जानता है कि हमारे लिए क्या बेहतर है और उसने हमारी किस्मत में सबसे बेहतरीन ही लिखा है। शहरियर अभी अपने सेफ हाउस में पहुंचा था जब इसके फ़ोन में कॉल आने लगी। कॉल हमज़ा की थी। वो सोफे पर बैठा और कॉल रिसीव की। हाँ हमज़ा, बताओ क्या खबर है? सर, जो मैंने आपको इस दिन कहा था कि बिग बास नून ये पाकिस्तान से मज़ीद बच्चे मंगवाए हैं। इसकी कॉल रिकॉर्डिंग से साबित हो रहा है कि उसने अपने बंदों को ये आर्डर्स दिए हैं कि वो जल्द अज जल्द बल्कि कल ही इन बच्चों को अपने यहाँ वाले मखसूस अड्डे पर बुला लेगा। इस काफ ये लिए हमें जल्द ही कोई कार्रवाई करनी पड़ेगी। हमज़ा ने उसे तमाम मालूमात से आगाह किया था। ठीक है, उसका भी कोई बंदोबस्त करता हूँ मैं अभी। हमज़ा से बात करने के बाद उसने फ़ौरन कर्नल जहांगीर शाह को कॉल मिला अथी जो कुछ ही सेकेंड्स में उठा ली गई थी। हाल अहवाल पूछने के बाद वो सीधा असल बात पर आए थे। जी बताएं, आपकी प्रोग्रेस कहाँ तक पहुंची? सर, वो बिग बास पाकिस्तान से बच्चे मंगवाने के चक्करों में और उसने कल का दिन ही डिसाइड किया है। मशकूक जगहों के नाम मैंने आपको ईमेल कर दी है, आप वहां की चेक पोस्ट को मज़ीद सख्त करवा दें। वहां पर ड्यूटी पर मौजूद तमाम अफसरान को मज़ीद सख्त हिदायत दें और इन्हें मोहतात होने का कह डाल या इंशा अल्लाह वो अब अपने बदतरीन मकासिद में कभी कामयाब नहीं हो सकेगा। इंशाअल्लाह मैं सबको हिदायत दे देता हूँ, तुम लोग भी अपनी ड्यूटी मज़ीद मोहतात होकर करो। वो कोई आम बंदा नहीं है, वो बहुत से दहशतगर्द तंज़ीमों में साथ काम कर रहा है और वो तुम लोगों के बारे में भी जल्द ही मालूमात हासिल कर लेगा, इसलिए मज़ीद मोहतात रहो। ओके सर, मैं अब फ़ोन रखता हूँ। अलविदाई कलमात कहकर फ़ोन बंद कर दी गया था। Underscore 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 underscore. रात के आखिरी का हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था, सिवाय छोटी छोटी मखलूक़ात की आवाज़ों के और कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। ऐसे में एक ट्रक जो बाहर से काफ़ी खस्ता हाल दिखाई दे रहा था वो चेक पोस्ट के करीब जा रहा था। इसके आगे की ड्राइविंग सीट पर ड्राइवर और इसके साथ एक आदमी बैठा था जो सिगरेट पी रहा था। वो लोग अब चेक पोस्ट के करीब पहुंच चुके थे। चेक पोस्ट पर ड्यूटी पर सात अफराद मौजूद थे जिन्होंने इन्हें रोक लिया था। साहब बाहर निकली, आपकी गाड़ी की तलाशी लेनी है। एक अफसर उनके करीब आया था। अगर मैं ना करने दूं तो? इनमें से एक आदमी इंतहाई बदतमीज़ी से बोला था। देखिए मिस्टर, शराफत से चेकिंग करवा लें, हमें ज़बरदस्ती करने पर मजबूर ना करें। अफसर फिर भी उनका लिहाज कर रहा था। वो सब अफसर्स उनको मशकूक निगाहों से देख रहे थे। इनमें से दो अफराद उन दोनों आदमियों से निगाह बचाकर ट्रक के पीछे के हिस्से पर जा पहुंचे थे और छानबीन शुरू कर दी थी। बज़ाहिर तो वहां सिर्फ सामान पड़ा हुआ था, पर तलाशी लेते हुए एक अफसर को सामान के पीछे एक कमज़ोर सा इंसानी बाजू दिखाई दिया था, जिसे बहुत अच्छी तरह छुपाने की कोशिश की गई थी। बस ये देखकर तमाम सामान नीचे उतार दिया गया था। अब जो मंजर सबके सामने था, इसे देखकर इंसानियत भी शर्मिंदा हो गई थी। अंदर बीस से पच्चीस बच्चे थे, जिनमें बच्चियां भी शामिल थीं और उन सब की हालत नहायत अबतर थी। इन्होंने बड़ी एहतियात से तमाम बच्चों को नीचे निकाला। वो सभी बच्चे बहुत सहमे हुए थे। एक अफसर बाकी के अफसरान को इशारा कर चुका था। ये वही ट्रक था जिसमें पाकिस्तानी मासूम बच्चे स्मगल करके अफगानिस्तान भेजे जाने थे। चलो तुम दोनों अब बाहर निकलो, तुम्हारा खेल अब ख़त्म हुआ। एक अफसर गज़बनाक आवाज़ में बोला था। वो दोनों आदमी बाहर निकल आए थे और अपने बंदूक अफसर्स की तरफ की। ओए गाली, अगर अपनी और अपने उन बंदों की जान सलामत चाहता है तो हमें जाने दे, वरना अंजाम का तो खुद जिम्मेदार होगा। जी जैसा आप कहीं, एक अफसर बोला था, जबकि पीछे के तमाम अफसरान हल्के से मुस्कुरा दिए थे। जो अंदर बैठते हुए वो दह आदमी नहीं देख सके थे। ट्रक को आगे जाने दिया गया था। वो आदमी हैरत से इन्हें देख रहे थे। फिर वो आगे बढ़ गए। कोई पाँच मिनट ही गुजरे होंगे जब एक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ आई थी और सभी अफसर सजदा रेज हो गए थे। वो आज अपने मिशन में कामयाब हो चुके थे। अस्सलामुअलैकुम कर्नल सर। वालेकुम सलाम, क्या खबर है जवान? चेक पोस्ट पर सही तरह ड्यूटी की और ट्रक पकड़ा गया। वो शायद एक अच्छी खबर ही सुनना चाहते थे और अफसर ने उनकी ये चाहत पूरी की थी। जी सर, अभी दस मिनट पहले ही ट्रक आया था और वहां से हमने सब बच्चों को जिंदा सलामत बाहर निकाल लिया था। इनमें बीस से पच्चीस की तादाद में बच्चे शामिल हैं जिनकी हालत बहुत ही ख़राब है। वो दो आदमी थे और इस बात का यकीन कर लेने के बाद कि ये वही ग्रुप है, हमने इनकी ट्रक के नीचे एक टाइम बॉम्ब फिक्स कर दिया था और इन्हें जाने की इजाज़त दी थी और खुशी खुशी गए और पूरे पाँच मिनट बाद एक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ आई थी। Good job officers, colonel Jahangir की आवाज़ से खुशी जाहिर हो रही थी। Thank you sir. थोड़ी सी मज़ीद बात करके कर्नल ने फ़ोन बंद कर दिया था और साथ ही शहरियर को फ़ोन मिलाकर खुशखबरी सुनाई थी।
बहुत मुबारक हो सर आपको, हम अपने पहले कदम में कामयाब हुए हैं। हाँ, अगर तुम बर वक्त इत्तला ना देते तो ये कभी भी मुमकिन ना होता। शाबाश जवान, मुझे तुम पर फ़ख्र है। Thank you sir. Hamza Ali speaking, pick up the call, it's urgent. Shahryar अभी अपने बेड पर लेटा ही था जब उसे व्हाट्सएप पर एक वॉइस मैसेज रिसीव हुआ। इसने फ़ौरन हमज़ा को कॉल मिलाई थी। हाँ हमज़ा बोलो, क्या खबर है? सर एक गुड न्यूज़ है कि बिग बॉस को इत्तला मिल गई है कि इसके आदमियों को मार दिया गया है और साथ ही ये कि जो बचे उसने मंगवाए थे वो अब इस तक नहीं पहुंच सकेंगे। और एक और बुरी खबर है, वो तो उसको जल्द या बदीर इल्म हो ही जाना था। खैर तुम बुरी खबर बताओ, शेरी ने पुरसुकून लहजे में पूछा था। सर वो ये कि इसको आपके बारे में इल्म हो गया है कि यहाँ पर आपके अंडर पाकिस्तानी टीम मौजूद है जो कि बिग बॉस के मकासद को नाकाम बनाना चाहती है। हमज़ा की आवाज़ घबराई हुई थी। हमज़ा मेरे भाई, इसमें घबराने की बात नहीं है, उसे इस बात का इल्म हो ही जाना था। खैर अब मुझे ज़्यादा मज़ा आएगा क्योंकि मेरे दुश्मन को मेरे बारे में इल्म हो चुका है। सर आप इतनी आसानी से ये बात की से कह सकते हैं, आपको पता है वो बहुत ख़तरनाक बंदा है। हमज़ा अब भी परेशान था। कोई बात नहीं हमज़ा, मुझे पता है कि वो बहुत सी इंटरनेशनल दहशतगर्द तंजीमों के लिए काम करता है और मुंह मांगा मुआवजा कमाता है। आप ये सब कुछ जानते हुए भी इतने पुरसुकून हैं कि आपके इतने बड़े दुश्मन को आपके बारे में इल्म हो चुका है कि आप उन सबके पीछे हैं। हाँ मैं बिल्कुल पुरसुकून हूँ क्योंकि मेरे साथ मेरे माँ बाप, मेरे घर वालों और मेरी पूरी कौम की दुआएं हैं। इंशाअल्लाह हम कामयाब होकर ही लौटेंगे। इंशाअल्लाह सर। ओके, मैं अब थोड़ी देर आराम करना चाहता हूँ, तुमसे कल बात होगी। अल्लाह हाफिज़। शेरी ने इतना कहकर फ़ोन बंद कर दी था। इसके फ़ोन बिन डाल करते साथ ही एक और फ़ोन रिसीव हुआ था जो इसने हमज़ा की कॉल समझते हुए अटेंड कर ली थी। हेलो, हाँ हमज़ा, क्या बात है अब? हमज़ा नहीं, तेरा बाप बोल रहा हूँ, गाली। शेरी फ़ौरन सीधा होकर बैठा था। उसने एक नज़र मोबाइल पर देखा जहां उननोन नंबर नज़र आ रहा था। इसने फिर फ़ोन को कान के साथ लगाया। कौन बात कर रहा है? वही जिसके काम में तो बार बार टांग उड़ा रहा है। तुझे मैं कब से इग्नोर कर रहा हूँ, लेकिन तेरी अकल ठिकाने लगानी पड़ेगी। ओ अच्छा तो है, तो अपना नाम तो बता, क्योंकि तुझे बिग बॉस कहना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं। शहरियर यूं बोला था जैसे अपने किसी पुराने दोस्त से बात कर रहा हो। दूसरी तरफ बिग बॉस उसके इस लहजे पर झिला कर रह गया था। तो मुझे संजीदा नहीं ले रहा, तो मुझे आम बंदा समझ रहा है। तुझे पता भी है मैं तेरे साथ किया कुछ करवा सकता हूँ। बिग बॉस ने जैसे शहरियर को धमकी दी थी। मिस्टर, जब तक मैं तुम्हें अलिफ इजाज़त ना दूं तुम मेरे साथ कुछ भी नहीं कर सकते। और रही बात कि मैं तुम्हें आम बंदा समझ रहा हूं, तो हाँ मैं तुम्हें आम बंदा ही समझ रहा हूं।
बहुत जल्द तुम अपने अंजाम को पहुंच जाओगे और तुम अपने अंजाम को मेरे ही हाथों से पहुंचोगे इंशाअल्लाह। ये मुंह और मसूर की दाल। गाली अपनी औकात से ऊंचे ख्वाब ना देख, मुंह के बल गिरेगा तो। चल देख लेते हैं तुझ जैसा बदमाश जीतेगा या मुझ जैसा खुदा का मुजाहिद। शहरियर के इतना काफ हते साथ ही फ़ोन बंद हो चुका था। शहरियर ने फ़ोन पर देखा तो पूरे 20 सेकंड की कॉल हुई थी ताकि शहरियर कॉल सेंटर से इसके बारे में मालूमात ना निकलवा सके। Underscore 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 underscore. Bilal को फ़ौरन अंदर बुलाओ, मुझे इससे बहुत ज़रूरी काम है। बिग बास ने अपने एक आदमी को बोला था। जी बास, आपने बुलाया? बिलाल ने बिग बास के आलिशान कमरे में दाखिल होते हुए कहा था। इस कमरे में सिर्फ उसके भरोसा बंदों को आने की इजाज़त थी। हाँ बिलाल, तुमसे एक बहुत ज़रूरी काम था, आओ बैठो। बिग बास ने उसे एक तरफ बैठने की इजाज़त दी। ये लो नंबर, ये नंबर जिस किसी का भी है, मुझे इसके बारे में तमाम मालूमात चाहिए, समझ गए? उसका नाम शहरियर सिकंदर है और पाकिस्तान आर्मी में बहुत शोहरत रखता है, नया ही बंदा है, मुझे इसके बारे में सारी की सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए। जी बिल्कुल, मैं सारी मालूमात इकट्ठी कर कर आपको फ़ौरन इन्फॉर्म करता हूँ। बिलाल ये कहते साथ कमरे से बाहर जा चुका था, क्योंकि बिग बास को अपने कामों में ताखीर पसंद नहीं थी। शहरियर आराम की गर्ज से लेटा था, पर इसे कब से बेचैनी ने घेरा हुआ था। वो अजीब कसम की सोचों का शिकार था। उसे बार बार माही की याद सता रही थी। आखिर कार दिलो दिमाग की जंग से जान छुड़ाकर उसने माही के नंबर पर कॉल मिलाई। माही उस वक्त इशा की नमाज पढ़कर जाए नमाज पर बैठी अपनी और अपने घर वालों की, अपने और शरी की आने वाली ज़िंदगियों के लिए दुआएं मांगने में मसरूफ़ थी। अक्सर औकात उसे जाए नमाज पर बैठे बैठे वक्त गुजरने का पता ही नहीं चलता था। वो अभी भी दुआएं मांगने में मगन थी जब उसे फ़ोन की आवाज़ आई। जाए नमाज को संभाल कर रखती वो फ़ोन की तरफ मुड़ी थी। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो? अल्लाह का शुक्र है, तुम बताओ कैसे हो, काम कैसा जा रहा है? शहरियर की वहां जाने के बाद ये पहली फ़ोन कॉल थी। सब ठीक जा रहा है, तुम बताओ क्या कर रही थी? हाँ मैं अभी नमाज़ पढ़कर फारिग हुई, तुमने नमाज पढ़ ली? नहीं यार, अभी पढ़ने लगा था लेकिन थकन बहुत ज़्यादा थी इसलिए लेट गया। मिस्टर शहरियर सिकंदर, आपको इस बात का इल्म है ना कि नमाज पढ़ने से दिल और दिमाग को सुकून मिलता है और सारी थकन उतर जाती है? जी मिसेस शहरियर सिकंदर, मुझे इस बात का बखूबी इल्म है और मैं भी आपसे बात करने के बाद नमाज भी पढ़ लूँगा। फिक्र नहीं करें, नमाज पढ़कर ही दूसरा कोई काम करूँगा। ये तो अच्छी बात है। वो इतना कहकर खामोश हो गई थी। माही एक बात तो बताओ। हाँ पूछो बंदर। ये क्या बदतमीज़ी है माही, अभी तो तुमने तमीज़ से मेरे नाम लिया था और अब साथ ही बंदर कह रही हो।
हाँ तो पहले तो तुम्हें खुश करना था ना, मैंने कहा इतने दिन हो गए हैं तो तुम्हें खुश कर दिया जाए, अब ज़्यादा फ्री ना हो और बात पूछो क्या पूछ रहे थे। तुम कभी नहीं सुधर सकती बंदर की बंदरी। तुमने मुझे बंदरी कहा, शरी के बच्चे तुम्हें छोड़ूंगी नहीं मैं। बच्चों के बारे में हम बाद में सोचेंगे, अभी फ़िलहाल तो ये बताओ कि कि क्या पूछ भी लो अब। तुम मुझे याद तो नहीं कर रही गलती से। शरी देखो मैं बहुत अच्छी बची हूँ और गलतियाँ कम ही करने की कोशिश करती हूँ। पता था मुझे तुम एक नंबर की बदतमीज़ लड़की हो। थैंक यू, पर अब लाइफ टाइम तुम्हारी जिम्मेदारी हूँ। बोलो निभा लोगे बदतमीज़ लड़की की जिम्मेदारी? बाखुशी निभाऊंगा। वो ये सुनकर मुस्कुरा दी थी और रे उसने फ़ोन बंद कर दिया। शहरियर ने मुस्कुरा कर एक नज़र बंद हुई फ़ोन कॉल को देखा और फिर वज़ू करने के लिए उठ गया। सर ये कॉल वाला नंबर किसी शहरियर सिकंदर के नाम पर है, ये पाकिस्तानी है और पाकिस्तान आर्मी में जैसा कि आपने बताया था काम करता है। इसकी अभी नई नई शादी हुई है, अपनी नई नवेली दुल्हन को एक दिन बाद ही छोड़कर यहाँ आ गया है, यहाँ पर आपको पकड़ने के चक्करों में है। छोटी सी फैमिली में रहता है घर में, यह सबका लाडला है। इसके दो भाई हैं जो कि जुड़वा हैं। और नई नई शादी, बस इसकी कोई ना कोई कमज़ोरी पकड़नी थी। अब देख मैं इस गाली का क्या हश्र करता हूँ। तुम ऐसा करो नंबर मिलाओ इसका। बिलाल ने इसके काफ हने पर नंबर मिला दिया था। अब बिग बास अपने आरामदेह सोफे पर बड़ी शान से बैठकर शहरियर के फ़ोन उठाने का इंतज़ार कर रहा था। हेलो, इस दफ़ा भी बिग बास ने एक नए नंबर से कॉल मिलाई थी। सुना है तेरी गाली बीवी तुझे बड़ा याद करती है, तो अपने प्यारे गाली घर वालों का लाडला है। हो सकता है इंतज़ार करते करते तेरी बीवी अपना दम तोड़ जाए। हो सकता है उसके मरने का वक्त करीब आ गया हो और इसकी मौत का ये मुबारक काम मेरे ही हाथों हो। बकवास बंद कर अपनी, मेरी बीवी और घर वालों का नाम अपनी नापाक ज़बान से मत निकाल। शहरियर उस वक्त ज़ब्त की इंतहा पर था। देख लड़के तो अभी नया नया इस फील्ड में आया है, मैं तुझे बड़ी दफ़ा मोहतात रहन ये का कह चुका हूँ, लेकिन तेरी अकल में कोई बात नहीं जल्दी आ रही। अभी भी तुझे ऑफर देता हूँ, पाँच करोड़ ले ले और मेरे कामों में टांग अड़ाना छोड़ दे। तूने पाकिस्तान को और पाकिस्तान की अफवाज को समझा किया हुआ है। हम अपने मुल्क की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ के एवज़ पाँच करोड़ रुपए लेंगे। शहरियर गुस्से से धाड़ा था। अच्छा मेरी जान गुस्सा क्यों कर रहा है, चल दस करोड़ ले ले और जान छोड़ अब मेरी। तुम डरो इस वक्त से जब तुम्हारा गिरेबान मेरे हाथ में होगा और तुम अपनी आखिरी सांसें ले रहे होगे। बेटा बिग बास मुझे ऐसे ही नहीं सारे कहते, तो अभी बच्चा है जानता नहीं मुझे। मुझे तेरे बारे में जानने की ज़रूरत भी नहीं। और साथ ही शहरियर ने फ़ोन बंद कर दी। अलिफ था क्योंकि उसने आज कॉल तीस सेकंड से ज़्यादा कर ली थी और शायद बिग बास को भी गुस्से में बातें करते इस बात का इल्म ही नहीं हो सका था। अब शहरियर का काम और भी आसान हो गया था। शहरियर फ़ोन कॉल बंद कर ये गिरने के से अंदाज में बेड पर बैठा था और फिर गुस्से में सारे तकिए नीचे फेंक दिए थे।
इस गलीज़ आदमी की इतनी हिम्मत भी कैसे हुई कि उसने अपनी नापाक ज़बान से शहरियर के प्यारे घर वालों, इसके अपनों का नाम लिया था और इन्हीं के बारे में गंदे अल्फाज बोले थे। इसने हमज़ा को कॉल मिलाई थी। हमज़ा, कल मुझे हर हाल में बिग बॉस के बारे में सारी तफसीलात चाहिए, इसके अंदर कितने आदमी काम कर रहे हैं और वो आगे का क्या पे लोन कर रहे हैं और इसके ठिकाने के मुतालिक मुझे सारी मालूमात चाहिए। कल सुबह मुझे मेरे टेबल पर रिपोर्ट मिल जानी चाहिए और मैं तुम्हें ये नंबर सेंड कर रहा हूँ, उसकी मुकम्मल तफसील निकलवाओ। इसने ये कहकर हमज़ा की कहा ये भी बात सुने बगैर ही सारे अहकामात दे दिए थे और साथ ही बिग बॉस का नंबर भी दिया था जिससे उसने थोड़ी देर पहले कॉल की थी। Underscore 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 underscore. तपती धूप में दोपहर के वक्त जब मखलूक खुदा अपने कामकाज से वक्फा लेकर आराम करने में मसरूफ़ थी, उस वक्त खुदा के चंद मुजाहिद ऐसे भी थे जो वतन अजीज़ की हिफाजत व सलामती के लिए अपना आराम भुलाए बैठे थे। शहरियर सिकंदर उस वक्त अपने दफ्तर में मौजूद था और हमज़ा समेत बाकी टीम भी इसके साथ खुसूसी मीटिंग में शरीक थी। हाँ हमज़ा, मैंने तुम्हें कल बिग बॉस के बारे में तमाम मालूमात इकट्ठी करने का कहा था, बोलो क्या खबर है? जी सर, मैंने पता करवाया है बिग बॉस नौशाख के पहाड़ी सिलसिलों के दाल रमियन एक सुनसान से घर में रहता है जो बाहर से खंडर नुमा लगता है, पर अंदर से वो घर जदीद आराइशों से भरा पड़ा है। बिग बॉस अपने ख़ास बंदों के साथ रह रहा है। इसके दो सबसे पुराने और भरोसामंद बंदे पाकिस्तान में ट्रक वाले धमाके में मारे जा चुके हैं। हमज़ा ने अब तक की तमाम मालूमात से आगाह किया था। वेरी गुड। और इसकी फैमिली? इसकी फैमिली अमेरिका में मुकीम है, जिनमें उसकी बीवी और दो बच्चे शामिल हैं। खैर, इसकी फे यमली का इसके जराइम से कोई ताल्लुक़ नहीं, इसलिए हमारी लड़ाई में सिर्फ बिग बॉस और इसके साथियों से है जो इन जराइम में इसके साथ पेश पेश होते हैं। यस सर। इसके अलावा कल पाकिस्तान में जहरीली मंशियात भिजवा रहा है। इसके पांच बंदे एक सुनसान से इलाके में बाकी साथियों को मार देंगे जो कि इसे लेकर पाकिस्तान रवाना हो जाएंगे और यूं वो पाकिस्तान में मासूम शहरियों को इसकी लत लगाएंगे। सर, फिर तो हमें कल ही कोई अहम कदम उठाना होगा, हम उसको उसके ख़तरनाक मकासद में कामयाब नहीं होने दे सकते। फ़हद जो कि इनकी टीम का एक अहम हिस्सा था, वो पुरजोश होकर बोला था। बिल्कुल फ़हद, पर उस वक्त हमें जोश से नहीं बल्कि होश से काम ली न है, हमें एक इंतहाई उम्दा मंसूबा बनाना होगा। शहरियर बोला था। सर, आपके पास कोई आइडिया है? जी मेरी बात आप सभी गौर से सुनिए, इंशाअल्लाह कल हम अपने मकसद में हर हाल में कामयाब होंगे। शहरियर ने सबको कल के जाने वाले ऑपरेशन के बारे में समझा दिया था और अब सब कल सुरखरू होने का इंतज़ार कर रहे थे।
आज फारा और मशी का ऑफ था, इसलिए इन्होंने मिलकर माही के घर जाने का प्लान बनाया था। अब वो दोनों नूनहुन्ना माही कमरे में बैठकर माही का सर खा रही थीं। फारा और मशी अपनी तरफ से मौजूदा हाल के सबसे दुखी तरीन गाने गाकर माही को परेशान करने की पूरी कोशिश कर रही थीं। डोरियां वध गया, पलक नो जिफक गया। मशी ने अपनी तरफ से बेहतरीन गाया था, जबकि माही ने अपने कानों पर हाथ रख लिए थे। मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता, तड़पता है ये दिल लेकिन ये आही भर नहीं सकता। इस दफ़ा फारा ने गाया था, वो भला मशी से कैसे पीछे रह सकती थी। चुप कर जाओ तुम दोनों, माही गुस्से से चीखी थी, क्योंकि अगर वो आराम से बोलती तो उन दोनों की ऊंची आवाज़ों के सामने इसकी आवाज़ दब जानी थी। क्यों जी, आज इतने दिनों बाद तो मौका मिला है ये तुम्हें तंग करने का। वैसे भी तुम्हारी शादी में तो तुम्हारे दूल्हा साहब ने हमें हमारी डेमानत के मुताबिक पैसे भी नहीं दिए और वो सुकून वाला बदला भी तो पूरा करना है अभी, है ना मशी? तो शरी के बदले उसी से लेना जब वो आएगा, अभी मेरी जान छोड़ो। माही गुस्से से बोली थी। ना जी ना, आज ही तो मौका मिला है, अब इस मौका से भरपूर फ़ायदा उठाना चाहिए। शर्म तो नहीं आ रही ना तुम दोनों को? बिल्कुल भी नहीं। फारा और मशी एक सीन अद बोली थी और साथ ही अगला गाना शुरू कर दिया था। अगर तुम साथ हो। मिस्सी के बाकी हिस्सा इसके मुंह में ही रह गए थे, क्योंकि माही ने एक तकिया जोर से इसके मुंह पर मारा था और निशाना बिल्कुल सही से लगा था। रुको तुम्हें मैं बताती हूँ। मशी भी अपना बदला लेने के लिए माही की तरफ भागी थी, पर अफसोस, फारा पहले ही मौका देखकर मशी की मेहनत से की हुई फिश टेलर को माही के बेड के साइड टेबल के दराज के साथ जो कि लॉक था बांध चुकी थी। भागने की कोशिश करते हुए मशी का सर बुरी तरह से पीछे को झटका खा गया था और इसके बाल खींचे गए थे। आह, बचो तुम दोनों अब। माही और फारा कहकहा लगाती हुए भागकर लॉन में चली गई। यह थी कोई दस मिनट के बाद मशी भी वहां आ गई थी और उन दोनों से कोई भी बात के बगैर लॉन में रखे हुए बेंच पर बैठ गई थी। इसकी शक्ल से अंदाज़ा किया जा सकता था कि आप इसका मूड सख्त ऑफ है, क्योंकि दो घंटों की मेहनत के बाद उसने वो फिश टेलर बनाई थी और इस शरारत की वजह से इसके सारे बाल ख़राब हो गए थे। अब अपनी दोस्त को मनाना भी तो था, इसलिए माही और फारा इसके दाएं बाएं आगे बैठ गई थीं। सबसे महंगी है, चलती रहती है, रुकती नहीं। दोस्ती तेरी मेरी ऐसी दोस्ती, हाथ तेरे लिए, मेरे लिए, सबके लिए, दोस्ती हो हर जगह ऐसी दोस्ती। इस दफ़ा माही और फारा ने मिलकर ये गाना गाया था और गाना गाते हुए ये मशी को बराबर तंग भी करती रही थीं। मशी भी पहले मुंह बनाकर उन दोनों को देखती रही और फिर हंस पड़ी थी। आज वो सब एक इंतहाई अहम मकसद को पूरा करने जा रहे थे। इन सब ने मिलकर एक ऐसे शख्स का काम तमाम करना था जिसकी मिसाल एक ऐसे शख्स की सी थी जो खुद गंदगी पसंद होने की वजह से गंदा रहता है, पर दूसरों का साफ दामन देखकर उन पर भी गंदा कीचड़ उछाल देता है।
वो खुद तो जुर्म वाले कामों में मुलव्वस था ही, पर दूसरे नौजवानों को भी अपनी तरफ मुतवज्जह करके इन्हें भी ऐसे ही कामों में मुलव्वस कर देता था। जी मेरे अजीज़ साथियों, क्या आप सब आज के अहम मिशन के लिए रेडी हैं? शहरियर ने पुरजोश होकर पूछा था। यस सर, सब यक आवाज़ होकर बोले थे। याद रखे आज हम दस अफराद पर हमारी पूरी कौम के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी है। हमें हर हाल में कामयाब होना है, चाहे इसके लिए हमें अपनी जान ही क्यों ना गंवानी पड़े। Yes sir. Okay team B आप पहले निकलेंगे क्योंकि आपका रास्ता ज़्यादा मुश्किल है। शहरियर के ऑर्डर देते साथ ही टीम बी निकल चुकी थी, जबकि टीम ए नहीं थोड़े वक्फे के बाद निकलना था। हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था, जहां भी नून जर घुमाई जाती थी खंडरात के सिवा कुछ भी नजर ना आता था। ऐसे में दो गाड़ियां आपस में कुछ फासले पे आकर रुकी थीं और एक गाड़ी में से सामान दूसरी गाड़ी में मुंतकिल करना शुरू कर दी गया था। बास ने सख्ता की डाल की है कि इस दफ़ा कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, पहले ही बहुत नुकसान हुआ है माल का। गाड़ी के ड्राइवर बाहर निकल आए थे और आपस में बातचीत कर रहे थे। हाँ यारा, मैंने सुना है कि चून के बच्चे मंगवाए थे इन्हों नून ने और हाथ कुछ ना आया ना बचे आए और वो दोनों साथी भी मारे गए। हाँ, इसलिए बिग बॉस आजकल बहुत गज़बनाक हुआ है। चल यार, हम तो सही से कर रहे हैं ना काम, हमें इससे किया। वो इत्मीनान से बातें कर रहे थे, पर इन्हें क्या खबर थी कि वो आज के बाद अपना ऐसा घटिया काम दोबारा नहीं कर सकेंगे। बातें करते शख्स की नज़र सामने से आते छह अफराद पर पड़ी जो कि बड़े इत्मीनान से चलते हुए उनके करीब आते जा रहे थे। ओए कौन है वाओ तुम लोग, और जानते भी हो किधर कदम रख लिया है, अपनी मौत को खुद आवाज़ दे रहे हो तुम लोग, अभी भी वक्त है चले जाओ यहाँ से। इनमें से एक आदमी ने जैसे इन्हें नसीहत की थी, पर वो छह अफराद उनकी बातों पर कान नहीं धुर रहे थे और अपनी पेशकदमी जारी रखी थी। हाकिम, अयूब, फैज़ान, वो अपने बाकी साथियों को आवाज़ दे रहे थे पर कोई भी उनकी पुकार पर नहीं आया था। डरते डरते इन्होंने नज़र घुमा के पीछे देखा तो इनके सारे साथी खून में लथपथ पड़े थे। उसी लम्हे उनमें से एक शख्स ने अपने गिन निकाली थी, पर पाकिस्तानी सिपाहियों ने पहले ही उनके सर पे अपनी अपनी बंदूक तान दी थी। खबरदार तुम लोगों के ये काम अब ख़त्म। यार कितने पैसे कहोगे देंगे, पर ऐसे नहीं करो। उनके ऐसे कहते ही पाकिस्तानी सिपाही गज़बनाक तासुरात लिए खड़े हो गए थे। इन्होंने एक लम्हा भी ज़ाया किए बगैर पाँच छः फायर किए थे और वो दोनों शख्स नीचे गिर पड़े थे। उन सीन बेमुजाहिदीन ने एक नज़र एक दूसरे को मुस्कुरा कर देखा और हाई फाउ देते हुए आगे बढ़ गए थे। उसी एक लम्हे में कड़ा कर गिरते हुए एक शख्स ने अपनी गिन से एक सिपाही की तरफ फायर कर दी था। वो सिपाही मौका पर ही दम तोड़ गया था। इसकी खूबसूरती से बने यूनिफॉर्म पर शहरियर सिकंदर के नाम का टैग लगा था। उस वक्त पाकिस्तान आर्मी की अफ़गानिस्तान भेजी हुई टीम खुसूसी मीटिंग में शरीक थी।
जी मेरे प्लान के हिसाब से हमें दो टीमें बनानी होंगी। शहरियर अपनी टीम से मुखातिब था। सर हम पहले ही थोड़ी तादाद में हैं और अगर हम दो हिस्सों में तकसीम हो गए तो ऑपरेशन में मुश्किल पेश आ सकती है। फ़हद ने उसे अपने ख्यालात से आगाह किया था। मैंने तमाम पहलू उन पर गौर किया है और मुझे ये तजवीज़ ही बेहतरीन लगी है। अब आप सब भी इस प्लान को गौर से सुनें और अपनी राय ज़रूर दें। अब सब मेंबरान हमातन गोश होकर उसे सुन रहे थे। हम दो टीमें बनाएंगे, टीम ए और टीम बी। टीम ए में मैं शामिल हूँगा जबकि टीम बी को हमजा तुम लीड करोगे। किया सर में? हमजा हैरत से उसे तक रहा था, क्योंकि ये इसकी ज़िंदगी का सबसे पहला मिशन था और शहरियर इसको एक अहम जिम्मेदारी सौंप रहा था। हाँ तुम इसके लिए बेहतरीन हो, मैंने अपनी तरफ से बेहतरीन होमवर्क तैयार किया है, मगर इसके बावजूद अगर आपको कोई भी बात नागुज़ीर लगे या मेरे किसी भी फैसले को बदलना चाहे तो आपको इसका हक हासिल है। जी तो टीम बी पहले निकलेगी और पाकिस्तान में माल भेजने के बिग बॉस के मिशन को नाकाम बनाएगी। याद रखें आपको इस मिशन में इंतहाई होशियारी से काम लेना होगा और बिग बॉस के इस मिशन में सारे बंदे मारे जाने चाहिए। जी सर। टीम बी के मुंतखब करदा तमाम मेंबरान यक आवाज़ होकर बोले थे। और टीम बी आप लोग इस मिशन में अपने कामयाब होने की इत्तला मुझे देंगे तो उसी वक्त टीम ए भी अपने मिशन में निकल जाएगी और उनका मिशन ये होगा कि है मीम सब बिग बॉस के ठिकाने पर पहुंच जाएंगे और उस नापाक आदमी की चमड़ी अधेड़ कर रख देंगे। उसने हमारी कौम के बहुत से नौजवानों का जीना हराम किया हुआ है। हम इस पर इसकी ज़िंदगी तंग कर देंगे। इंशाअल्लाह आज ही शो मीम को हम कर्नल सर को अपने इस मिशन में कामयाबी की इत्तला देंगे। यस सर, आज हम सारे बिग बॉस को जहन्नम वासिल करके ही रहेंगे। दोनों टीमें यक आवाज़ होकर बोली थीं। I wish you all the best my dear teams. Shahryar मुस्कुरा कर बोला था। Thank you sir. Haider phone उठाओ। बिग बॉस उस वक्त अपने नाश्ते से इंसाफ कर रहा था जब मुसलसल बजती हुई फ़ोन कॉल को हैदर को उठाने के लिए कहा। कॉल बंद हो जाने के बाद हैदर खौफनाक तासुरात से बिग बॉस को देख रहा था। इस वक्त तक वो भी अपने नाश्ते से फारिग हो चुका था। हाँ बोलो, किसका फ़ोन था और क्या कह रहा था? बिग बॉस गिलास में पानी डालते हुए बोला था। सर वो बिलाल की कॉल थी, ऐसा महसूस हो रहा था कि उसे बोलने में काफ़ी दिक्कत महसूस हो रही है। हैदर ने डरते डरते बताया था। क्यों खैर है, क्या हुआ है? मेरा सारा माल तो बखैरियत उसने वहां तक पहुंचा दिया था कि नहीं? बिग बॉस गज़बनाक तासुरात लिए बोला था। सर वो कह रहा था कि वो लोग माल लोड करवा रहे थे कि अचानक से कहीं से छह अफराद आए और इन्होंने सबको गोलियां मार दी। सारे साथी मारे गए हैं और माल भी कहीं छुपा दिया गया है, हमें नहीं मालूम हो सका कि माल कहाँ गया। मुझे भी तीन गोलियां लगी हैं, पर इसके बावजूद आपके लिए एक खुशखबरी है।
बिग बॉस उस वक्त शदीद गुस्से की हालत में था। उसके हाथ में मौजूद शीशे का गिलास इसके गुस्से का शिकार हुआ था और करची का रची हो गया था। वो इस बात से बेखबर था कि उसका अपना हाथ भी जख्मी हो चुका है। खुशखबरी बताओ सर, वो ये कि इसने मरते मरते शहरियर सिकंदर को गोली मार दी है और वो शहीद हो चुका है। आहा, ये हुई ना बात। यकीन करो इतना गुस्सा मुझे अपने साथियों के मर जाने और माल के नुकसान पर नहीं आया जितना इस गाली की मौत पर मुझे खुशी मिली है। पर सर, पूरे दो महीने का जुमा किया गया माल जो इतना महंगा था वो सारा ज़ाया हो चुका है। छोड़ो तुम माल को, मैं और मंगवा लूँगा। आज रात जश्न का इंतज़ाम करो, मेरा वो दुश्मन भी मारा गया है जिसने दो दिनों से मेरा सुकून हराम किया हुआ था। तेरा सुकून तो क्या, तेरी ज़िंदगी भी आज मैं तुझ पर हराम कर दूंगा। अचानक काफ से दरवाज़ा ज़ोर से टूटा था और अंदर छह कमांडोज दाखिल हुए थे और गोलियां चलने लगी थीं। सबसे आगे शहरियर सिकंदर था। इन सभी कमांडोज के चेहरों पर काली सियाहियों के निशान थे जो कि इस बात का मुंह बोलता सबूत थे कि ये पाकिस्तान आर्मी के बहादुर सिपाही हैं। तुम सभी कौन हो और यहाँ तक कैसे पहुँचे? बिग बॉस खौफजदा होकर बोला था। एक दफ़ा तूने मुझे कॉल करके कहा था कि मैं तेरा बाप बोल रहा हूँ, पर आज मैं तेरे सामने आकर कह रहा हूँ कि मैं तेरा बाप आया हूँ। शहरियर सिकंदर, हाँ शहरियर सिकंदर, पर ऐसे कैसे हो सकता है? इसका तो मेरे मातहत बिलाल ने मार दिया है। शहरियर के चेहरे पर एक साया आके गुजरा था, पर उसे अभी कमज़ोर नहीं होना था, उसे इस दुश्मन का काम तमाम करना था। ये हो चुका है, अब तो बचकर कहाँ जाएगा। इतनी देर में हैदर जो कि गोली लग जाने के डर से छुपा बैठा था, कहीं से निकलकर उसने बड़ी होशियारी से अपनी गिन निकालकर शहरियर के कंधे पर रखी थी, जबकि इस घर में मौजूद बिग बॉस के बाकी साथी मारे जा चुके थे। अपनी और अपने साथियों की सलामती चाहता है तो बास को जाने दे। बिग बॉस ने फातिहाना नज़रों से शहरियर को देख रहा था। अगर मैं ऐसा ना करूं तो? शहरियर सख्ती से बोला था। इतनी देर में पीछे से फहद ने दो गोलियां सीधा हैदर के सीने में उतारी थीं और वो उसी लम्हे ज़मीन पर गिर गया था। अब बता, मुआफ कर दो शहरी रे भाई, आइंदा ऐसा कोई काम नहीं करूंगा। बिग बॉस गिड़गिड़ाते हुए बोला था। बेटा, माफ़ी गलतियों की मांगी जाती है, गुनाहों की नहीं। और साथ ही शहरियर ने बिग बॉस के सीने में अपनी गिन का फायर खोल दिया था। ओ रे, इसे शिकस्त से दो चार किया था। आखिरकार बिग बॉस इंसानियत का दुश्मन शहरियर सिकंदर के हाथों अपने अंजाम को पहुंच चुका था। शहरियर उस वक्त अपना होमवर्क तैयार कर रहा था जब इसके कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई थी। आ जाएं। अस्सलामुअलैकुम सर, आपसे एक ज़रूरी बात करनी थी। आने वाला शख्स हमज़ा था। हाँ बोलो हमज़ा। सर, दरअसल मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मान लें तो मैं ज़िंदगी भर आपका शुक्र गुजार रहूँगा।
ओरे हमज़ा ऐसी भी क्या रिक्वेस्ट है तुम्हारी, बताओ ज़रा। सर एक्चुअली मैं चाहता हूँ कि कल टीम बी के साथ आप मुझे भेजे, पर टीम बी के सरबराह के तौर पर तो मैंने तुम्हें डिसाइड किया है, लेकिन पर किया पर यह कि मैं चाहता हूं कि कल के दिन आप मुझे अपने नाम का टैग दे दें, क्योंकि अगर आपको कोई भी नुकसान होता है तो बिग बॉस रिलैक्स हो जाएगा और फिर वो अपने हिफाजत के लिए कोई भी कदम नहीं उठाएगा। वो आपको कुछ हो जाने की सूरत में जश्न ज़रूर मनाएगा और इस तरह वो बिल्कुल अपनी हिफाजत से गाफिल हो जाएगा और इसके घर के सिक्योरिटी इंतजामात भी इतने सख्त नहीं होंगी, क्योंकि इसके सारे साथी तो उसके साथ जश्न मनाने में मसरूफ़ है होंगे। इस तरह से वो अपने अंजाम को बहुत आसानी से पहुंच जाएगा। पर मैं अपनी वजह से तुम्हारी जान मुश्किल में क्यों डालूं, और वैसे भी वो मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है। अगर उसने मेरे शक में तुम्हें कोई नुकसान पहुंचा दिया तो मैं कभी भी खुद को मुआफ़ नहीं कर पाऊंगा। नहीं सर, मैं अपनी पूरी खुशी और रजामंदी से ऐसा करना चाहता हूं। पर हमज़ा, अगर वाकई तुम्हें कोई नुकसान पहुंच गया तो क्या होगा? सर मेरी आर्मी में आने की वजह यही थी कि मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद शहीद होना है, लेकिन अभी तुम बहुत यंग हो, घर में तुम्हारी वापसी का बेसब्री से इंतज़ार हो रहा होगा। मेरी तो खैर है। नहीं सर, आपकी तो अभी कुछ अर्सा पहले ही शादी हुई है और वैसे भी आप अपने घर के सबसे लाडले बेटे हैं, पर मेरे तो और भी दो भाई हैं। यूं तो मेरे भी दो भाई हैं। सर प्लीज़ मेरी बात मान जाए, मुझे जाने दे प्लीज़ सर। हमज़ा तुम बात को समझने की कोशिश करो। सर मैं खुद अपने हाथों से एक लेटर लिखकर आपको देता हूं जिसमें ये इकरार करूंगा कि मैं खुद अपनी मर्ज़ी से गया था और मैंने खुद अपनी मर्ज़ी से आपके नाम का टैग अपने यूनिफॉर्म पर लगाया था। हमज़ा ने बहुत मन्नतें करने के बाद शहरियर को बिलाखिर रजामंद करा ही लिया था। ठीक है gentleman, best of luck for tomorrow. Thank you sir. Hamza ये कहकर चला गया था। इसकी आंखों में खुशी की चमक थी क्योंकि इसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद दाल ही यही था, शहीद हो जाना, और खुदा ने उसकी सुन ली थी। जब बिलाल और इसके बाकी साथियों को टीम बी ने उनके अंजाम तक पहुंचाया था तो बिलाल ने जिसको शहरियर सिकंदर समझकर गोली मारी थी वो हमज़ा अली था और वो अपने मकसद हयात को पूरा गया था। कभी परचम में लिपटे हैं, कभी हम गाजी होते हैं, जो हो जाती है माँ राज़ी तो बेटे राज़ी होते हैं। Underscore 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 underscore. Shahryar ने सैफ हाउस पहुंचते साथ ही कर्नल जहांगीर शाह को कॉल मिल आई थी। कर्नल साहब मिशन में कामयाबी की इत्तला सुनकर बहुत खुश हुए थे। शाबाश शहरियर, मुझे यकीन था कि तुम्हें भेजने का मेरा ये फैसला कभी गलत साबित नहीं होगा। थैंक यू सर, मुझे आपके यकीन को भी तो कायम रखना था। हाँ शाबाश, लेकिन मैं हमज़ा के लिए बहुत दिख महसूस करता हूँ। सर इसके लिए दिख नहीं बल्कि फ़ख्र महसूस करें। हाँ तुमने एक बहुत अच्छा काम किया है और हमज़ा की कुर्बानी को ज़ाया नहीं जाने दिया तुम सबने। Yes sir, it was our duty. Okay gentleman, मैं आपकी आज की टिकट्स कंफर्म करवा रहा हूँ।
वतन लूटूं फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। ओके सर इंशाअल्लाह। शहरियर ने कर्नल शाह का फ़ोन बंद करके फ़हद को अपने कमरे में बुलाया था। हाँ फ़हद, बॉडी को पाकिस्तान भेजने का इंतज़ाम हो गया। यस सर, वो गमगीन लहजे में बोला था। फ़हद उदास मत हो, वो हम सबका भाई था और हमें इस पर फ़ख्र होना चाहिए और इस बात से हमें मुतमईन होना चाहिए कि हमने अपने भाई की कुर्बानी को ज़ाया नहीं जाने दिया। जी सर, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। अच्छा सुनो, इसकी बॉडी के साथ ये लेटर भी भिजवा देना, ये उसने अपने जाने से पहले खुद अपने हाथों से लिखा था अपनी फैमिली के लिए। ओके सर। और साथ ही उसने शरी के हाथों से वो लेटर थाम लिया था। फ़हद बात सुनो, इसने कमरे से बाहर जाते हुए फ़हद को आवाज़ देकर रोका था। जी सर, कर्नल सर ने हम सबकी रात की टिकट्स बुक करवा दी है, तुम लोग सारे पासपोर्ट वगैरह और सामान तैयार रखना। ओके सर, ये कहकर फ़हद रूम से बाहर जा चुका था। शहरियार ने अपने रूम में बैठकर अपने मोबाइल का इंटरनेट ऑन किया था। इंटरनेट कनेक्ट होते साथ ही उसे व्हाट्सएप ऐप पर मैसेजेस आना शुरू हो गए थे। सबसे पहले आने वाला मैसेज माही का था। उसने कोई गज़ल भेजी थी। तुम्हें एक बात कहनी है, मगर नाराज़ मत होना कि तुम जो हर घड़ी मुझको इतना याद आते हो, हमें इतना सताते हो कि हम तुम दूर हैं दोनों, बहुत मजबूर हैं दोनों। ना इतना याद आओ तुम, ना यूं इतना सताओ तुम कि इतना याद आके तुम हमें इतना पागल बना के तुम फ़कत इतना बता दो हमारी जान लोगे क्या। मगर ये भी हकीकत है, एक तुम्हारी याद ही तो है जो हर पल साथ रहती है, खुशी में भी, गमों में भी, उदासी के पलों में भी। तुम्हारी याद ही तो है जो हमें ये बताती है, मुझे हर पर एहसास दिलाती है कि हम तुम बिन अधूरे हैं। शहरियर ने गज़ल पढ़कर एक लंबा सांस खींचा था। तुम्हें तो मैं आकर बताऊंगा माही मेरी जान, उसने दिल में सोचकर अगला मैसेज पढ़ा था, जिसे पढ़कर इसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का सांस नीचे ही रह गया था। वो मैसेज दरअसल एक वीडियो थी जो अननोन नंबर से भेजी गई थी। इस वीडियो में बिग बॉस का चेहरा दिखाई दे रहा था। इसमें वो बड़ी शातराना मुस्कुराहट लिए बैठा था। शरी जैसे जैसे वीडियो आगे देखता जीम अलिफ रहा था, इसका गुस्से से बुरा हाल होता जा रहा था। इसने शदीद गुस्से की हालत में साइड टेबल पर जोर से हाथ मारा था और वहां रखा पानी का गिलास टूट कर नीचे गिर गया था। ये वीडियो दो दिन पहले भेजी गई थी। शहरी रे ने मसरूफियत के बाईस चार दिन के बाद आज अपने मोबाइल का इंटरनेट चलाया था और उसी वजह से ये वीडियो वो अब देख रहा था। इस वीडियो में बिग बॉस एक एक करके उन सारे पाकिस्तानी जवानों के पासपोर्ट एक जगह जमा कर रहा था और फिर जब सारे पासपोर्ट्स उसने रख दिए तो उसने पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी थी। उसने इन सब के पासपोर्ट ज़ाया कर दिए थे। और फिर बिग बॉस मुस्कुराते हुए कह रहा था, अब तो गाली वापस कैसे जाएगा अपनी मलका रानी के पास। शहरियर को अपना दिमाग माउफ होता हुआ महसूस हो रहा था। इसने जल्दी से बाकी सारे साथियों को आवाज़ दी थी जो अगले ही लम्हे इसके कमरे में मौजूद थे।
शहरियर ने इन सबको वो वीडियो दिखाई थी। वीडियो देखने के बाद सबके तासुरात तकरीबन एक जैसे थे। सर अब हम क्या करेंगे, वापस कैसे जाएंगे, और आज की टिकट्स जो कर्नल सर ने करवाई हैं इसका क्या होगा? शोएब ने सिविल किया था। अभी फ़िलहाल मीम यरे पास तुम सबके किसी भी सवाल का जवाब नहीं है, वो परेशानी के आलम में बोला था। फ़हद एक दफ़ा अच्छी तरह जाकर देखो कि पासपोर्ट पड़े हैं या नहीं। सर मैं दो दफ़ा सारा सेफ हाउस चेक कर चुका हूँ, लेकिन मुझे पासपोर्ट कहीं दिखाई नहीं दिए। हकीकत यही है कि बिग बॉस ने हमारे पासपोर्ट ज़ाया कर दिए हैं। वो भी परेशान होकर बोला था। शहरियर ने लंबा सांस लेते हुए बस इतना ही कहा था, तुम लोग हिम्मत बिल्कुल भी नहीं हारोगा, ये इंशाअल्लाह हम जल्द ही कोई ना कोई रास्ता ज़रूर ढूंढ लेंगे। इंशाअल्लाह सब यक आवाज़ होकर बोले थे और फिर शहरियर ने सबको थोड़ी देर आराम करने के लिए भेज दिया था। वो अलहदा बात थी कि आज रात नींद किसी को भी नहीं आने वाली थी। पासपोर्ट वाली बात को हुए आज एक हफ्ता हो चुका था। वो लोग अब बहुत ही परेशान थे। तभी फ़हद ने सबको मशवरा दिया था, आप सब मेरी बात सुने, यहाँ बैठे रहने से कुछ नहीं होगा, थोड़ी देर बाहर चलते हैं, वॉक करके आते हैं, फ्रेश हवा में सांस लेंगे तो खुशगवार महसूस करेंगे। नहीं फ़हद मूड नहीं है, शहरियर समेत सबका एक ही जवाब था। मेरी बात को समझने की कोशिश करें, यहाँ सारा दिन और रात सी फे हाउस में बंद रहने से हम मसले का हल नहीं निकाल पाएंगे। थोड़ी देर अगर फ्रेश हवा में सांस लेंगे तो थोड़ी घुटन कम होगी और ज़्यादा माकूल अंदाज में हम सोच भी सकेंगे कि आगे क्या करना है। फ़हद ने उनको बहुत नरमी से और प्यार से समझाया था और जल्द ही सबकी समझ में ये बात आ गई थी और वो दस मिनट में बाहर निकल चुके थे। इन्होंने तकरीबन एक घंटा वॉक की वापसी पर आते हुए शहरियर ने कान के साथ मोबाइल लगाया है। वह था वो कर्नल सर से बात करने में मसरूफ़ था जब अचानक एक बाइक तेज़ी से आई और बाइक वाला शहरियर के कान के साथ लगा हुआ फ़ोन खींच कर ले गया था। शहरियर और इसके बाकी साथी जितना आगे तक हो सकता था इसका ये पीछे दौड़ रहे थे, लेकिन वो आगे निकल चुका था। शहरियर को घर से गए हुए दो साल गुजर चुके थे। इस तमाम अरसे में सब कुछ बदल चुका था। माही के लिए ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो गई थी। इसके लिए ज़िंदगी एक आजमाइश बन चुकी थी। अब उसका ज़्यादातर वक्त नमाज पढ़ने और अल्लाह से बातें करते हुए गुजरता था। तमाम घर वालों का रवैया इसके साथ एकदम से बदल सा गया था। सिर्फ इसकी अम्मी जान ही थी जो उसे पहले जैसा ही प्यार करती थी, बल्कि ये कहना गलत ना होगा कि पहले से भरकर इसका ख्याल रखती थी। सब उसे शहरियर के वापस न आने की वजह समझ रहे थे और ये सब कुछ तब से शुरू हुआ था जब शहरियर के वहां जाने के छह माह बाद फ़ायका फपो उनके घर आई थीं। उस वक्त सब घर वाले अपने अपने कमरों में मौजूद थे जब फ़ायका फरजाना के कमरे में बैठकर उनसे गुफ्तगू कर रही थीं।
और बताओ फरजाना, शहरियर कब वापस आ रहा है? इंशाअल्लाह जल्दी आ जाएगा फ़ायका बाजी, पर अब तो दो साल होने वाले हैं। नई नवीली दुल्हन को छोड़कर गया है, खैर वो अभी तक आया नहीं। कोई बात नहीं, माही ने बखुशी उसे जाने की इजाज़त दी थी और रही बात दो साल की तो ये इसकी जॉब का हिस्सा है, इंशाअल्लाह जल्दी आ जाएगा। फरजाना बेगम ने पुरसुकून लहजे में कहा था। हाँ इंशाअल्लाह आ तो जाएगा, लेकिन उसने तुम लोगों से कोई राब्ता भी तो नहीं रखा। जी बाजी, हो सकता है मसरूफियत ज़्यादा हो इस वजह से ना कर सका हो। देख वाह भाई फरजाना, बुरा मत मानना पर मुझे तो कोई और ही बात लगती है। फ़ायका ने इस अंदाज से कहा था जैसे कोई बड़ी राज की बात बताने जा रही हूँ। क्या बात है बाजी, खल कर कहीं। देखो वो दरअसल मुझे तो लगता है कि शहरियर के वापस ना आने की वजह माही है। ये आप क्या कह रही हैं? माही और शहरियर तो बचपन से ही एक दूसरे के बेहतरीन दोस्त रहे हैं। हाँ पर एक दूसरे के दोस्त ही रहे हैं न, निकाह के इतने अरसे तक भी उनकी लड़ाइयाँ ख़त्म नहीं हुई थीं। ओहो बाजी, क्या हो गया है आपको? क्या आपको उनकी लड़ाइयों में छुपा हुआ उनका प्यार नज़र नहीं आया? फरजाना बेगम ने मुस्कुरा कर कहा था। पर बहन जो मैं देख रही हूँ वो शायद तुम देखना नहीं चाह रही। क्या मतलब है आपका? इस बार फरजाना भी काफ़ी उलझ गई थीं। मतलब ये कि माही के कहने पर शहरियर अब तक वापस नहीं आया। फ़ायका ने बड़ी आसानी से इतनी तल्ख बात कह दी थी। ये आप कैसी बातें कर रही हैं? फरजाना बेगम परेशानी से बोली थी। सही तो कह रही हूँ मैं। शहरियर ने कितनी दफ़ा अमली तौर पर अपनी मोहब्बत का इजहार किया है माही से, पर माही ने कभी भी इस रिश्ते के हवाले से अपनी दिली रजामंदी जाहिर नहीं की। तुम ही बताओ अब क्या मैं गलत कह रही हो? बाजी ये सच तो है मगर मुझे यकीन नहीं आ रहा माही ऐसे कैसे कर सकती है कि उसी की वजह से मेरा बेटा अभी तक वापस नहीं आया। फरजाना बेगम नम आंखों से पूछ रही थी। अलिफ रे मैं क्या कह सकती हूँ, अब खुद सोचो कि शादी के अगले दिन ही दुल्हन को छोड़कर वो क्यों जाएगा। ज़रूर माही ने इसे ये सब करने पर मजबूर किया होगा। पर शरी तो माही का बहुत ख्याल रखता है, फिर भी उसने ऐसा किया। हाँ हो सकता है कि माही को कोई और पसंद हो और उसी वजह से उसने ऐसा किया हो। फ़ायका उस वक्त अपनी भतीजी के किरदार पर उंगली उठाते वक्त ये बिल्कुल भूल गई थी कि वो खुद भी एक बेटी की माँ हैं। मुझे तो ये यकीन नहीं आ रहा, वो गम वाओ गुस्से से बोली थी। चलो छोड़ो, मैं भी क्या बातें लेकर बैठ गई, ऐसे ही तुम्हें भी परेशान कर दिया। खैर तुम ये बताओ अरमान की नौकरी कैसी जा रही है? फ़ायका ने जब ये महसूस किया कि इस का तीर बिल्कुल निशाने पर लगा था तो इन्होंने मौजू बदल दिया। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। फरजाना बेगम ने मुस्कुराने की कोशिश की थी पर वो ऐसा नहीं कर पाई थी। उनके दिमाग में फ़ायका की की जाने वाली जहरीली बातें घूम रही थीं और वो कुछ हद तक उन पर यकीन भी कर चुकी थीं। जबकि उनके कमरे के बाहर खड़ी माही अपनी आंखों में आंसू लिए वापस अपने कमरे की जानिब भाग गई थी।
वो ताई अम्मी के कमरे से भागती हुई सीधा अपने कमरे में आई थी। वॉशरूम से वज़ू करके आने के बाद जाए नमाज बिछा कर बैठ गई थी। इसका ज़ब्त आज टूट गया था। वो बहुत बुरी तरह रोई थी। इसके हाथ दुआ के लिए उठे थे। अल्लाह ताला, आप तो जीम अनते हैं ना कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं, मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकती। आप ही ने तो मेरे दिल में शहरियर के लिए मोहब्बत डाली है और यकीनन मैंने ये मोहब्बत निकाह के बाद महसूस की। या अल्लाह, शहरियर के वापस ना आने की वजह में नहीं हूँ, आप तो जानते हैं ना इसमें मेरा कोई कसूर नहीं। मैं तो खुद शिद्दत से इसके वापस आ जाने की मुंतज़िर हूँ। अल्लाह ताला प्लीज़ शरी को वापस भेज दें, बस वो आ जाए, वो जल्दी आ जाए, वो आकर सब को बता दे कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं, मैंने उसको नहीं भेजा, मैं किसी और से मोहब्बत नहीं करती, मैं कभी कोई गलत काम नहीं किया, मेरा किरदार साफ है, इस पर कोई दाग नहीं। अल्लाह ताला प्लीज़ मेरी हिम्मत आज ख़त्म हो रही है। वो अल्लाह ताला से रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआ करते हुए वहीं सो गई थी। इसकी आंख तब खुली जब फजर की अजान हो रही थी। वो उठी और जाकर वज़ू करके आई, फजर की नमाज अदा की। वो खुद को अब पहले की निस्बत काफ़ी पुरसुकून महसूस कर रही थी। इसका दिल अब पहले की निस्बत हल्का हो गया था। बेशक उसने सबसे बेहतरीन जगह पर अपना दिल खोल दिया था और फिर थोड़ी देर आराम करने की गर्ज से लेट गई। इस दिन के बाद आज तक भी रुट साल गुजर चुका था। सब लोगों का रवैया इसके साथ दिन बदन बदलता जा रहा था। सिर्फ एक इसकी अम्मी जान ही थी जो इसका साथ देती थीं। वो किचन में चाय बना रही थी। आज सुबह से ही इसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। शाम का वक्त था और इस वक्त सब घर वाले लाउंज में मौजूद होते थे और चाय पिया करते थे। वो चाय के कप ट्रे में रखते हुए लाउंज की जानिब बढ़ी थी। वो ताई अम्मी के पास से गुजर रही थी जब इसे जोर का चक्कर आ गया था और इससे गलती से ट्रे नीचे गिर गई। सारे कप नीचे गिर कर टूट गए थे। भाप पर आती चाय की कुछ छींटें फरजाना बेगम के ऊपर गिरी थीं, जबकि ज़्यादातर माही के अपने ऊपर ही गिरी थीं। वो शदीद गुस्से के आलम में खड़ी हो गई थीं। होश में हो तुम, ध्यान कहाँ गायब होते हैं लड़की तुम्हारे, तमीज़ नहीं सिखाई तुम्हें किसी ने। वो गुस्से से इंतहाई ऊंची आवाज़ में बोली थी। ताई जान, वो मैं। फरजाना बेगम ने उसे कुछ बोलने का मौका ही नहीं दिया था और फिर बोली थी, मुझे पता है तुमने जानबूझकर ऐसा किया है। जिस तरह मेरे बेटे को मुझसे दूर भेज दिया उसी तरह अब मुझे भी कुछ करना चाहती हो। मुझे सब पता है, तुम मुझे बेवकूफ़ मत सीन मजू उड़े जिसके साथ जाना चाहती थी चली जाती, मेरे बेटे को तो मुझसे इतना दूर ना भेजती। दो साल होने को आए हैं लेकिन वो अब तक वापस नहीं आया। ताई जान, पहले तो फरजाना बेगम सिर्फ अपने रवैये से उसे एहसास डाल लाया करती थी कि अब माही की वो जगह नहीं रही उनके दिल में, पर अब तो इन्होंने हद ही कर दी थी। सब घर वालों के सामने इसके किरदार पर उंगली उठाई थी। सब लोग खामोश थे, कोई भी इसकी सफाई में नहीं बोला।
था। हाँ, अगर आज शरी यहाँ होता तो किसी की भी इतनी हिम्मत ना होती कि कोई उसकी बीवी के किरदार पर उंगली उठा सकता, लेकिन यही तो सारा मसला था कि शहरियर आज इनके दरमियान मौजूद नहीं था। माही से अब मज़ीद बर्दाश्त नहीं हो सका था। वो भागती हुई अपने कमरे में चली गई थी और अपने बेड पर ऊंधे मुंह लेटी शिद्दत से रो रही थी। शहरियर प्लीज़ वापस आ जाओ प्लीज़, वो बार बार ऊंची आवाज़ से यही बोल रही थी जब इसके कमरे का दरवाज़ा खुला और सादिया बेगम अंदर दाखिल हुई। वो इन्हें देखकर भागकर उनके गले लगी थी। सादिया बेगम ने उसकी कमर को थपका था। अम्मी जान, आप तो जानती हैं ना मेरा इसमें कोई कसूर नहीं, मैंने कुछ नहीं कहा। या अम्मी जान, मैंने कभी किसी को नहीं चाहा, मैंने तो कभी किसी लड़के से बात भी नहीं की। वो हिचकियां लेते हुए बोली थी। बस कर जाओ मेरी जान, मुझे पता है तुमने कुछ नहीं किया, तुम्हारी कोई गलती नहीं है। तो फिर अम्मी जान, ताई जान ने इतना बुरा क्यों कहा मुझे? वो तो जानती है ना, शुरू से हम लोग साथ ही तो रहे हैं, वो मेरे बारे में सब कुछ जानती हैं, फिर ऐसा क्यों कहा इन्होंने अम्मी जान? बेटा शहरियर इतने अरसे से आया नून हैं, इसलिए वो परेशान हैं और यही वजह है कि वो तुमसे भी कभी कभी खफा हो जाती हैं, तुम उनकी बातों का गुस्सा ना किया करो। सादिया बेगम ने उसे समझाया था। पर अम्मी जान यकीन माने मेरी इसमें कोई गलती नहीं, मैं ने शरी को नहीं भेजा, वो अपने मिशन पर गया है, देख लीजिएगा वो इंशाअल्लाह जल्दी ही आएगा, फिर सबको बताएगा कि मैंने कुछ भी नहीं किया, मैं गलत नहीं हूँ, मैं बदकरदार नहीं हूँ। माही रोते हुए कह रही थी। हाँ मेरी जान, वो इंशाअल्लाह जल्द ही आएगा। साथ ही इन्होंने रोती हुई माही का सर अपने कंधे के साथ लगाया था और उसे तसल्ली देने लगी थी। अब तो ये रोज़ का काम था, रोज़ ही माही की किसी छोटी सी गलती पर फरजाना बेगम इसके साथ ऐसा और इससे बदतर सुलूक करती थीं और कोई भी उनके सामने कुछ ना कहता था, जबकि सभी जानते थे कि माही की इसमें कोई गलती नहीं है। वो अभी थकी हुई अस्पताल से वापस आई थी। दरवाज़ा खोलकर लाउंज में आई तो सादिया बेगम को अपना ही मुंतज़िर पाया। आजकल सिर्फ वही तो थीं जो उसके साथ थीं, जो इसका ख्याल रखा करती थीं। आ गई वो सैर सपाटे करके, न जाने ये लड़की कहाँ घूम के आती है रोज़, और यहाँ इससे कोई कुछ पूछता भी तो नहीं। फरजाना बेगम अपने कमरे से निकल आई थीं और आते ही गुस्से से बोलना शुरू कर दिया था। मगर ताई जान मैं तो अभी अस्पताल से वापस आई हूँ। माही ने अपनी सफाई पेश की थी। गुज़श्ता दो सालों से इसके साथ उनका यही सुलूक था, लेकिन अब उसने सोच लिया था कि वो अपने किरदार पर किसी को भी बोलने का हक नहीं देगी। बाकी सब घर वालों को तुम ये अस्पताल का नाटक करके बेवकूफ़ बना सकती हो, पर मुझे नहीं। सच सच बताओ लड़की कहाँ से हो कर आ रही हो? ताई जान मैंने आपसे कहा ना मैं अस्पताल से वापस आ रही हूँ। लगता है तुम ऐसे नहीं बताऊंगी, मुझे दूसरा तरीका इस्तेमाल करना पड़ेगा। फरजाना बेगम इंतहाई गुस्से में बोली थी और उनकी ऊंची आवाज़ सुनकर बाकी सब घर वाले भी हत्ता के बी जान भी लाउंज में आ गई थीं।
क्या तमाशा लगा रखा है फरजाना तुमने, रोज़ बेचारी माही को परेशान करती हो। बी जान भी रोज़ रोज़ के इन झगड़ों से तंग आ गई थीं। वो बिल्कुल नहीं चाहती थी कि फरजाना माही के साथ इस तरह का सुलूक रखें। रोज़ वो माही को जलील किया करती थीं और माही खामोशी से अपने कमरे में चली जाया करती थी। बी जान आप मेरे मामले में मत बोली। वो जैसे उस वक्त अपना होश खो बैठी थी। फरजाना होश के नाखून लो। बी जान से इस तरह मुखातिब होने का तुम्हें कोई हक नहीं। आप तो चुप ही रहे आए। कोई इस लड़की से कुछ पूछता है ये नहीं, उसने कहा भेज दिया है मेरे बेटे को। वो गुस्से से बोली थी। बी जान ताया जान मेरा यकीन करें, मुझे बस इतना ही मालूम है कि शहरियर अपने मिशन पर गया है और वो इंशाअल्लाह जल्दी आ जाएगा, इसमें मेरी कोई गलती नहीं, मैंने इसे कहीं नहीं भेजा, मेरे यकीन करें आप सब। बेटा हमें तुम्हारा यकीन है, तुम जाओ अपने कमरे में, सिकंदर साहब बोले थे। नहीं तुम कहीं नहीं जा सकती, तुम्हें तो मैं बताती हूँ, मेरे बेटे को पता नहीं कि भेज दिया है उसने, उसी की वजह से वो वापस नहीं आ रहा। फरजाना बेगम फिर से शदीद गुस्से से बोली थी। अम्मी जान बस करें, आप क्यों भाभी से इस तरह से बात करती हैं, उनके दिल पर क्या गुजरती होगी, कभी उनका भी तो ख्याल करें। फरजाना बेगम की रोज़ रोज़ की लड़ाई और माही पर तनज़ करने से अब अरमान अरहान भी तंग आ गए थे, इसलिए अरमान माही की तरफदारी में बोला था, तुम दोनों मेरे मामले से दूर ही रहो और तुम बताओ मुझे मेरा बेटा कहाँ है। ताई जान मेरा यकीन करें, मैंने शहरियर को कहीं नहीं भेजा, वो अपने मिशन पर गया है जैसा कि इसने आप सबको बताया था। माही रोते हुए बोली थी, तुम ऐसे नहीं बताऊंगी ना, रुको अभी बताती हूँ। फरजाना बेगम गुस्से से बोली थी और साथ ही उनका हाथ माही के चेहरे की तरफ बढ़ा था, पर माही को छूने से पहले ही उनका हाथ किसी की मजबूत गिरफ्त में था। माही भी उस वक्त अपने होश व हवास से बेगाना हो गई थी और नीचे गिरी थी। Underscore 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 underscore. बस मैंने सोच लिया है, उसके बारे में मज़ीद सोचना नहीं चाहता। आप सब आज रात के लिए रेडी रहे। शहरियर ने दो टूक लहजे में कहा था। पर सर हमें लगता है कि आपको उसके बारे में दोबारा सोचना चाहिए। बॉर्डर क्रॉस करने का फैसला कोई आम बात नहीं है। सब साथियों में से फहद ने बोलने की हिम्मत की थी, क्योंकि इस वक्त शहरियर के चेहरे के तासुरात गज़बनाक हो रहे थे। वो सभी शहरियर के कमरे में यह मौजूद थे और शहरियर ने इन्हें अर्जेंट बुलाया था। पर मुझे नहीं लगता कि इसके बारे में दोबारा सोचने की ज़रूरत है। दो साल हो गए हैं, हम लोग सोच ही तो रहे हैं। पर सर आपको लगता है कि ऐसे गैरकानूनी तरीके से हम अपने मुल्क वापस पहुंच जाएंगे? उनका एक साथी बोला था। पहली बात तो ये कि हम लोग गैरकानूनी तरीके से अपने मुल्क वापस नहीं जा रहे। हम लोग पाकिस्तान के मुहाफिज हैं और वहाँ हम किसी गलत मकसद के लिए बिल्कुल नहीं जा रहे, इसलिए इसको गैरकानूनी सोचना छोड़ दीजिए आप सब।
सर आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन अगर इसमें हम सब में से किसी को भी कोई नुकसान पहुंच गया तो? देखो फैज़ान, हम सब ख़तरों के खिलाड़ी हैं, हमारी जानों की कोई गारंटी नहीं होती, किसी भी मिशन में कुछ भी हो सकता है, उसलिए सारी ज़िंदगी ये सोच कर जीना कि हम लोग अपने लिए कुछ नहीं कर सके, इससे बेहतर है कि हम लोग अपने लिए एक कोशिश ज़रूर करें। जी बिल्कुल सारी उम्र हसरत लिए जीने से अच्छा है कि हम लोग एक कोशिश ज़रूर करें, कम से कम कोई अफसोस नहीं होगा, फ़हद बोला था। तो फिर आप सब आज रात रेडी रहेगा, आज हमें ये कर गुजरना है। यस सर, सब लोग एक आवाज़ होकर बोले थे। तो क्या आज आप सब इस नए इम्तिहान में मेरा साथ देंगे गे? यस सर, सबने उसकी पुकार पर लबीक कहा था। रात के कोई ढाई बज रहे थे। उस वक्त ये सारा इलाका बहुत सुनसान हो रहा था। पाक अफगान सरहद पर मौजूद अफगानी सिपाही उस वक्त किसी की आमद की तवक्को नहीं कर रहे थे, पर उनकी तवक्को के बरअक्स अचानक उनके पास तीन छोटे छोटे गेंद किसी ने उछाले थे। अभी वो लोग उसी उफ्तादा में गुम थे कि अचानक से वो तमाम छोटे छोटे गेंद की तरह दिखने वाली अजीब सी चीज़ फट गई थी और हर तरफ धुआं छा गया था और वो तमाम सिपाही नीचे ज़मीन पर गिरे थे। कोई दो मिनट के बाद शहरियर सिकंदर अपने साथियों को लीड करता हुआ बॉर्डर क्रॉस कर गया था। आगे एक और इम्तिहान इसका मुंतज़िर था। जी भाई लोग कहाँ आते जा रहे हैं आप? पाकिस्तानी सरहद पर मौजूद फौजियों ने उनके आगे आकर घेरा तंग किया था और उनके सरों पर बंदूक तान दी थी। शहरियर ने बात का आगाज़ किया था। Sir I myself belong to Pakistan Army, these are also brave soldiers of Pakistan Army. और साथ ही शहरियर ने उनको अपना आर्मी कार्ड दिखाया और बाकी की मुख्तसर सी ज़रूरी मालूमात फराहम करके पाकिस्तान का ये हुदूद के अंदर जाने की इजाज़त चाहिए। सरहद पर मौजूद तमाम फौजियों का सीनियर शहरियर के करीब आया था और इतने ख़तरनाक मिशन पर कामयाबी हासिल करने पर शहरियर को गले मिलकर दाद दी थी, जिसे शहरियर ने सर को खम देकर वसूल कर ली थी और यूं दीगर इम्तिहानात से गुजर कर इन्हें बॉर्डर क्रॉस करने दिया गया था। पर शहरियार यकीनन बेखबर था कि अभी एक और इम्तिहान इसका मुंतज़िर था। शहरियर अपने अंदर बेतहाशा सुकून और इत्मीनान महसूस कर रहा था। बिलाखिर ढाई साल के बाद वो पाकिस्तान आया था और अपने घर वालों से मिलने के लिए बेचैन था। आज इत्तेफाक से हफ्ता था और हफ्ते को वीकेंड होने की वजह से सब घर वाले देर रात तक जागा करते थे, उसीलिए वो ज़्यादा खुश था कि घर जाकर सभी तकरीबन जागते होंगे और सब उसको देखकर बहुत खुश होंगे, पर उसे क्या खबर थी कि आगे क्या होने वाला था। घर के करीब पहुंचते पहुंचते इसका जोश और भी बढ़ गया था। इतने अरसे के बाद घर वालों से मिलने की खुशी क्या होती है ये सिर्फ वही जान सकते हैं जो अपने मुल्क की हिफाजत व सलामती के लिए इतने अरसे तक मुल्क से और अपने घर वालों से दूर रहते हैं। वो गेट के करीब पहुंचा तो चौकीदार ने दरवाज़ा फ़ौरन ही खोल दिया था। वो उनसे मिलने और उनका हाल चाल पूछने के बाद अंदर की जानिब बढ़ा था। लाउंज की तरफ जाते हुए इसके कदम वहीं थम गए थे जब उसने अपनी मां का उठता हुआ हाथ देखा और आगे मीम अही की आंखों में रवानी से बहते हुए आंसू देखे। इसे उनके करीब जाने और अपनी मां का हाथ पकड़ने में सिर्फ दो सेकंड लगे थे, पर उससे पहले कि वो कुछ बोलता माही एकदम से नीचे गिरी थी और शहरियर ने फ़ौरन इसे थाम लिया था और गिरने से बचा लिया था। शहरियर के जाने के कुछ अरसे बाद ही ताई जान का रवैया इसके साथ बहुत बुरा हो गया था, लेकिन वो सब बर्दाश्त कर ली करती थी कि ये भी इसकी ज़िंदगी की आजमाइश और उम्मत हान है। पर आज ताई जान के तनस और बिलावजह के इतने शदीद गुस्से की वजह से वो बिल्कुल हिम्मत हार बैठी थी। उसने अपना ज़ब्त खो दिया था और ताई जान के अपनी तरफ उठते हुए हाथ को देखकर वो होश व हवास से बेगाना हो गई थी। उसे बस इतना याद था कि वो एक मजबूत बाजू के हिसार में है। शहरियर ने माही की हालत को देखकर एक गज़बनाक निगाह सब पर डाली थी, लेकिन वो जानता था कि ये वक्त गुस्सा करने का नहीं था। उसने जब्त करके अरमान को गाड़ी निकालने को कहा था। अरमान, गाड़ी निकालो फ़ौरन। इस वक्त कोई भी शहरियर की आमद की तवक्को नहीं कर रहा था, इसीलिए सब साकत होकर शरी को देख रहे थे। शरी मेरे बच्चे, फरजाना बेगम उसे प्यार काफ रहने के लिए आगे बढ़े थीं, लेकिन शहरियर ने एक हाथ उठाकर इन्हें ऐसा करने से रोक दिया था। उसी दौरान अरमान भी गाड़ी लेकर आ गया था और लाउंज में आकर शहरियर को कहा, शरी भाई गाड़ी तैयार है, आ जाएं। इतना सुनने की देर थी कि शहरियर ने माही को अपने मजबूत बाजू में उठाया और गाड़ी की तरफ चल दिया। वो दस मिनट में अस्पताल के अंदर थे। माही को फ़ौरन इमरजेंसी वार्ड में ले जाया गया था। शहरियर, अरमान और सिकंदर साहब साथ आए थे, जबकि हमदान साहब सादिया बेगम को बड़ी मुश्किल से घर में रोका हुआ था। वो सब अब वेटिंग एरिया में डॉक्टर के आने का इंतज़ार कर रहे थे कि वो आएँ और माही की हालत के बारे में बताएं। आधे घंटे के बाद डॉक्टर इमरजेंसी रूम से निकलकर बाहर आए थे। शहरियर बेचैनी के आलम में उनके करीब किया था। डॉक्टर, इज़ एवरीथिंग ओके? क्या हुआ है मेरी वाइफ को? डॉक्टर को उनकी तरफ आते देखकर अरमान और सिकंदर साहब भी उनके करीब आ गए थे। आपकी वाइफ को नर्वस ब्रेकडाउन हुआ था, उनको थोड़े अरसे में बहुत ज़्यादा टेंशन दी गई है। अगले 24 घंटे उनके लिए बहुत अहम हैं। आप दुआ कीजिए कि उनको 24 घंटों के अंदर अंदर होश आ जाए। अनशा अल्लाह, अल्लाह ताला बेहतर करेगा। डॉक्टर ने जैसे उनके सर पर बम फोड़ा था। डॉक्टर के अल्फाज सुनकर वो सब साकत हो गए थे। सिकंदर साहब और अरमान ने शाक की कैफियत में एक दूसरे को देखा थे। हाँ, जबकि शहरियर ने उन दोनों से दो कदम आगे आकर दीवार का सहारा लिया था। किया दो सालों में माही के साथ उसी तरह का रवैया रखा गया था जिस तरह का आज उसने अमली मुजाहिरा देखा था। क्या वो रोज़ इतनी तकालीफ का सामना किया करती थी? क्या इसके घर से थोड़ी देर के लिए गायब हो जाने के दौरान उसकी बीवी के साथ इस तरह का बर्ताव किया जाता रहा था? उसकी बीवी नहीं तो उसके घर वाले अपने घर की बेटी समझकर ही इसका अलिफ ख्याल कर लेते। क्या घर वालों ने मिलकर माही को इतनी अजियत पहुंचाई कि इसका नर्वस ब्रेकडाउन नर्वस ब्रेकडाउन हो गया? इस तरह की दीगर सोचें इसके दिमाग में आ रही थीं। इसका सर दर्द से फटा जा रहा था। क्या हम इससे मिल सकते हैं? शहरियर डॉक्टर के करीब जाकर पूछ रहा था। अभी तो दुआओं के ज़ेर असर सो रही हैं, आप थोड़ी देर के बाद उनसे मिल सकते हैं।
डॉक्टर, वो ठीक तो हो जाएगी ना? जी इंशाअल्लाह, आप दुआ कीजिए। डॉक्टर ये कहकर शरी का कंधा थपक कर चले गए थे, लेकिन वो वहीं का वहीं खड़ा रह गया था। वो तो आते हुए कितने खूबसूरत ख्याल देखते हुए आया था कि वो घर जाएगा, सारे कितना खुश होंगे। माही का इस को देखकर रद्द-अमल कैसा होगा, वो इसका इस्तकबाल कैसे करेगी। पर जो आज हुआ था वो तो इसके वहम वाओ गुमान में भी ना था। वो उन सब सोचों को झटक कर एक लंबा सांस लेता हुआ नमाज पढ़ने के इरादे से चला गया था। अरमान ने फ़ोन करके घर में इत्तला दे दी थी। घर में एकदम से परेशानी छा गई थी। सब लोग अपनी अपनी तरफ से इसके लिए दुआएं मांग रहे थे, जबकि फरजाना बेगम का शर्मिंदगी के बायस बुरा हाल था। आज जो कच दो चश्मे भी हवा था, इसकी सबसे बड़ी वजह फरजाना बेगम खुद ही थीं। वो किसी की भी नज़रों का सामना नहीं कर पा रही थीं। हकीकत तो ये थी कि शहरियर के वापस न आने की वजह वो माही को ही समझ रही थीं और उसी वजह से वो गुस्से में माही को ना जाने किया कुछ कह जाया करती थीं। और आज उनको अपने दिल की गहराइयों से अपनी गलतियों का एहसास हो रहा था। आज उनकी वजह से माही, वो लड़की जिसको इन्होंने अपनी बेटियों से बढ़कर प्यार का या था, इसको पाला था, इसको बहुकम बेटी ज़्यादा समझा था, वो अस्पताल में पड़ी थी और डॉक्टर्स ने उसकी ज़िंदगी के लिए दुआ करने को कह दिया था। वो मौत और ज़िंदगी की कश्मकश में थी और उन सब की वजह फरजाना बेगम थी। उनकी जहरीली बातों की वजह से माही आज अस्पताल में थी। वो जानती थी कि अब अपनी ख़ताओं पर शर्मिंदा होने का कोई फ़ायदा नहीं है, अब अगर वक्त है तो माही के लिए दुआ करने का वक्त था। अल्लाह से इसकी ज़िंदगी की भीख मांगने का वक्त था। उसी लिए वो तमाम सोचों को फलोकत अपने दिमाग से झटक कर जाए नमाज पर जाकर बैठ गई थी और अल्लाह से अपनी ख़ताओं की माफ़ी मांगने लगी थी और साथ ही माही के लिए ज़िंदगी मांगने लगी थी, क्योंकि वो जानती थी कि इनके बेटे की सांसें भी उसी लड़की के हयात होने की वजह से हैं। खुदा न खास्ता वो अपनी गलतियों की वजह से अपने बेटे को ही खो ना दें। माही को अस्पताल में पूरी रात गुजर चुकी थी, इसे अभी तक होश नहीं आया था। सिकंदर साहब ने बड़ी मुश्किल से शहरियर को थोड़ी देर आराम करने की गर्ज से घर जाने के लिए भेजा था। शहरियर घर पहुंचा तो सबसे पहला चेहरा फरजाना बेगम का था जो उसे अंदर दाखिल होते साथ ही नजर आया था। उनको देखकर उनकी कल वाली हरकत याद आ गई थी जिसकी वजह से उसका हलक तक कड़वा हो गया था। इसने कभी नहीं सोचा था कि इसकी अपनी माँ ही उसकी बीवी के साथ ऐसा सुलूक करेंगी। शहरयार मेरे बच्चे, मेरी बात तो सुनो। वो प्यार से उसकी तरफ लपकी थी, लेकिन शहरियर उनकी एक भी सुने बगैर आगे बढ़ गया था। घर के अंदर दाखिल होते साथ उसने जो मंजर देखा वो कुछ इस तरह से था। एक तरफ भी जान बैठी हुई तस्बीह करने में मसरूफ़ थी, जबकि दूसरी तरफ सादिया बेगम अपनी जवान बेटी के इस तरह से अस्पताल जाने पर रो रही थी और उनके करीब अरहान और हमदान साहब बैठे उनको तसल्लियाँ दे रहे थे। शहरयार भी चची जान के करीब घुटनों के बल बैठा था। चची जान, आप माही की फिक्र नहीं करें, वो इंशाअल्लाह बहुत जल्द ठीक होकर दोबारा से हंसती मुस्कुराती हुई आपसे मिलेगी।
वो खुद ये नहीं जान सका था कि वो सबको तसल्ली आ कैसे दे रहा था, जबकि माही की इतनी सीरियस कंडीशन पर वो खुद बहुत परेशान था। नहीं बेटा, वो कैसे इतनी सीरियस बीमार हो गई, मुझे यकीन नहीं आ रहा। सादिया बेगम रोती हुई बोली थी, चची जान वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। शहरियर अपने दिल की हालत सिर्फ खुद ही जानता था, बाकी सब पर उसने भनक भी नहीं पड़ने दी थी। पर मेरी प्यारी बेटी जो खुद दूसरों के इलाज किया करती है, इनकी मसीहाई करती है, आज खुद बिस्तर पर पड़ी है। बेटा, मेरी हिम्मत ख़त्म हो रही है, मुझे इसके पास ले चलो प्लीज़। वो माही की टेंशन ले लेकर खुद को हलकान कर रही थी, जो उनकी अपनी सेहत के लिए बिल्कुल भी ठीक ना था। चची जान आप बिल्कुल फिक्र ना करें, शरी भाई बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। माही भाभी इंशाअल्लाह बहुत जल्द हम सब के दरमियान हंसती मुस्कुराती हुए मौजूद होंगी। अरहान ने भी इन्हें हौसला दिया था और फिर शहरियर के इशारा करने पर इन्हें इनके रूम में ले गया था। बी जान से मिलने के बाद वो अपने कमरे में गया था। कमरा अपनी उसी हालत में मौजूद था जिस हालत में वो ढाई साल पहले छोड़ कर गया था। वो अपने कमरे का जायज़ा ले रहा था जब ड्रेसिंग के पास साइड टेबल पर एक डायरी इसे नजर आई। इसने हैरत से इस डायरी को देखा। वो आगे बढ़ा और इस डायरी को खोल के देखा। डायरी के बिल्कुल दरमियान में एक कलम रखा गया था जिसकी वजह से डायरी पूरी बंद नहीं हो रही थी। शहरियर तुम पल यजा जाओ, अब मैं थक चुकी हूँ। लोगों को अपने किरदार की सफाइयाँ दे देकर मैंने तुम्हें नहीं भेजा। तुम सबको ये हकीकत बता दो शहरियर प्लीज़, मेरी हिम्मत ख़त्म हो रही है, प्लीज़ वापस आ जाओ। इस खुले हुए सफ़े के दरमियान में ये सतर लिखी हुई थी। शहरियर ने ये पढ़कर करब से अपनी आंखें बंद की थीं और निढाल अंदाज में बैठकर गिरा था। ढाई सालों से उसकी बीवी को इस तरह की तनज़वाओ तनसीख की बातें सुननी पड़ी थीं और इसको अजियत में मुब्तला कर दिया था। ये सब माही के ढाई साल के सब्र का नतीजा था जिसका पैमाना आज लबरेज हो गया था। शहरियर पीछे को लेट गया था लेकिन नींद इसकी आंखों से कोसों दूर थी। जब जान से पिया री हस्ती जिंदगी और मौत की कश्मकश में हो तो नींद वैसे भी कहाँ आती है। वो थोड़ी देर यूं ही बेमानी लेटा रहा और फिर फ्रेश होकर अस्पताल की तरफ निकल पड़ा। शहरियर ने अस्पताल आकर सिकंदर साहब और अरमान का वाओ घर वापस भेज दिया था ताकि वो कुछ देर आराम कर लें और रात को माही के पास वो खुद ही अस्पताल में रुका था। रात के एक बज रहे थे जब माही के बेड के पास कुर्सी पर बैठा हुआ वो माही को इस तमाम अरसे में गुज़री हुए अजियतों के बारे में सोच रहा था। इसने माही का हाथ थाम रखा था और इसके जर्द और कमज़ोर चेहरे को देख रहा था जो इस अरसे में मुरझा सा गया था। तभी उसने माही के हाथ में हल्की सी जुम्बिश महसूस की थी। Underscore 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 underscore. आहिस्ता आहिस्ता अंधेरा कम होता जा रहा था। फिर एकदम से बहुत तेज़ रोशनी ने उसकी आंखों को आ घेरा था। इसने आहिस्ता से आंखें खोली थीं। जिस जगह वो मौजूद थी वो इसके लिए बिल्कुल अंजाम थी।
इसने फिर से आंखें बंद कर ली थीं। थोड़ी देर के बाद उसने दोबारा आंखें खोलें। अब इसे सारा मंजर वाज़ेह दिखाई दे रहा था। वो किसी अस्पताल के कमरे में मौजूद थी और इसके दोनों हाथ में ड्रिप लगी हुई थे थी। उसने अपने हाथ को हिलाना चाहा मगर उसका हाथ किसकी मजबूत गिरफ्त में था। इसने नज़र घुमा कर देखा तो उसके पास इसके बिल्कुल करीब इसका हमसफ़र, इसकी ज़िंदगी, इसका शौहर मौजूद था। वो इसको ही मुस्कुराता हुआ देख रहा था। माही ने दो तीन दफ़ा आंखें बंद करके दोबारा खोलें, जैसे यकीन कर रही हो कि ये शरी ही मौजूद था या फिर से इसका कोई ख्याल था। गुज़श्ता दो सालों से इसके साथ उसी तरह से होता आया था। उसे हर जगह शहरियर की मौजूदगी का एहसास होता था। अपने घर में, बाहर अस्पताल में, किसी होटल में, हर जगह उसे यूं लगता जैसे शहरियर कहीं से आएगा और मुस्कुरा कर इसको तंग करेगा। पर हमेशा से ये इसके वहम भी रहे था। ये कभी भी वो सामने नहीं आया था। फिर वो मायूस निगाहों से सब कुछ देखा करती थी, पर आज इसके दो तीन दफ़ा आंखें झपकने पर भी वो गायब नहीं हुआ था। लाशऊरी तौर पर वो शहरियर के चेहरे को छू कर देख रही थे थी, गोया उसकी मौजूदगी को महसूस करना चाहती थी। अल्लाह जी प्लीज़ शरी के ख्याल की बजाय शरी को खुद ही मेरे पास भेज दें। वो आहिस्ता आवाज़ में बोली थी, लेकिन इसकी आवाज़ इतनी ऊंची ज़रूर थी कि शहरियर ने बाआसानी सुन लिया था। माय डियर वाइफ, मैं सचमुच आपके पास मौजूद हूँ, ये आपका कोई ख्याल या वहम नहीं है। शहरियर ने प्यार से इसके चेहरे पर हाथ रखकर कहा था और वो बेयकीनी से तके जा रही थी कि वाकई इसका शरी इसके पास आ गया था। अब कर भी लो यकीन। शहरियर ने माही के ड्रिप वाले हाथ को जो कि इसकी गिरफ्त में था उसको हल्के से दबाकर कहा था। शरी तुम बहुत बदतमीज़ हो, मैं तुमसे कभी बात नहीं करूंगी। माही इतना कहकर रुख मोड़ गई थी और इसकी आवाज़ रनद गई थी। शहरियर ने आगे होकर देखा था और इसकी तवक्को के ऐन मुताबिक माही की आंखों में आंसू जारी थे। माही अच्छा मेरी तरफ तो देखो, देखो मैं आ गया हूँ ना, अब तुम हैं कोई भी कुछ भी नहीं कह सकेगा। तुम्हारा शरी, तुम्हारा बंदर तुम्हारे पास मौजूद है, इधर तो देखो। शहरियर ने तड़प कर कहा था। उसकी आवाज़ में तड़प महसूस करके माही ने रुख मोड़ा था। माही प्लीज़ मुझसे मुंह मत मोड़ो, मैं ये कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। शहरियर ने बेबसी से इसको देखते हुए कहा था। तो जो ढाई सालों से तुमने मुझसे मुंह मोड़ कर रखा था इसकी वजह पूछ सकती हूँ मैं? तुम्हें पता है घर में मीर ये साथ किया कुछ होता रहा है, मैंने किस तरह से ये सारा अरसा गुजारा है, तुम्हारे बगैर मेरी ज़िंदगी कितनी मुश्किल थी तुम्हें अंदाज़ा भी नहीं है। अच्छा ना मुआफ़ कर दो, अब तो मैं आ गया हूँ ना। शहरियर ने माजी की एक किया दाल ताज़ा की थी और माही के दोनों कान नरमी से पकड़े थे। सूरी ना। माही की हंसी निकल गई थी इसकी मासूम शक्ल को देखकर जो कि इसने बनाई हुई थी, और वो कितना मासूम था ये माही से बेहतर कौन जान सकता था। अलिफ थोड़ी देर मनाने के बाद माही बलाखर मान ही गई थी। अगर तुम्हारा मिशन छः माह के अंदर ही मुकम्मल हो गया था तो ढाई साल से क्या कर रहे थे तुम वहां पर?
माही ने मुंह बनाकर पूछा था। तुम्हें क्या लगता है मेरा मिशन कंप्लीट हो गया हो और मैं खुद अपनी खुशी से तुमसे और सब घर वालों से दूर रहा हूँ वहाँ तो सालों से? नहीं, मैंने ऐसा तो नहीं कहा, लेकिन फिर भी तुम्हें आने में इतनी देर क्यों हो गई? दरअसल जिस दिन मैंने बिग बॉस का काम तमाम किया था उसी दिन मेरे मोबाइल पर मैसेज रिसीव हुए थे। मसरूफियत की वजह से मैंने दो तीन दिनों से अपने मोबाइल का इंटरनेट ऑन नहीं किया था, इस वजह से तुम्हारी गज़ल भी इस रात पढ़ नहीं सका। खैर, मैंने वो मैसेज पढ़े तो किसी ने एक अनजान नंबर से मुझे वीडियो भेजी थी, इसमें हम सब साथियों के पासपोर्ट जला दिए गए थे। पर शरी, तुम लोग तो पाकिस्तान के बहादुर फौजी हो और क्या फौजियों के लिए भी पासपोर्ट होना ज़रूरी होता है? आई मैन, तुम लोग पासपोर्ट के बगैर नहीं आ सकते थे क्या? वो बात करने के साथ साथ शहरियर के हाथ की उंगलियों से खेल भी रही थी। कर सकते थे, हम लोग आ सकते थे, लेकिन इसके लिए हमार ये सेनरस ही हमारी हेल्प कर सकते थे और अनफॉर्चुनेटली वहाँ पर वॉक करते हुए कोई मेरा मोबाइल छीन कर ले गया और कर्नल सर के पास सिर्फ मेरा ही नंबर था और मुझे उनका नंबर ज़बानी याद भी नहीं था, इसलिए हम इतने अरसे तक किसी भी एजेंसी से कांटेक्ट भी नहीं कर पाए थे। शहरियर साथ साथ माही के बालों को उसके कान के पीछे करता जा रहा था। तो अब कैसे आए वो बंदर? माही की आंखों में शरारत नजर आ रही थी। फिर ज़्यादा अरसा हुआ तो बंदर को इसकी बंदरी याद आ रही थी, इसलिए उसने अपने साथियों के साथ बॉर्डर क्रॉस किया और अपने वतन वापस आ गया। क्या तुम बॉर्डर क्रॉस करके आए हो यहाँ? माही ने बेयकीनी से इसको देखा था। इस को ये यकीन नहीं आ रहा था कि शहरियर इतना ख़तरनाक कदम उठाकर वापस आया है। हाँ, और मैं तुमसे मजाक कर रहा हूँ, शहरियर ने हंसकर कहा था। तुम कभी नहीं सुधर सकते, यहाँ पर सुधरना चाहता भी कौन है? और साथ ही शरी एक लतीफ़ सी शरारत करने लगा था, लेकिन फिर इसको याद आया कि अभी डॉक्टर को माही के होश आ जाने की इत्तला भी देनी थी, उसी लिए उसने अपना ये इरादा मुलतवी कर दी और डॉक्टर को लेने के लिए उठ खड़ा हुआ। शरी प्लीज़ अब कहीं नहीं जाओ ना, मेरे पास ही रहो तुम प्लीज़। कहीं नहीं जा रहा, बस डॉक्टर को लेके आता हूँ मैं अभी। वो इतना कहकर कमरे से बाहर जा चुका था और माही शहरियर को जाता हुआ देख रही थी। डॉक्टर्स ने माही को एक दिन अस्पताल रोकने के बाद घर जाने की इजाज़त दे दी थी, क्योंकि ये खुदा का मुआजिज़ा ही था कि माही ने बहुत जल्द खुद को रिकवर कर लिया था। वो शहरियर का सहारा लेते हुए घर के अंदर दाखिल हुआ। ये थी सादिया बेगम भागकर अपनी बेटी से मिली थी और इसको उसके कमरे में भेज दिया गया था ताकि वो कुछ देर आराम कर सके। उस वक्त लाउंज में सारे मौजूद थे। माही को उसके कमरे में आराम करने की गर्ज से भेज दिया गया था। इसके सो जाने की यकीन दहानी करने के बाद शहरियर भी लाउंज में आया था जहां पर सब मौजूद थे। फरजाना बेगम किसी से नजरें नहीं मिला पा रही थीं। क्या अब मुझे यहाँ पर कोई बताना पसंद करेगा कि ढाई सालों से इस घर में क्या हो रहा है और माही के साथ इतना बदतर सुलूक क्यों किया जा रहा है कि इसका नर्वस ब्रेकडाउन हो गया? शहरियर ने संजीदा लहजे से सबको मुखातिब किया था। ये सब तुम अपनी माँ से पूछो जिसको हम सबके मना करने का ज़रा असर नहीं हुआ और बेचारी माही का क्या हाल करके रख दिया उसने।
बी जान ने नागवार नज़रों से फरजाना बेगम को देखा था जो कभी उनकी पसंदीदा बहू होती थीं। सादिया बेगम भी अपनी आंखों में आंसू लिए खामोश नज़रों से अपनी भाभी को देख रही थीं, जिन्हों को हमेशा इन्होंने अपनी बड़ी बहन समझा था और इन्होंने उनकी बेटी के साथ कितना बुरा सुलूक रखा था। पूरे दो साल इसको अजियत दी, इस पर तहम्मत लगाई, लेकिन सादिया बेगम ने अपनी ज़बान से एक लफ्ज़ नहीं निकाला था। बेटा मैं हरगिज़ ऐसा नहीं चाहती थी, प्लीज़ आप सब मेरी बात सुने, मैं हरगिज़ ऐसा नहीं चाहती थी। फरजाना बेगम रोते हुए अपनी सफाई पेश करने लगी थी। अम्मी जान, अगर आप ऐसा नहीं चाहती थी तो इस दिन मैंने अपनी आंखों से क्या देखा था मीम। आप माही को मारने जा रही थी, इस पर हाथ उठाने जा रही थी। बेटा मैं नहीं जानती मुझे क्या हो गया था, इसकी वजह जान सकता हूँ मैं। ना चाहते हुए भी इसका लहजा थोड़ा नागवार हो गया था। वो हरगिज़ ये नहीं चाहता था कि वो अपनी माँ से बदतमीज़ी करे, लेकिन वो इन्हें अपनी गलती का एहसास दिलाना चाहता था जो कि उस वक्त ज़रूरी था। बेटा मैं चाहती थी कि तुम जल्दी वापस आ जाओ, मुझे तुम्हारी बहुत याद आ रही थी। अगर आपको मेरी याद आ रही थी तो मेरी वापसी के लिए दुआ करती। माही के साथ इस तरह का रवैया रखने की क्या ज़रूरत थी आपको? बेटा मुझसे गलती हो गई, मुझे मुआफ़ कर दो, आप सभी मुझे मुआफ़ कर दें, मुझे ऐसे मत देखिए, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है, मैं माही से भी माफ़ी मांग लूँगी प्लीज़। वो रोकर सबको देख रही थी। अम्मी जान, मेरी बातों का बुरा हरगिज़ मत माने, हम सब आपसे नाराज़ नहीं हैं, बस आपसे जाने अनजाने में जो गलतियां हुई हैं उनका आपको एहसास दिलाना चाह रहे हैं। शहरियर ने प्यार से उनके हाथ थामे थे। फरजान, हे शहरियर बिल्कुल ठीक कह रहा है, हम में से कोई भी तुमसे नाराज़ नहीं है। तुम अगर इस रात हमारी बात मान लेती तो आज माही के साथ इस तरह नहीं होता। खैर अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, अल्लाह का शुक्र अदा करो कि इसने हमारी बेटी को ज़िंदगी अता की है, इससे माफ़ी मांग लो, सब कुछ सही हो जाएगा। सिकंदर साहब बोले थे। पर माही क्या मुझे मुआफ़ कर देगी, इसको तो मैंने इतनी तकलीफ़ पहुंचाई है। भाभी आप तो माही को जानती हैं, वो बा ते नरम दिल और हस्सास है, वो यकीनन आपको मुआफ़ कर देगी, बल्कि वो तो आपसे नाराज़ या गुस्सा भी नहीं हुई होगी। अल्लाह करे ऐसा ही हो। इन्होंने नम आँखों से मुस्कुराने की कोशिश की थी। ऐसा ही होगा अम्मी जान। फिर सब ने हल्की फुल्की बातें करके फरजाना बेगम की शर्मिंदगी को दूर करने की कोशिश की थी। सभी उस वक्त इसके कमरे में ही मौजूद थे। माही के बेड पर एक तरफ इसके पास बी जान मौजूद थी और दूसरी तरफ शहरियर बैठा है वह था, जबकि साथ रखी कुर्सियों पर सादिया बेगम, हमदान साहब और सिकंदर साहब भी बैठे हुए थे। कमरे के कोने में अरमान और अरहान खड़े हुए थे। बस फरजाना बेगम की कमी थी जो शायद उन गुज़श्ता सालों में अपने रवैये की वजह से यहाँ आने से कतरा रही थीं। अम्मी जान, ताई जान कहाँ हैं? वो यहाँ क्यों नहीं आए? माही ने बेचैनी से पूछा था। ये नहीं था कि वो अपनी ताई जान को शर्मिंदा करना चाहती थी, बल्कि वो अभी भी उनके लिए अपने दिल में वही इज्जत और प्यार रखती थी जो पहले हुआ करता था। गलत फहमियों की वजह से उनके रिश्ते में थोड़ी सी तल्खी आ गई थी।
बेटा वो सादिया बेगम अभी कोई बहाना बनाने वाली थी कि अचानक माही के कमरे का अलिफ दरवाज़ा खिला था। सबकी नज़रें आने वाले शख्स पर पड़ी थीं। अंदर फरजाना बेगम आई थी। उनके हाथ में एक फूलों का खूबसूरत सा गुलदस्ता था और साथ ही इसके अंदर एक सूरी लीटर था। इन्होंने आगे बढ़कर माही का ये हाथ में थमाया था। शहरियर फरजाना बेगम को जगह देने के लिए बेड से उठ गया था और फरजाना बेगम के कुछ बोलने से पहले ही शिद्दत से उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए थे और वो रोते हुए सिसकते हुए ये कह रही थी, बेटा मुझे मुआफ़ कर दो, मेरे पास वो अल्फाज नहीं हैं जिनसे मैं तुमसे माफ़ी मांग सकूं। मैंने तुम्हें बचपन से लेकर आज तक बिल्कुल अपनी बेटी बल्कि इससे बढ़कर पाला है। न जाने मुझे क्या हो गया था जो मैंने तुम्हारे साथ इस तरह का सलूक किया। ताई जान कैसी बातें कर रही हैं, मैं आपसे बिल्कुल भी नाराज़ नहीं हूँ। नहीं बेटा, मैंने बहुत गलत किया है और तुम्हें मुझसे नाराज़ होना चाहिए। मैं तो अब समझी हूँ कि मेरा बेटा क्यों वापस नहीं आ रहा था, क्योंकि मैंने तुम्हें इतनी तकलीफ़ पहुँचाई। अल्लाह ताला तो मेरी आजमाइश कर रहा था जिसमें मैं बिल्कुल नाकाम हो गई। मैंने शहरियर के वापस ना आने की वजह तुमको ही समझ लिया और तुम्हारे साथ किस तरह का सुलूक किया। प्लीज़ बेटा, लास्ट टाइम अपनी ताई जान को मुआफ़ कर दो। अटस होके ताई जान माही ने मुस्कुरा कर उनके आंसू साफ किए थे। वो हरगिज़ नहीं चाहती थी कि वो इससे मुआफियाँ मांगी, इसलिए उसने बात ख़त्म करने की कोशिश की थी। बस हो गया आप लोगों का इमोशनल ड्रामा, अब मेरी भी कोई सुन ले। शहरियर ने माहौल की संजीदगी को कम करने के लिए मुंह बनाकर कहा था। जी बेटा जी, आप तो सुनाए ना, क्या सुनाना चाह रहे हैं? बे ये जान ने उसे इशारा करके अपने पास बुलाया था और वो भी जान की गोद में सर रखकर लेट गया था, जहां पास ही माही और फरजाना बेगम भी बैठी हुई थीं। वो ये कि आपको नहीं लगता कि इस घर में किसी चीज़ की कमी है? हाँ, कुछ दिनों पहले तक तो तुम्हारी कमी थी, अब वो माशाअल्लाह पूरी हो गई। सादिया बेगम ने मुस्कुरा कर कहा था। नहीं चची जान, मेरे अलावा भी एक कमी है, आप लोग समझ क्यों नहीं रहे? ऐसी कौन सी कमी है बेटा? हमदान साहब हैरत से बोले थे। शहरियर ने सबसे नजरें छुपाकर अरमान को आंख मारी थी और वो खौफ के मारे शहरी को देख रहा था, क्योंकि शायद वो इसके इरादे भांप चुका था। इसने वहां से निकल जाने में ही आफियत जान ये थी। वो दरवाजे से निकल ही रहा था जब शहरियर की आवाज़ आई थी। अरमान, मरियम को कब मलवा रहे हो अम्मी जान से? अरमान इसके अल्फाज सुनकर वहीं थमसा गया था, जबकि बाकी सबने शदीद हैरत से अरमान को देखा था। भई जान आते साथ ही सबके सामने मेरा रिकॉर्ड लगवाना शुरू हो गए हैं। इसने जलकर दिल में सोचा और बड़ी मुश्किल से पीछे मुड़कर सबकी हैरत से भरी और शक की निगाहों का सामना किया। काफ काफ, कौन मरियम? वो हकलाते हुए बोला था। अच्छा, वो वाली मरियम जिसे अरमान बड़े मज़े से सब घर वालों से छपकर आइसक्रीम पार्लर ले जाकर आइसक्रीम खिला रहा था। माही भी जैसे कुछ याद आ जाने पर बोली थी। अच्छा अच्छा शरी भाई, माही भाभी, आप लोग इस मरियम की बात कर रहे हैं जिसके बालों में अरमान ने बड़े प्यार से गुलाब के फूल सजाए थे आपकी मेहंदी पर। अरहान ने भी उन दोनों का साथ दिया था। अब अरमान दांत पीसते हुए इन तीनों को देख रहा था जिन्होंने अलिफ सीन की इज्जत अफजाई करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। बाकी सब हैरत से उन तीनों को देख रहे थे जिनके चेहरों पर दबी दबी मुस्कुराहट थी। कौन है ये मरियम भाई, हमें भी तो कोई बताए। सिकंदर साहब ने भी उनकी गुफ्तगू में हिस्सा लिया था। कुछ नहीं अब्बू जान, बस अरमान ने आपकी बहू ढूंढ ली है और अब चाहता है कि सब बड़े इसके लिए अब बाकायदा मरियम का रिश्ता लेकर जाएं। यही चाहते हो ना अरमान? शहरियर ने मुस्कुराहट जब्त करते हुए संजीदा लहजे में अरमान से पूछा था। वो वो मुझे वॉशरूम जाना था। अच्छा ठीक है, मैं चलता हूँ, अल्लाह हाफिज़। घबराहट में वो क्या कह चुका था इसका एहसास उसे बाद में हुआ। वो फ़ौरन कमरे से निकल गया था, जबकि कमरे से सबके कहकहों की आवाज़ आई थी और यूं ये घर एक दफ़ा फिर से खुशियों से महक गया था। Underscore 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 underscore. Shahriyar को घर वापस आए हुए एक महीना गुजर चुका था। उन दिनों में माही की तबीयत भी काफ़ी हद तक बेहतर हो चुकी थी। घर में अब अरमान और मरियम के रिश्ते की बात संजीदगी से की जा रही थी और फरजाना बेगम बी जान और सिकंदर साहब ने जाकर मरियम का रिश्ता भी मांग लिया था, जो कि मरियम के घर वालों ने बखुशी कबूल किया था और कच दो चश्मीहे दिनों में उनकी मंगनी रखने का सोचा जा रहा था। माही ने सुबह का बस नाश्ता ही किया हुआ था, इसलिए अब शाम होने को आई थी और इसको शिद्दत से भूख लगी हुई थी। इसे पिज्ज़ा मंगवाने का ख्याल आया। उसने सोचा क्यों ना बचपन की याद ताज़ा की जाए और सब घर वालों से पैसे इकट्ठे करके पिज़्ज़ा खाया जाए। वो लाउंज में गई। वहाँ पर उस वक्त सब घर वाले मौजूद थे। वो बी जान के पास गई और मुस्कुरा कर उनसे कहा, बी जान पैसे दे दे, मुझे पिज्ज़ा खाना है। पर बेटा कुछ ही दिन तो हुए हैं तुम्हारी तबीयत को बेहतर हुए, अब तुम्हें फिर से पिज्ज़ा खाना है? नहीं, अभी तुम परहेज करो। बी जान प्लीज़ ना, अभी मेरा बहुत दिल चाह रहा है, प्लीज़ देना। इसने प्यार से बी जान के गालों पर चटक्की भरी। बी जान इसकी इस अदा पर मुस्कुरा दी और पैसे निकाल कर उसके हाथ में रख दिए। उसी तरह उसने ताई जान, अम्मी जान और अब्बू जान से भी पैसे निकलवाए। अब बारी थी ताया जान की। ते अबू पैसे देने में ने पिज्ज़ा खाना है, सिर्फ आप ही रह गए हैं। सिकंदर साहब अभी अपने वोल्ट से पैसे निकालने ही लगे थे कि शहरियर की आवाज़ आई, माही वैसे तुम बहुत अक्लमंद हो, पैसे का बहाना बनाकर सबसे हनीमून के लिए चंदा इकट्ठा कर रही हो। अगर दिल चाह रहा है जाने के लिए सच सच बता दो, कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा, है ना बी जान? शहरियर की बात पर सब हंस पड़े थे, जबकि माही इसे घूर कर रह गई थी। शर्म से उसका चेहरा लाल हो गया था। इसने उस वक्त शहरियर को कुछ भी बोलना मुनासिब नहीं समझा था, क्योंकि लाउंज में सादिया बेगम भी मौजूद थीं, जिनसे उसे रोज़ शौहर की इज्जत और अदब करने के लेक्चर्स मिलते थे, इसलिए अभी वो शहरियर को दो बातें सुनाकर फिर से अपनी क्लास नहीं लगवाना चाहती थी। इसने खामोशी से ताया अब्बू के हाथ से पैसे पकड़े और अपने कमरे में चली गई।
जबकि शहरियर ने उसे हैरत से देखा था। कमरे में आकर उसने पिज्ज़ा ऑर्डर कर दिया था। वो अब अपने कमरे में टहल कर पिज़्ज़े के आ जाने का इंतज़ार कर रही थी। एकदम से कमरे का दरवाज़ा खुला था और शहरियर अंदर आया। वो माही को बिल्कुल इग्नोर करता हुआ सोफे पर बैठकर टेलीविज़न देखने लगा था। जब माही से मज़ीद बर्दाश्त ना हो सका उसने शरी को आवाज़ दी थी। शरी, वो जो बड़े आराम से टेलीविज़न देखने में मगन था घबरा कर बोला, हाँ बोलो माही, ये तुम सब घर वालों के सामने क्या कह कर रहे हो? अब ऐसा क्या कह दिया मैंने यार? और वो इतने मासूम ना बनो, मैं तायाबू से पिज्ज़ा खाने के लिए पैसे मांग रही थी तो तुमने ये क्यों कहा कि मैं हनीमून के लिए तड़प रही हूँ और उसी लिए सबसे चंदा इकट्ठा कर रही हूँ। अब तो शरी की खैर नहीं थी क्योंकि यहाँ पर उन दोनों के अलावा कोई भी मौजूद नहीं था, इसलिए माही को अपनी क्लास लग जाने की कोई फिक्र नहीं थी। ओड़े में तो मजाक कर रहा था, तुम तो मजाक भी नहीं समझती। और साथ ही माही के हाथ में तकिया और इसकी गसीली निगाह देखकर अपनी निशस्त से उठ खड़ा हुआ और दिल में ये सोचकर कमरे से भाग गया, शरी अगर अपनी जान प्यारी है तो भाग। जबकि माही वहीं से खड़ी कह रही थी, तुम रात को घर आओ फिर बताती हूँ। शहरियर को रात को घर आते हुए काफ़ी देर हो गई थी। वो दबे पाँव चलता हुआ अपने कमरे में आया तो उसने हैरत से माही को टेलीविज़न देखते हुए देखा। तुम अभी तक जाग रही हो? माही ने इसके सवाल का कोई जवाब नहीं दिया था। क्या मेरा इंतज़ार हो रहा था? माही की तरफ से अभी भी खामोशी थी। वो बिल्कुल शरी को इग्नोर कर रही थी। अच्छा सुनो तो, इसने प्यार से माही के हाथ थाम कर कहा था। माही ने एक गसीली निगाह इस पर डाली और अपने हाथ खींचे, मगर शहरियर की गिरफ्त उसके हाथों पर और भी मजबूत हो गई थी। देखें मिस्टर, मेरे हाथ छोड़ें, मुझे जाना है। कहाँ जाना है मिसेस अपने मिस्टर को छोड़कर? शहरियर अब इसके माथे पे आए हुए बाल पीछे को कर रहा था। माही ने एक दफ़ा फिर अपने हाथ छुड़वाने की कोशिश की थी, लेकिन मुकाबिल की गिरफ्त मज़ीद मजबूत हो गई थी। माही, एक बात हमेशा याद रखना, अगर ते मीम मुझे छोड़कर गई तो मैं शायद दुनिया ही छोड़ जाऊं। ड्रामा बंद करो अपना और छोड़ो मेरा हाथ। तुम मेरे जज्बात को ड्रामे का नाम दे रही हो। माही, यकीन करो मैंने उन ढाई सालों में घर वालों में से सबसे ज़्यादा याद तुम्हें किया है और अव्वल तो मैं भी शहीद होना चाहता था, लेकिन मिशन के कामयाब होने के बाद मैंने अल्लाह से दुआ की थी कि अल्लाह तूने मुझे गाज़ी तो बना दिया है, अब मुझे मेरी महरम से भी मिलवा दे, मेरी हमसफ़र से, मेरे घर वालों से, लेकिन सबसे ज़्यादा मैं तुमसे मिलने को तड़प रहा था। अब चाहे तुम मेरे पुरखुलूस जज्बात को ड्रामे का नाम दे दो। शहरियर के इस लहजे से माही की सारी नाराज़गी दूर हो गई थी। शहरयार, मैंने तुम्हारे जज्बात को ड्रामे का नाम नहीं दिया। असल में मैं भी तो इन ढाई सालों में सिर्फ तुम्हें एक बार देखने के लिए ही तो तड़प रही थी। तुम्हारे जाने के छः माह बाद से ही ताई जान का रवैया मेरे साथ बहुत तकलीफदेह हो गया था और इस सब की वजह फ़ायका फपो थी, क्योंकि हमने उनके बेटे के रिश्ते से इनकार किया था, इसलिए इन्होंने ताई जान के जहन में गलत ख्यालात डाल दिए थे। और शरी ने महरम बनने के बाद भी तुम्हें ही अपनी दुआओं में मांगा है।
वो बहुत आहिस्ता आवाज़ में कह रही थी। शायद ढाई सालों में अपने ऊपर गुजरी जाने वाली सारी दास्तान आज अपने हमसफ़र को सुना देना चाहती थी। ये रात उन दोनों की बहुत खुशगवार गुजरी थी ना। उन्हें सारी रात जाग कर गुजारी थी और ढाई सालों में अपने ऊपर गुजरने वाली हर अजियत और तकलीफ एक दूसरे को सुना दी थी। अरमान और मरियम की मंगनी जुमा के मुबारक दिन में रख दी गई थी, इसलिए सभी तैयारी उनमें मगन थे। चूंकि दिन कम रहते थे इसलिए माही और फारा ने शहरियर और वली को साथ लेकर शॉपिंग करने का प्लान बनाया था। सारी शाम उनकी बहुत खुशगवार गुजरी थी और फिर वो जब थक गए थे तो इन्होंने काफ़ी शाप उसे काफ़ी पीने का सोचा। चलें आज की काफ़ी मेरी तरफ से, किसी ने और कुछ खाना हो तो बगैर किसी झिझक के मुझे बता दे। वली ने मुस्कुरा कर कहा था। खैर है, तुझे कहाँ से याद आ गया आज काफ़ी पिलाने का? और साथ ऑफ रे की जा रही है, किसी ने और भी कुछ खाना हो तो। कहाँ से डाका मारा है जो इतने पैसे तेरे हाथ लगे हैं? शहरियर ने उसे मशकूक निगाहों से देखा था। ओरे भाई मुझे मुआफ़ कर दे, मैंने कहीं से डाका नहीं मारा और डाल अका मारने का प्लान तो हम दोनों का था, याद है ना? वली ने इस मामले में शहरियर को फंसाने की कोशिश की थी, लेकिन शहरियर भी किसी से कम नहीं था। जबकि माही और फारा उनकी डाके वाली बात पर हैरानगी से दोनों को देख रही थीं। यार मैंने तुम्हें इनकार कर दी तो तुम उसका बदला अब मुझसे इस तरह से लोगे? शरी ने मासूम शक्ल बनाकर कहा था। कब, कौन सा इनकार, मुझे भी तो कोई बताए। वली ने हैरत से देखा था। अलिफ रे भाई, वही वाला इनकार जब तुमने कहा था कि तुम पैसे की कमी की वजह से फारा की मम्मी की अलमारी से सोने के सारे जेवरात उठा लाओगे और मैंने ऐसा करने से इनकार किया था, शायद उसी का ही बदला ले रहे हो। शहरी अर ने इत्मीनान से कह दिया था, जबकि वली ने डरते डरते फारा की खूनखार नज़रों में देखा था। माही शरी की सारी शरारत जानकर नीचे मुंह के मुस्कुरा रही थी और अब उनकी लड़ाई इंजॉय कर रही थी। और शायद शीन हरियार का मकसद भी माही को रिलैक्स और इंजॉय करवाने का था। किया? वली ने पूरा मुंह खोल कर कहा था। अच्छा चल, तेरा वो वाला प्लान तो तुझे याद ही होगा जब तुमने कहा था कि हम दोनों में से एक किसी चलती हो गाड़ी के नीचे आएंगे, ये ख्याल रखते हुए कि चोट ना आए, और फिर दूसरा इस आदमी के ड्राइवर से गाड़ी की चाबी छीन लेगा और उसे गोली दिखाकर डरा धमका के भगा देगा। शहरियर ने ये वाकया सुनाने के बाद अपना काफ हिकहा बहुत मुश्किल से जब्त किया हुआ था, जबकि माही से अपना कहकहा जब्त करना बहुत मुश्किल हो गया था और इसकी हंसी निकल गई थी, जबकि फारा और वली ने हैरत से इसको देखा था। तुम्हें क्या हवा है, ऐसे क्यों हंस रही हो? फारा ने हैरानगी से माही को देखकर कहा था। सोरी सोरी यार, मुझे भी वली भाई का एक प्लान याद आ गया था जिसमें इन्होंने मुझे भी साथ शामिल करवा लिया था। माही ने अब अपनी मुस्कुराहट होंठों में दबाकर संजीदा लहजे में कहा था। ये कौन सा प्लान है अब? वली के साथ साथ शहरयार भी अब हैरत से माही को देख रहा था। क्या हो गया है वली भाई, आप वो फारा को अगवा करने वाला आपका प्लान भूल गए हैं? मैंने और शी री ने कितनी मुश्किल से आपको रोका था, तब याद करें। वली अब शदीद हैरत का झटका खा के रह गया था और बाद में फारा के हाथों आने वाली अपनी शामत को याद करके खौफजदा हो गया था और इसका ये खौफ इसके चेहरे पर भी नजर आ रहा था, जिसे देखकर माही और शरी दोनों ने अपना कहकहा जब्त किया हुआ था। वापसी में गाड़ी में बैठकर दोनों ही हंस पड़े थे और शहरियर ने मुस्कुरा कर अपने हमसफ़र को देखा था जो इसके दिख सिख के साथ था साथ इसकी शरारतों में भी इसका साथ भरपूर तरीके से देती थी। Underscore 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 underscore. दीगर तैयारियां करते हुए वक्त कैसे गुजरा पता ही नहीं चला था और आज अरमान और मरियम एंगेजमेंट थी। हर कोई घर में आने वाले इस खुश ये के मौके में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा था। आज का फंक्शन रात का था, इसलिए सब थोड़ा सा रिलैक्स थे। शाम के टाइम सब ने हाल के लिए निकलना था। माही भी नेवी ब्लू की पाँव तक आती मैकसी में बहुत खूबसूरत लग रही थी। दूसरी तरफ शहरियर ने भी नेवी ब्लू कलर का टू पीस पहन रखा था, जिससे उसकी मर्दाना वजाहत में मजीद चार चांद लग गए थे। वो दोनों ही नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत लग रहे थे। माही अभी शीशे के आगे का खड़ी होकर तैयार हो रही थी। इसका बस हेयर स्टाइल रह गया था, बाकी की तैयारी तकरीबन मुकम्मल हो चुकी थी। इसने हेयर स्टाइल बनाकर खुद को एक नज़र शीशे में देखा था। सारी तसल्ली करने के बाद कानों में झमके पहनते हुए उसने शीशे में देखा, जहां उसको अपने बिल्कुल पास शहरियर का अक्स नजर आया। शहरियर भी मुस्कुरा कर उसी को देख रहा था। इन दोनों ने एक नज़र एक दूसरे को देखा और देखते ही रह गए। इन्होंने अपने कपड़े मैचिंग कर के लिए थे। यूं वो एक शानदार कपल लग रहे थे। शहरियर माही के पीछे खड़ा हुआ था। उसने अपना माथा माही के कंधे पर रख दिया था, जबकि माही ने एक नज़र इसको देखा और फिर से अपने झमके पहनने लगी। झमके पहनने के बाद वो भी वैसे ही खड़ी शीशे में दोनों का अक्स देख रही थी। कुछ देर के बाद खामोश कमरे में माही की आवाज़ गूंजी थी। मिस्टर शहरियर, अगर आपको याद हो तो आज हमने अरमान और मरियम की एंगेजमेंट में जाना है और घर के बड़ों का ऑर्डर है कि बड़ी बहू और बेटा सबसे पहले वहां पहुंचे हूं। मिसेस शहरियर, मुझे सब कुछ याद है और चले जाएंगे, इतनी भी क्या जल्दी है। वो ज़रा भी टस से मस ना हुआ था। शरी चलो वरना हम लेट हो जाएंगे, माही ने उसे शीशे में देखते हुए घूर कर कहा था। पर मेरा तो जाने का दिल नहीं कर रहा। तो कहाँ जाने का दिल कर रहा है आपका? आइडिया, कैंडल लाइट डिनर पर चलते हैं, और अगर घर वालों को पता चल गया तो तो कह देंगे कि गाड़ी ख़राब हो गई थी और उसे सही करवाने में टाइम लग गया। इसकी बात सुनकर माही बेसाख्ता हंसी थी और शरी भी इसकी हंसी में खो गया था। ढाई साल उसने उसकी इस ये हंसी को तो मस किया था। इसे होश तब आया जब उनके कमरे का दरवाज़ा जोर से बजा था। शहरियर ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो सामने अरमान मुंह बनाए खड़ा था। क्या हुआ आज के दिन मुंह बनाए क्यों खड़े हो? भाई जान, खुद तो आपकी शादी हो गई है, अगर अब मेरा नंबर लग गया है तो इतनी देर क्यों कर रहे हैं?
इसने मुंह बनाए कहा था। ओवू मेरे भाई, फिक्र न कर, शादी तेरी करवा ही दूंगा। इतनी जल्दी भी किया है, ऐसा करते हैं कल जाएंगे वहाँ, ठीक है किया? भाई जान आज मेरी एंगेजमेंट है, मैं कोई डेट पर नहीं जा रहा जो कैंसिल करके कल चला जाऊं। प्लीज़ अब नीचे आ जाएं आप दोनों भी। चलो सोचते हैं इस बारे में फिर। ये कहते हुआ ये शहरियर ने दोबारा दरवाज़ा बंद कर दिया था, जबकि अरमान गुस्से में बुड़बड़ाता हुआ नीचे चला गया था। आज खान फैमिली के लिए ये बहुत ख़ास मौका था। हाल में पहुंचने के बाद अरमान को स्टेज में बिठा दिया गया था। कुछ ही देर बाद मरियम की बहन भी उसे स्टेज की जानिब ले आई थी। मंगनी की रस्म अदा की गई थी। अंगूठी पहनाते हुए हर तरफ से हूटिंग की आवाज़ आई थी, जिससे माहौल मज़ीद खुशगवार हो गया था। इसके बाद खाना खोल दिया गया था। खाने से फारिग हो के माही, शहरियर, वली, फारा और अरहान ने अरमान के पास ही स्टेज पर महफिल लगा ली थी। मरियम भाभी शक्कर करें कि आप फाइनल में जीत गईं, नहीं तो आज आपकी जगह यहाँ पर सायरा भाभी मौजूद होती। इन सब ने स्टेज पर आने से पहले ही अरमान को तंग करने का प्लान बना लिया था और अब इस पर ही अमली कार्रवाई की जा रही थी। कौन सायरा? मरियम ने हैरानगी से अरहान की तरफ देखा था। अरमान ने भी उनके चेहरों पर मौजूद दबी दबी मुस्कुराहट देखकर ख़तरा महसूस किया था। ओरे आपको अरमान ने कुछ नहीं बताया। अरमान बताओ ना मरियम भाभी को कौन है सायरा? वली ने भी अरहान का साथ दिया था। कौन सायरा? अरमान पहले ही अपनी आने वाली शामत से खौफजदा हो गया था। अरमान क्यों ड्रामे कर रहे हो? तुम्हें मरियम को पहले ही सब कुछ सच सच बता देना चाहिए था। माही ने भी उनकी गुफ्तगू में हिस्सा लिया था। कौन सायरा? माही भाभी क्यों तंग कर रहे हैं मुझे आप लोग? अरमान ने पहले मरियम की घूरती हुई नज़रों को देखा था और फिर माही को देखकर कहा था। अरमान अब पानी सर से गुजर चुका है, अभी तुम बता दो मरियम को तो वो शायद तुम्हें कुछ नहीं कहेगी, है ना मरियम? शहरियर ने मरियम को देखते हुए कहा था। मरियम अब पजल हो गई थी और बेयकीनी से अरमान को देख रही थी। मरियम मेरा यकीन करो, मैं किसी सायरा को नहीं जानता और ये जो भी कह रहे हैं मुझे नहीं पता। इन सब को तो वैसे ही मुझे सताने में मज़ा आता है। वो घबराए हुए लहजे में कह रहा था। चलो सायरा का नहीं तो फरीहा का तो बताया ही होगा। शहरियर ने अब इसकी दूसरी टांग भी खींचने का इरादा कर ली था। फरीहा वाली बात तो उनके प्लान में शामिल ही नहीं थी, इसलिए वो सभी अपने चेहरे नीचे को करके अपने क़हक़हे ज़ब्त करने की कोशिश में थे। अरमान ने अपना सर पकड़ लिया था और किसी की भी फिक्र न करते हुए वो शरी के आगे हाथ जोड़ते हुए कह रहा था, शरी भाई प्लीज़ आज के दिन मुझे मुआफ़ कर दें, उसे सच बता दें, नहीं तो उसने मुझे मार ही डालना है। वो रोनी सूरत बनाए कह रहा था, जबकि बाकियों का कंट्रोल अब ख़त्म हो चुका था और अरमान की शक्ल देख कर उन सब के क़हक़हे निकले थे। शहरियर ने उसे मज़ीद तंग करने का इरादा तर्क करके मरियम को सारी सच्चाई बता दी थी और मरियम भी फिर पुरसुकून हुई थी।
वो अपने ही ध्यान में चलत अलिफ जा रहा था जब इसकी किसी जनाना वजूद से टक्कर हुई। इसने टकराने वाली हस्ती की जानिब देखा तो वो इसकी कज़िन रेशा थी, जिससे कुछ साल पहले तक शरी की बहुत दोस्ती हुआ करती थी, जबकि शुरू से ही वो लड़की माही को एक आंख ना भाती थी। शरी ने मरूता इसका हाल अहवाल पूछ लिया था, पर वो लड़की तो जैसे किसी गलो सटक की तरह शहरियर के साथ चपक गई थी, जो कि इनकी निगाहों से दूर खड़ी माही को बिल्कुल पसंद नहीं आया था। वो शहरियर से इधर इधर की बातें करना शुरू हो गई थी और शहरियर को मजबूरा जवाब देने पड़ रहे थे। इस बात से बेखबर था कि वो माही की घोरती हुई निगाहों का मरकज़ बन चुका है। घर आके माही ने शरी से कोई भी बात नहीं की थी और शरी को यही बात बेचैन कर रही थी। माही यार मेरी बात तो सुनो। वो अलमारी से अपने लिए कपड़े निकाल रही थी जब शहरियर ने बेचैनी से इसको मुखातिब किया था। अपनी बातें अपनी उसी कज़िन को जाकर सुनाओ, वो गुस्से से बोली थी और इसकी बात सुनकर शहरियर को सारी बात समझ में आ गई थी। इसकी प्यारी माही यकीनन इस रेशा से जेलस हो गई थी और अब उसे प्यार से उसे मनाना था। पर मैं तो तुम्हें सुनाऊंगा, पर मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी। ये कहकर वो गुस्सा से जाने लगी थी जब शहरियर ने इसका हाथ थामा था और उसे पीछे से अपने करीब किया था और साथ ही गुनगुनाया था। Sun Mere Humsafar, क्या तुझे इतनी सी भी खबर कि तेरी सांसें चलते जदूर रहूंगा बस वहीं उम्र भर। जितनी हसीन ये मुलाकातें हैं, उनसे भी प्यारी तेरी बातें हैं। बातों में तेरी जो खो जाते हैं, आऊँ ना होश में मैं कभी, बाहों में है तेरी अब जिंदगी। Sun Mere Humsafar, क्या तुझे इतनी सी भी खबर कि तेरी सांसें चलते जदूर रहूंगा बस वहीं उम्र भर। मैं तो यूं खड़ा किस सोच में पड़ा था, कैसे जी रहा था मैं दीदा, चुपके से आके तूने दिल में समा के तूने छेड़ दी कैसा ये फसाना हो। साथ ही माही को घुमा दिया था। वो हैरत से शरी को देख रही थी। मोहब्बत इंसान को क्या बना देती है, वो दोनों भी अब ये बात जाने थे। मुस्कुराना भी तुझी से सीखा है, दिल लगाने का तो ही तरीका है, एतबार भी तुझी से होता है। Sun Mere Humsafar, क्या तुझे इतनी सी भी खबर। गाना मुकम्मल हुआ तो शहरियर ने झुककर सर को खम दिया था। शहरियर का ये रूप और अंदाज दी खकर माही की नाराज़गी और जेलसी तो कब की ख़त्म हो गई थी, पर इसे सताने में तो मज़ा आता था ना। अब हटू मेरे रास्ते से, मुझे जाना है। शहरियर ने घूर कर इसको देखा था। क्या मेरे गाने का, मेरे अंदाज का, मेरी मोहब्बत का तुम पर कोई असर नहीं हुआ? माही से कोई जवाब कहाँ दिया जाना था, वो तो लफ्ज़ मोहब्बत पर ही अटक गई थी। मोहब्बत, हाँ मोहब्बत ही तो है जो मुझे तुम्हारे अलावा किसी को देखने नहीं देती, तुम्हारे अलावा किसी को सताने नहीं देती। तुम नज़र न आओ तो बेचैनी से तुम्हें ढूंढता फिरता हूँ। ये मोहब्बत नहीं तो और क्या है। शहरियर के खुमार लहजे के आगे माही की ज़बान को तो जैसे ताले लग चुके थे, वो कुछ भी बोलने से कासिर थी।
इससे अब शरी की आंखों में बराह रास्त देखा भी नहीं जा रहा था। ओ बांदरी सुन लो आज I love you. माही से अब वहां खड़े रहना मुहाल हो गया था। वो कपड़े वहीं फेंक कर कमरे से बाहर जा चुकी थी, पर जाने से पहले I love you to बंदर कहना ना भूली थी। इन्होंने ऐसे ही खुशियों के साए तले खट्टे मीठे अंदाज में अपनी ज़िंदगी को जीना था और खुशियों के साथ साथ गमों में भी कंधे से कंधा मिलाकर चलना था और इस तरह Sun Mere Hum Safar का इख्तिताम हुआ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग ये तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, comment करें, शेयर करें। शुक्रिया।